अरो जागरूती, तुक्या माझे आट्ली बती खुष देखाई छे? आजे हुँ अधार वर्ष्णी थाई, अड़े अधार वर्ष्णी थाताच मैं मारूना मद्दार्यादी मा नौनधावी देदो छे अवे हुँ पन मद्दान करी छेकेश, जया, उन्तो तने पन कावचो, तुपन मद्दार्यादी मा तारू नाम नौनधावी जदे नाहो, अथ त्यारे क्या ही जवानों समय न थी? अरे मासी, आपने तमारी आज मानसिक्ताने तो बदल्वानी छे मत आपवो, ए आपनों हग अने फरज बनने छे हाँ मम्मी, जागरूती नी वाद साची छे मारे पन घर नी जवाबदारी साथे भारत देश ना एक जागरूत नागरिक तरेके नी फरज बजाववी छे तो बोल जागरूती, क्या रे जहुचे मत्दार यादी मा नाम नौनधावा माटे? मत्दार्यादी मां नाम नोंध हो अमाटे तारे क्या ही जवानी जरूरत ना थी आप वोटर हेल्प लाइन एप छे आप दोरा तुँ नाम नोंधावी शके छे नाम सुधरावी शके छे तेमाच अन्य कामों पन करी शके छे हवे हुपन गवरवपूर्णे मत्दार बनी भारत देशनी लोक्तांत्रिक प्रक्रियान बात बनेश्ट जयाये तो पोतानू नाम मत्दार्यादी मां नोंधावे दितू छे हवे तमें पर वोटर हेल्प लाइन डाउनलोड करो अच्वा www.nvsp.in portal पर तमारा नाम नी नौंधेनी करावी विश्वनी सवथी मोटी लोक्ताही ने सूधराट करवा मां सभागी बनेए नमस्कार दूर्दर्शन समाचे असाथे हुरिया उपाधियाई समाचे ने शरवात करेशो हैडलाइन्स थी प्रदान मंत्री नरिंद्र मोधिये वरोदरा स्वामिनाराइन मंदेर ध्वारा आयोजित युवा श्रविर्मा करियो संभोधन आज़ा दिना अम्रूत महत सउनी पंचोतेर में उज़वनी ना भाग रूपे युवानुने उच्छा मा उच्छा पंचोतेर कल्लाग देश्रेवामा पाडवा करियो आहवान साथे स्टार्टपना ख्षेत्रमा जंपलावा करिया पी रदान मंत्रिये वलोद्र साथे रदैनों संबंध होवानों उल्लेक करता कहियों वलोद्र आने काश्रे बंदे मारा माटे महत पना स्टैचे ओफ युणिटी ना कारणे वलोद्रा पन बन्यू महत पनु कैंद्र साथे युवानोंने डिजिटल व्यावार बधारवानों आकरह करता कहियों डिजिटल इंडिया लाउश्रे नविक रांती पिनान बापी मस्जिद मामले सुनावनी आवतिका सुधी रखाई मुलत्ती सुप्रेम कोटे सुनवनी डाड़वानों हिंदु पक्षकानों नेनै राख्यो मान्य साथे वारन से कोटे पन सुनवनी ना करवा सुप्रेम कोटे आपी सुचना टेरर फंडिंग मामले अलगतवादी नेता यासीन मलिक दूशी जाहे दिलहेनी कोट 25 मी मेना रोज आपशे सचा अंगेनों चुका दो सब्ताना चौथा देवसे ग्लोबल मार्केट नी नबडाईना पगले भारतीय शैर बजार पन रेट जोन मा अजे बीएसी नो सैंसेक्स 1469 घटाडा भारे साथे 52,702 पर थयो बन तो निप्टी 403 संकना घटाडा साथे 15,809 पर थयो बन आईटी मैटल फाइनांस सहेत रियल एस्पेक्ना स्टॉक्स बगडिया अर्वल्ली जिल्ला न विकास कार्यों नी समिक्षा करवा मुख्य मंत्रिय जिल्ला थी कार्यों साथे करी बैठक पाणी विजडी काईदो व्यवस्तापन ना प्रश्णों निराकर न जिर्पी लाबवा कर्यो आदेश साथे विकास कार्यों मां जन्भागी दारी वधारवा प्रेरत कार्यों करवा आप्याज उचलिए मोरवी दुरगटनामा मुरुतियों पामेला मुरुतकों ना परिवार जनों माठे कंपनी ना माली के रुप्या 5 लाख आपपानी करी जाहे राद विदान सभा अध्यक्ष नीमा बेन आचारिये मुरुतकों ने आपी श्रत्दान जली साथे दुरगटनामाडे जवाबदाल लोकों ने जड़प्ती सचा मडे तेमा आठे करिया पी जो ये एक विश्रेश आइवाल आजे कुणनर धाम अने कारेली भाग वडुद्राना स्वामी नारैन मंदेना संयुक तोपक्रमी सब्त दिना आत्म ग्ञान यग्ननों आयोजन करवा माव्योश अग्न्यान यग्नना त्रीजा दिवसे युवाशिबिर योजाय हती जिमा प्रधान मंत्री नरिंद्र मोधी ये वीडियो कॉन्फरेंस द्वारा युवाउने संबोध्या हता आयुवाशिबिर्मा भाजपना प्रधेश रध्यक्ष सियार पाटिल अने गुजरात राजना शहरे विकास मंत्री विनोध भाई मोरडिया तथा वडोध्रना मेयर केयर भाई रोकडिया वगिर महानु भावो उपस्तित रह्या हता मेरे युवाश साथी जब इस शिवीर से जाएंगे तो वो अपने भीतर एक नई उर्जा महसूस करेंगे एक नई स्पस्थता और नवचेतना का संचार अनुभाव करेंगे थातियों इस साल संसकार अभ्यूदय शिवीर का यह आयोजन एक ऐसे समय में हो रहा है जब देश अपनी आज़ादी का अमृत महुत्सों मना रहा है आज हम नए भारत के निर्मान के लिए सामोहिक संकल्प ले रहे हैं प्रधान मंत्रिये पोताना संबुधन मा कहिऊं आ युवा शिवीर युवा नूने एक नवी दिश्रा आपशे कोई पन समाजनू निर्मान समाजनी युवा पेडीना चारित्र निर्मान थी थाई छे उसके परंपरा उसके आचार विचार व्यहवार एक प्रकार से हमारी संस्कृतिक विरासत की सम्रद्दी से होता है और हमारी संस्कृतिका सूजन उसकी अगर कोई पाटशाला है उसका अगर कोई मूल बीज है तो वो हमारे संस्कार होते हैं और इसलिए ये संस्कार अभ्युदय शिवीर हमारे युवाओं के अभ्युदय के प्रहास के साथी हमारे समाज के अभ्युदय का भी एक स्वाभाविक पवित्र अभ्यान है प्रधान मंत्री ये वढ़ुद्रा शहनों लेक करता कहीँ वढ़ुद्रा इस संसकारों नी नगरी शे अने हिया संसकारों ना उत्सव उठाई शे पावागण अने स्टेच्यो अफ यूनिटी वढ़ुद्राना नवाविस्तार तरीके उबरी रह्या शे वडोद्रा मा निर्मान पामिला मेट्रो ट्रेंड ना कोच समग्र देश नी शोभा वधारी रही आशे वडोद्रा मा निर्मान पामिला मेट्रो ट्रेंड ना कोच दुनिया नी अंदर दोडे शे आँ बडोद्रा नी ताका छे अनि आँ भारत नी ताका छे हाल समग्र देश पंचो तेर मी आजादीना अम्रुद मोहत समनी उज्णवनी करी रही उचे त्यारे प्रधान मंत्रिये युवानोंने ओच्छा मा ओच्छा पंचो तेर कल्ला कूपोशन अभ्यान औने स्वच्छता जेवी बाबतोंना काम माटे फाडववानों आखवान करी हतो उप्रान वीजडी औने पाणी बच्छावाना काम मा पण युवानों पहल करे तिवी अपील करी हती साथे जन आउश्रदी कैंद्रोथी दवानी खरीदी करी गरीबोने मदत करवा माटे पण युवानोंने आकरह कर्यो हतो आ आजादीना अमरुद महोचा हुमा ओच्छा मा ओच्छा पंचोतेर कलाग एक वर्स मा पंचोतेर कलाग वदाने तके तो कोई ने कोई काम चाय स्वच्छतानू काम लेगे चाय कूपोशन मा थी बालकोंने मुक्त करवानू काम लेगे चाय प्लास्टिक ना कत्रा थी लोको प्लास्टिक नव आपरे सिंगल लुद प्लास्टिक मा दे मुक्ती मेले वे एनू अभियान चलाईए कोई ने कोई यह काम आपने करिये अने आ वर्स मा पंचोतेर कलाग एन आमाटे आपी शेकिये वधुमा प्रधान मंत्रिये खेती नो उल्ले करता युवानूने प्राकृतिक खेती अपनावा कही होतु साथेज आज़ादीना अम्रुद परवनी मेते आगामी एक वर्ष तरम्यान मातरे डिजिटल नाणा किया व्यफार करवानू अनि ओच्छा मा ओच्छा पंचो तेर कला मातरु भुमीनी सेवा करवानों संकल्प करवा जणा व्योहतु और एक भर्ष आपने रोकर्थी कोई वहिवारत नाइ करियें खरीजिपरण ने करियें वेचान पही नाइए, डिजिटल करीशो डिजिटल करन्सी नादू क्यों करीशो मोबाइल फॉन्ती boca मेंट करीशो मोबाइल फॉन्ती 23ая विचार करों के प्रदान मंत्रिये भारत ने विश्वनी आश्रागणावी हती है ब्यूरो रिपोर्ट दुर्दर्शन समाचार अम्दावार प्रदान मंत्रिये भारत ने विश्वनी आश्रागणावी हती है अने विश्वनी आश्रागणावी हती है अने विश्वनी आश्रागणावी हती है अने विश्वनी आश्रागणावी हती है ग्ण्यान वापी मामलामा सुप्रीम कोर्ट मा चाली रहली सुनावनी ने आवती काले बपुरे त्रोण वाग्या सुधी मुलत्वी राखवा मा आवी शे आ मामलामा हिंदू पक्षकारो द्वारा आवतेकाल सुधी सुनावनी ने मुलत्वी राखवा माटे नी अपिल करवा मा आवी हती जे मा सुप्रीम कोर्ट भारा सुनावनी ने आवती काले बपुरे त्रोण वाग्या सुधी मुलत्वी राखवी शे सवार्थीज कड़ा का साथे खुलेल शेर बजार दिवसना आंते पन भारे कड़ा का साथे बंद रही हो हतो आजे बीएसीनो सैंसेक्स 1460 ना भारे घटडा साथे 5702 पर बंद थायो तो एनसीनो निफ्टी 403 संकना घड़ा का साथे 15809 पर बंद थायो रश्या यूक्रेन वान निस्तिती डॉलर सामे रूपियो नबडो थवा निस्तिती औने मौंगभारी निस्तिती ना पगले शैर बजार पर नकरात्मक असर जोवा मड़ी हती आईटी मैजल फाइनांस रियल एस्टिच सहीतना तमाम स्टॉक्स का कड़िया हता ताता स्टिल टेक महेंद्रा, विप्रो, इन्फोसिस, SBI, SLC, टेक, हिडाकलो, अदानी पॉट्सना, स्टॉक्समा, वीचवाली ना पगले बजार नरम रही हतू आंगे वदु माहिती माटे आपनी साथे जोडाया चे मार्केट एक्सपर्ड शिशिर शैलाज जे शिशिर मार्केट में इतनी बड़ी गिरावट आज देखने मिली है, इसके पीछे क्या कारण हो सकते है? इस प्रकार से ओर आलोड प्रैशर मार्केट के अपर रहेगा, खास तरुपर अगर हम एजियन मार्केट की बात करें, तो एजियन मार्केट में हांक कॉंग, टॉच्यो, शांगाई ये जो अगर मार्केट देखे, तो इनकी स्तीती भी अहुमान अगर देखा जाए तो उस जिस प्रकार से ब्रुद्धी हुए तो इसका पीदा अतर मार्केट में लिखाई दे रहा है तो इसलिए आज अगर देखा जाए काफी बिक्वाली मार्केट में हुई है और इसलिए 2.5% ओराल मार्केट डाउन जब मार्केट ख्लोज हुआ था हम देख पार है कि मार्केट डाउन हुआ है कौनसे ऐसे सेक्टर है जिसको ज्यादा नुक्षान हुआ है बिदल लिखेंगे मार्केट में आज की दारिक में अगर देखा जाए तो और और अल्स इंडसीज में बात करें तो है अब एचल की ब जो पार्मा सेक्टर से पार्मा इंडसीज थी वहां पर हमने अला की फूड़ा रीटेंड कर पाए लें बाकिज जो इंडस्टरिस्टी ओर अगर रिखा जाए तो फॉरें इंडस्टरिस के पुल आउट होन के वैसे उन्हें मार्केट में को अभ़ेशे से हम देख पार है क जिस प्रकार से ओईल प्राइज बढ़ रहे हैं हाला कि इस पर अब तक कोई भी खास और पर चितर सामने नहीं आया कि यह प्राइज रहेंगे तो यह उसन प्रशर रहेगा मार्केट के ऊपर साथी साथ जैसे मैंने काई कि यूएस में जिस प्रकार से रिखाई कूई है व जी जे शिशर माहेती के बदल धन्यवाल पड़ियो हतो रूक्षर पडवाथी लोकुने भारे मुष्केलीनों सामनों करवो पड़ियो हतो केरणना उत्री जिल्लामा गईकाले रैड एलर्ट जाहर करायो हतो तिया पन भारे वर्साथ पड़ियो हतो जीने जोता केरण मां 27 में सुधी मां चौमासु पहुँचे तेवी संभावना व्यक्त करवा मावी जोके हाल मा पुर्वानू मान मुझब चौमासु आगरवदी रहियो जो हवामान विभाकिकनू केहवुचे के आगामी बेतरन दिवस्मा दक्षिन बंगानी ृठाडी ना किटलाग भागो समग्र अंधमान सागल अंधमान टापु मध्य बंगानी भारी सहितना विस्तारों मा दक्षिन पश्चिम स्मासु आगरवद्वानी स्तिति हविरो का इसु एक नानक डाव विराम माडे सांबलो आ महिने 39 में सवारे अग्यार वागे मननी वाद आकाश्वानी अने दूर दर्शन नी बधी चैनल्स पर आप पन माननिय प्रधान मंत्री नी मननी वाद मा भाग ले शको छो ते माटे आप आपना सुचनो पोस्ट वाक्स नंबर 111 आकाश्वानी दिल्ली पर मोकली शको छो अथवा नमो एप के माई गोव ना ओपन फोरम मां पोस्ट करी शको छो तो याद राखो रवीवार 39 में सवारे अग्यार वागे मननी वाद विर्याम बाद आपनू स्वागत ची समाचार मा आगरवदी मोर्भी ना हडवद खाते आवेली जियाडिसी मां बुधवारे सागर स्वाल्ट कंपनी मां दिवाल धराश्रहित हता त्रीस जितला श्रमी को डटाया हता जिमां बार श्रमी को ना मौत थाया हता तो अग्या जितला श्रमी को ने गंबीरी जाओ कोंशी हती आज साथे कंपनी ना मालिक द्वाराम रुतकों ना परिवार जनूने 5-5 लाख रुप्यानी सहाय अपवानी जाहे राद करीश तो बीजी तरफ आ गोजारा बनावने पगले हडवद विपारी मंदर द्वारा आजे विपार दंदा बंद राखवानों एलान कर्यूश तो बीजी तरफ हडवद मा गुजरात विदान सभा अध्यक्षन नीमा बेन आचर्यनी उपस्तिती मा श्रद्दान जली सोपायो जाहे हती तैमनेम रुतकोना परिवार जन्नोंने मडीने श्रद्दान जली पाट भी हती जे काई बनतो तू सरकार दरपती ये करियो साथे साथे जे सहाई ने जाहे रात करीचे रज्य सरकारे 4 लाक रुपिया अने केंदर सरकारे 2 लाक रुपिया ने एज प्रमाने गार्खाना जार जे छे लोगों ये बन मातला कापान उजे नक्के करूँचे तो एमना परिवार में जड़प्तिया साई मड़े अने साथे साथे आवी दूर घटना जे बने छे एवी भविश्य मा क्यारे ना बने तो जहां जे आश्रमाई को काम करता होई त्या पूरे-पूरी तकेदारी साथे इमनी सलामतीनों ध्यान राखवा मावे अने आप घटनानी अंदार जे कोई जवाबदार होई एनी पन पूरे-पूरी तमास थाए इवी मारी राज्य सरकार्ने पड़ मिननती चे मुख्यमंत्री ना वुपंदर पटेल अर्वल लीना बायर स्थेत जय अंबे मनमुद्धी महिला समासिवा ट्रस्ट नी आजे मुलाकात ली दी हाथी संस्थानी लागणियोंने मान आपीने मुख्यमंत्री तैमना पूर्वन इर्धारित कार्य करम मा थी समय काडी ने आजे बायर पहुंचे हाता मुख्यमंत्री आ संस्थानी मनो दिव्यांग महिलाओ साथे पित्रु वात्सल्य भाव थी बाच्चित करी हाती साथे साथे संस्तामा उपलब्द सुविधाओ अने महिलाओने अपाती सुविधाओ अंगे मुख्य मंत्रिये माहिती मेडवी हती अगे वानों ये शेवा करी आशे ये नहीं अमारी वाईवटी तंत्र अमारा पदादीकारी अधिकारीयों साथे संद्मानी बुपेद्रवी पटल्साइब में अमें बदाय मुला कर लिदी अने यमने पंड सुवेचा पाठवी से साथे साथे अमारा कारेकर्ता बंदू अधा इमने पंड बदाने साम्पलया अने एक स्ने मूलाकाच एक सुपीचा मूलाकार लिदी अने साथे साथे अमारा वैवटी तंत्राना अधीकारी मित्रो अधीकारी हो साथे अने कारेकर्ता हो साथे मल इने कामोनी सभिक्षा करीशे मल इने कामोनी सभिक्षा करीशे परंपरागत रमाती हुए आप बद्धीज रमतो ना गुष्रन साथे दिकरा दिकरियोंने स्वस्त बनावानी कामना साथे अने एमाप अ धेल महात्रूपची आँठी दिकरियों राष्ट्री और आंतर राष्ट्री ये कक्षाए खूब सारी नामनापण मेड़ीचे और गुजरात में गवरोवपण पादीचे राज्जिन आरोग्य मंतरी रिशिकेश पटेले आज़े कड़ी विस्तानी मुलाकात लीदी हती जेमा तेमने कड़ी ना कड़ी प्रात्मेक आरोग्य कैंद्र औने कुंडरा सरकारी होस्पिटल नी ओचिन्ती मुलाकात लीदी हती आज साथे तेमने होस्पिटल नी स्तिती औने कामगीरी नुँचितार मेडवी उपस्ति स्टाफ ने जरुरी सुचनों औने मार्क दर्शना प्योदू आज साथे होस्पिटल मा आविला दर्दियों साथे वाच्चेत करी सम्वेद ना दाखवी हती तेमज सरकारी हस्पिटल मां दर्दियोंने केवी सार्वार मडे छे, कोई सिवाउ सुविधाउनी जरुरियात रहेली छे के कैम तेनों पन ताग मेड़ा व्योहतो अत्यानना मोबाईल युग मां मानस नों मानस साथी नों संपर्क तुपतो जाए छे त्यारे आ संपर्क जाडवी राखवा गुजरात मा प्रथम वार जुनागर्णी कलेक्टर ओफिस खाते यूमन लाइब्रेरी शरु करवा मावी छे व्यक्ति स्ट्रेस फ्री थाई और एक व्यक्ति विजा व्यक्ति साथी पोथना सुखदुक शेर करी श्रकी तेम माटे आ यूमन लाइब्रेरी शरु करवा मावी छे युमन लाइब्रेरी बबपुर एक थी त्रोण वाग्या सुधी खुली रह्ष लाइब्रेरी ना उद्गाटन प्रसंगे जिल्ला कलेक्टर रचीत राजे चनाव्यू के आ कॉंसेप्ट थी लोकुनू जीवन स्ट्रेस मुक्त बने अनि लोकों एक भी जाने समझता थाए त किना भाग रुपे आ लाइब्रेरी शारू करवा मा विज़न। यह बैसिकली एक कंसेप्ट है कंट्री डेन्मारक से लाए गया है यह कंसेप्ट यह है कि आज़के दिनों में हम लोग लाइबरेरी में जाते हैं तो हमें किताबे मिलती हैं पट ये खास लाइबरेरी है ये लाइबरेरी में हमें इनसान मिलेंगे और हम यहाँ बैठ कर हम इनसान एक दूसरे से बाते करेंगे अपने थौट्स अपने स्टोरी अपने नेरेटिव शेयर करेंग ताकि हम एक दूसरे को टाइम दे सके और हम एक दूसरे की दुख और सुख दोनों को समझ सके क्या है कि किताबों में रहने से क्या होता है किताबे और आज की जो हेक्टिक शेडियूल लाइफ है उन चीजों को काउंटर करने के लिए लाया गया है। ट्रक चालको कंडक्टरों आने ट्रक मालीको कोरी संचालोको सहितना लोको कामगीरी मां जुडाया चैं। ट्रक चालको कंडक्टरों तथा कोरी साथे जुडायला तमाम लोको फरीको खतकामे जुडाया चैं। विश्व विख्यात विरपूर जलाराम धामना पूच्चे जलाराम बापाना परिवार्णाज रसिक बापाना धर्मपत्नीनों आजे निधन थायूच। जनलाईने समग्र विरपूर गामना विपार्योत भारा पूताना धंदारूजकार बंद राखी शोक व्यक्त करयो हतो। सवार इनव वागे तिमनी अंतिम यात्रा सर्वेक राम जनों जुडाया हता। आंतिम यात्रामा पूच्चे जलाराम बापानी जग्याना गाधी पती रगुराम बापा सहितना परिवार्णा जुडाया हता। अंतिम यात्रा अतियार पर थाई और विरपूर गाम ना तमाम समाज ना लोको असमसान यात्रामा आ अंतिम यात्रामा जोडा से। अम्दावदना अम्बावाडी खाते आवेला डॉक्टर अम्बेडकर कॉलोनीमा बॉध पुर्णीमा महत्सवनों आयोजन करवामा आव्यूच आप्रसंगे ताइवानना बॉध बेक्षुक वनरेबल बंदनीय विखुनी च्यू मैन पधार्या हता तेवो डॉक्टर बाबा सहे बाम्बेडकरनी प्रतिमाने फुलहार करीने पधियात्रामा जुडाया हता पधियात्रामा बॉध ग्नान संकिर्दन साथे सोसाइटी ना रहिशों मूटी संख्यामा जुडाया आप्रसंगे यूचायला समारों मा बॉध विच्यू मैने जनावी हतु कि भगवान बु या यूनु सन्मान पन करवामा आव्यो हतु अजे पिक्षुनी चुमेन अजे आवया अमदावाद आवया छे औने खुब सारो संदेश अजे गुजरात नो ए टाइवान जेसे औने टाइवान मा विश्वन आनेक बुध बुध बहुत दिश्वनी अंदर पाण आजे अमदावाद ना कारिकर्म नी नहोंद लेवाश त्या खुब सारो स्रित्तिया कारिकर्म योजयो त्यार बाद सुरेंद लेवा रनाजेत त्यारे अमदावाद नियं अदर आ कारिकर्म योजयो जयो जी समचर महल बसाकलूच नमस्कार अने रासा अनिक खातर्ना काराणे माठी असर पड़ी छे त्यारे भाव नगर ना एक प्रगती शिल खेडूद के जेओ गाय अधारित प्राक्रूतिक खेती करी ने मबलक पाकलाई रहा छे अने सारी एवी कमाणी पन करी रहा छे केहरी थी छलो छल भरेला अने लची पड़ेला आ आमबा जोईने उनालानी गर्मीमा आखोने ठंडक मडी जाए खरूने आ आमबा वाडी छे भावनगरना तनसा गामना प्रगतीशिल खेडूद ब्रिजराद सी गोहिलनी जे चार वर्ष्थी गाई आधारित प्राकृतिक खेती करे छे अने रासायनिक खातरने संपूल्ण दिलान जली आपी ओछा खर्चे वधू आवक मिलवी सम्रूत्त थाया छे अमारी वाडी मा जे पण उत्पदन छे ए ठेंक्स टू प्राकृतिक खेती अमे चलला चार थी पांच वर्ष्थी प्राकृतिक खेती न अभिगम अपनाई वो छे अमे आई गाउश्याला बनाई वी छे देशी गाई ना चान अने गवमुत्र मा थी अमे जिवामृत बनाविये छे दसपरणी अर्क बनाविये छे अमे तर चोमा साथी शरूक करी आप जिटला पन जाड छे एने हमे अमें मैक्सिमम जिवामृत नों ड्रेंजिंग करीये छे प्राक्रते खेती शरूकात मा थोड़ी धीरज मांगीले छे पड़े लांबे गाळे पुषकल नफो करावे छे अने जम्मिननी फल द्रुपता पण बधी जाए छे ब्रिजराच सीये 100 विगा मा विभाग पाड़ी अलग-अलग फेज मां केसर केरीना आमबानू वावेतर करियू छे अत्यारे 300 पंचानू आमबा पर केरीनों मबलक पाक लहराई छे त्यों एक विगा वावेतर डीत एक लाग सुधीनी कमानी करिले छे आ बधूज छे प्राकृतिक खेतीने आभारी सोशल मीडिया थकी तेमने सारू मार्केट पन उभू करियू छे गाय आधारित खेती करवा ब्रिजरात सीहे गौशाला पन बनावी छे अने गीर तेमच देशी गाय ना संबर्धननु कार्य पन शरू करियू छे गवमुत्र, गोबर, जंगल निवनस्पतीनो उप्योग करी प्राकृतिक खेतीनो अभिगम दरेक रिते फलदाई निव्लियो छे अन्या खेडूतों तोने एक संद शाफ अमागू छे प्राकृतिक खेतीनो अभिगम अपनाओ एना थी तमारी बेधारी नित तमारा आंगने देशिक गाय बांचो तो तमारा फेमिली ने गायनु चोखू दूद छाष मलशे अन्या एक गायनु गवमूत्र ने खाष तमारी खेतीमा उप्योग करशो तो तमारे रासाणी निके एगरो नी क्यारी जरूर नी पड़े तो तमारे एक बिजो खीचा खर्चो बची जाशे अन्या तमारी जमीन चे एनी रोक प्रतिकाराक शक्ति वद छे तमने दिवसे ने दिवसे जे तमारी उत्पादन घड़तू ग्यूतू ए उत्पादन हवे वद्तू जोवा मलशे वड़ाप्रदान श्री नरेंद्र मोधी औने गुजरातना राज्यपाल आचार्य देवरत जीना खेडूतों ने प्राकृतिक खेती माटे ना अहवानने आ प्रगतिशील खेडूते सुपेरे अनुसरी ने अन्यो माटे प्रेलारूप बन्या छे प्राकृतिक खेती के जे व्यक्तिना स्वास्त माटे खुबध फाइदाकारक छे जिनने अख्यरूतिय चे बरसतर पर बने रिया छे न आर्थिक समुल पन बने रिया छे केतन दात्पूरा दुदसन न्यूज बावनगर तो दर्शकमित्रो आ हतो आजनो अमारो सकारात्मक खबरोनो कार्यक्रम गुद न्यूज गुजरात आप आपना अभिप्राई अन्य आविज गुद न्यूज अमने मोकली शकोछो अमारो इमेल आईडी से गुद्नियूज गुजरात ऐट धरेट जीमेल डॉट कॉम एपिसोड आप अमारी यूट्यूब चैनल डीडी न्यूस गुजडाती पर पड़ निहाड़ी शको छो तो आ सब्ता है मात्रा अटलूज आवता सब्ता है फरी थी मड़ीशू त्या सुधियम नेरा जाप्षो नमस्कार नमस्कार दर्शिक मित्रो जीवन अरिसा जेवू छे आपणा अभिगम नूच प्रतिबिम छे तेनी तरफ मलकाईशू तो दे आपणने मोहक लाक छे अने तेनी तरफ गुस्सो अने तिरसकार करीशू तो तेवोज प्रतिसाद आपणने मलशे अने एटलेज जीवन ने हमेशा मस्ती अने सकारात्मक दाथी जीवू जोईये अने आवेज मस्ती थी जीवता लोको नी बातो अमें दर सप्ताय आपनी समक्ष लईने आविये छे अमारा कारेक्रम गुड न्यूज गुजरात मां तो चालो शरू करी आपणों कारेक्रम गुड न्यूज गुजरात मित्रों आपने पुस्तक लाइबरेरी विशेतो जानियत छे केटलाग शहरों मा साडीनी लाइबरेरी पन शरू थैचे पन राजकोट शहर मा पहल करवामा आवी छे एक एवी अनुखी लाइबरेरी नी जियां पुस्तक तो आजवा मलेच्छे पन साथे साथे बाळको रस पूर्वक पोतानों समय पसार करी शके तेवु पन आयोजन करवामा आवियू छे आचे रंग बे रंगी रमकडा धरावती रमकडा लाइबरेली छेने रस प्रत आओ जानिये आ रमकडा लाइबरेली विशे आ रंग बे रंगी मज्जाना रमकडा गनान साथे गंबत बिरस्ता शेक्षनिक साधनों पगेथी धक्को मारी चलावामा आवती आ गाडियों अनि कोई पड़ गत्ती जो ही आवे तो रमती आळबनी जाए तेवी आ जग्या आने सुन्दर मज्जाना रमकडा वच्चे जो बाड़कोने लईयावामा आवे तो तेने तो जाणे पोतानी मनगम्ती दुनियाज मली जाए हा मित्रो एही आवता बाड़को माटे तो आशक्य बन छे कारणके राजकोट शहर माँ खास एक थी बार्वरषना बाड़को माटे शरुकरवा माँ आवी छे रमकडा लाइबरेरी आयां 12 वरसना सुधीना बद बाडकोना माटे रमकडा आवेलेबल छे आयां जे बाडको खेरापी चालती होई तो एना माटेना रमकडा भिया आईयां आपने राखिये छीए जे आईया आवी औने वाली खरे लई जे शके जे बाडको नथी आवी सकता नेने रमाडी सके छे राजकोट माँ पुस्तक लाइबरेरी नी साथे साथे हवे नवी पहल शेरू करी रमकडा लाइबरेरी पन शेरू करवामा आवी छे અहीं નાના બાળકો ના વાળકો ના વાળકો માટે બજારમાં મળતા મોંગા રમકડા ને આવ લાઇબરેરી માંથી ની પુસ્તક મેગેજીન કે સમાચાર પત્રનું વાન ચંગરી શકે છે અને સાથે ઘરે લઈ જવાબ પુસ્તકો તો એવા બે હજાર્તી વધારે વિદ્યાર્તીયો દરોજ બાચવા આવે છે આપણે ત્રણ રીડીં રૂમે કરેયા છે જે માં લોકો બેસી ને પોતાની તયારી કરી સકે એ મેંબર સિવાએ ના છોક્રવ પણે માં આવે છે આપણે આ ભજેટ માં એવી જોગવાઈ કરી છે કે વાર્ડ દીથ આપણે એક રીડીંગ રૂંનો નેડમાણ કરી સો એની જ આમારી છે બાર્સો જેટલી ઓડીઓ બુક્સ વગેરા આમારી પાસે મલ્ટિમીડી લાઇબ્રેરી માં છે પ્રતિસાત ખૂપ સારો પબ્લીક નો મળે છે અને આ મહીને પણ 306 જેટલા નવા મેંબસ આમારી લાઇબ્રેરી માં આહીની એક ખાસ વાતે છે કે બીબીદ સરકારી ભરતીની તયારી કરતા યુવાનો તથા શાળા કોલેજ માં ભણતા પેલા થી જેમાં મોટી ઉમરના લોકો છે વડીલો છે પબીક લારીરિજ માં જાએ છે ત્યાં બેસીને છાપા પબ્લીક લાઇબેરિજ માં જાએ છે ત્યાં બેસીને છાપા વાં છે છે મએગજીન વાં છે છે અમુગ જુના છે એ માં છે છે અને એ લોકોને કોઈ અગવળના પડે એનું પણા મે કાડ જી રાખીએ છે એક મનમાં એઓ બધેન વીચારાવે કે સ્ટોએન્સને જે ઉપયોગી થતી હે પણે એગું નાથી એક રુહીની તરી એકે હું એગુલા જે બુક્લું ઉછું એમને મારા રુજિંદા જીવેં માં ખું ઉપ્યકી થાઈ છે આને તોઈજ ડીપટમેને ના વીભા ગલગ ગલગ રાખે લાચે જેથી બંને એને વાચમાં જગ્યા વાઈજ અને અનુકૂ કૂ બીચાને પરીક્ષાવને તયાર્યો કરવા આવતા યુવાનો માટે તો અને નીશુલક અને સંદર વ્યવસ્તા આશિરવા પરીદે માં વિદ્યાર્તી વાચી શકે પલસમાને ફેશલીટી સારીતી મળી શકે એ ટાઇપ ની સુવિધા હોજે પ સુતી આમે આયાં રીડીં કરી સાકે છીએ રાજકોટ મીન્સિપલ કોર્પરેશન નાગરીકોની સુવિધા માટે અમને નાખો જીંદ ગીની આગમાં આગને પણ ફેર વિશું બાગમાં સર કરીશું આખરે સૌ શીખરો આફતને આવા દો લાગમાં અમને નાખો જીંદ ગીની આગમાં જીહા મિત્રો આ ઉકતિને જેણે જીવનમાં સાર્થક કરીછે અને થોડુ બોલી ને પોતાની બાદ કહી રહેલો આ છે ક્રીશ જે છે ક્રીકેટ માં ઓર્રાંડર દ્વાદાર ફાસ્ટ બોલીંગ અને મસ્ત ફેલ્ડિંગ કર્તો ક્રીશ જણમથીશ લગ્ભગ સંપુણ પણે સારું ક્રલું ક્રીશ્તે ક્રહીચ્યું ક્રીશુદ ક્રબાદે ક્રીશ્ંગ કરીશ્ત ક્રીશ્ટેણ હીંણ सांबलवानी अक्षमता छत्ता, क्रिष्णा कोचीज ने तेनी साथे कॉमिनिकेट करवा मा तकलीफ नथी पड़ी. अगराओ टेसर जेते अगर हेर को चाता, एमने पन एमनु सिलेक्शन मा भो हेल्प करी छैए। इसने ओगा पपि अच्छा लगा लाइने ऐनम लाइन लिएग मेरे को लगा ये लडगा कुछ कर सकता है इसके बालिंग पर्मांट इसको यूज किया इसकी थोड़ी बहुत कमी थी इसको रहे से समझा कि अच्छा बाल डाला और आगे चलके इसको सफलता मिली अच्छी और बैटिंग पर विसको सोड़ा सम्में अभी ध्यान दे रहाँ और काफी इसको करना वड़ेगा अभी ओरती चे बाकी आगे मिनद करता रहेगा तो ये आगे जाएगा जोगो लेबल बेखेलेगा क्रिशे घणी नौर्मल क्रिकेट अने डेफ क्रिकेट मा भागली दो छे पोता नी उम्मर करता मूटा क्रिकेटर्स साथे पन रम्बयो छे अने लिटल मास्टर तरीके ओढ़खाई छे वडोद्रा क्रिकेट एकेड़ेमी मां टॉप फाइफ क्रिकेटर्स नी यादी माते छे बरोडा क्रिकेट एसोशीशन मां खास ट्रेनिंग लई दस्ती बार कल्लाग प्राक्टिस करे छे आगामी समय मां इंडियन नेशनल डेफ टीम मां क्रिष्णू सिलेक्षन छे क्रिकेट क्षित्रनी क्रिष्णी सफर तेनी धगश औने अथाक मैनत थी आगलवधी रही छे गुड न्यूज गुजरात माटे वडोद्राथी संजै पागेनो रिपोर्ट भारत नू एक एवु शहर जे पाचला 25 वर्षो थी पोता नू इत्यास पोता नी विरासत ने संजोई ने जीविच छे गुजरात नू बडनगर एक एवु शहर जे पाच्ची सो वर्ष थी पोतानी संस्कृती ने लईने आगडवत्तु रहे बडनगर ऐसा सहर है कि जो पाच्ची सो सालों से उसी जगों पे है कही इदर उदर नहीं हुआ है वो सबसे बड़ा मल्दव जो है उसको हम कह सकते हैं आउटसेंट नी यूनिवर्सल वैली है वो यूवी है वो बडनगर का तो वो बाकी सहरों में नहीं है बाकी सहर पुराने बहुत जोगा है इंडिया में भी है और मैंने जो जो भी देखा है अभी वाला मजे किसी ने का करणी चानुटार देखल वाला में बाढता सबता सब्साइबी आप तो आप कासी को भी मानती के 80 बहुत पुरहाना है नोडाव कासी जो है बडनगर से ओर 500-600 साल पुरहाना पर कासी महीं क्या हुआ कि कासी गंगा नदी के तट पेशिप्ट होता रहा बडनगर भी मिलता ह उसी फोटिफिगेशन, उसी किल्लेक अंदर बस्ती आज तक है, उसी में बिक्षित हो रही है। पोतानामच परिपोन छे। अहीं आवनार दरेकि व्यक्ति ने, आ मंदिर नी नकाशी औने एनी बनावट मोहित करी देछे। आटकेश क्षित्र जो है, उसका कोई शिलालेख तो अभी है नहीं। मगर सकंद पुनान, नागर खंद, उसमें उसका उल्लेख हैं। कि वही आटकेश क्षित्र इस स्विस्तार को क्यों रहा जाता था। जब महादेव जी शंकर वगवान की पत्नी उमा को उसके तिता दक्स राजाना यगना का आमांत्रा नहीं दिया। तो वह जाकर भी उसी यगना कुंड में गुद पड़ी और अपना बनिदान दिया। तो शंकर भगवान ने उसको लेकर निकले थे। वड़नगर अगर वो चमतकार हुआ और प्रमाधी ने वहाँ श्रीवजी का सुवर्ण लिंग सापित किया। आटक मेंज सुवर्ण लेट फर इस नोन अज सुवर्ण लेटके स्वर्ण। इस इस अजी स्टोरी इन रिटन और श्रीवजी और नागर खटू। ताना रिरी महत सो विशे तो तमें जरूर्थी सांबडी वशे। पणशू तमें जानों छो आ नागर बहनों ताना अनी रिरी कौन हती। वडणकर पॉंश ताज तमें ताना रिरी बखीचानी सुन्दर ताने निहाडी शको छो। अक्पर बार्श्रा था और वोटम उसका जो नव रत्म था। उसमें जे इस तान्सेन वजड़ू को शुट्सका ताना वोटम भाणर परीदास जो उसका गुरू था उसने बोला के मेरी अगनिसंसर नागर नागर से करना। तो उसने नागर से किया। मगर नागर से का जो में मलार राग गानार होना जरूरी है। अधरवाइस उसमों निपकरा की बिड़ा हो तो मलाराग गानार में मिला तो मलाराग गानार मिलेगा तो फक्त वड़नागर मेज मिलेगा इवोज नोई इवोज सब जानता था तो वो इधर आया तो उसको ए स्थाना और रिजी दोनों ब्यानेव तो उसमों मलाराग गाया और मलाराग गानार के पास उसका पिड़ा कम हुई आचे वड़नगर नू किर्ती तोरन जेनू स्थापत्य अने शिल्प कला आप आच शबीना माध्यम थी जुई शको छो गुजरात ना सोलंकी राजाओनी विशेश वास्तो कडानू जीवंत उधारन तेने मानवामा आवे छे कि वड़नगर वस इजिटेट बाइ नमड़ ऑप किंग वोड़नगर में नम जुद राजाओं थे न वो आते थे कियो आते थे किहां से कोग एद्मिस्ट्रेटर लेने के लिए और लोकों के साथ संपर्क भी करते हैं और कुछ यहां के न हमाने तक करने के लिए प्रजा बोले कि हमारे लिए क्या है तो यह तुझ weatheru बना तूरण इज़ा एक मुर्ति चिन्ध लेफ्ट बाइटे किंग फर दो मेमर्य अब देर विक्तर वेटनगर नू सर्मिष्ठ तड़ाव मां एक रम्मानिय परेटन्स थड़ छे एक एवो समय पण होतो जारे आ तड़ाव विकास नी राजुई रहा होतो पण आजनू द्रश् सर्मिष्ठ तड़ाव है वो टाउन के नौर्थ इस्ट में है मलवायब बेखोना में और जो पानी का जो बहाव है वो आपका वो नेरिते दिशा में है तो कभी भी कोई भी नगर जो है आप पानी के बहाव की दिशा में नहीं मनाया था और हमारे यहां एक जो नगर बसते तीर्थ बोलते हैं जो धनुसकी जगो जो मेंडर होता है उसके किनारे नगर को सुब माना होता है तो बड़नगर जो है ऐसे ही धनुसाकार जब बोड होगा उस पे बसावाव है 25 वर्षो थी निरंतर आश शहेर हवे पोताना इध्यास साथे जोडावा लाग्यू छे भारतिय पुरातत्व सर्वेक्षन पाचला किटलाक वर्षो थी वडनगर मा खोद काम करी रही छे जेमना सफण परिणामो थी वडनगर ना इध्यास संस्कृतिने समझवा मां मदद मड़ी छे वडनगर थी लक्ष्मन राजपूत नी साथे सुमन बोराणानो रिपोट मित्रों आपणों देश कला कारी गरी थी सम्रुद्ध देश छे पेड़ी दर पेड़ी थी आपणा कलाकारो हाथ बनावटनी वस्तुओ बनावत आव्या छे अने आवीज एक कारी गरी छे हाथ थी बनेली सोनानी चेन जेने केवाई छे गोप चेन सूरत मां हवे माड एक कलाकार छे जेने आव वर्षों जुनी कलाकारी गरी ने चीवंत राखी छे कीमती आभुषणों के नाजुक गळानी चेन सोनु हमेशा सव कोईने आकर्षे छे अने एटलेज राजा रजवाड़ाना समय थी सोनाना आभुषणों निकलाकारी गरी विक्सी छे सोनानी चेन खुब सामानिय रिते जुवा मनती जुएलरी छे आ एक समय हाथी बनावामा आवती सवासो वर्ष जुनी आ कारीगरी सुरतना कारीगर दिनेश भाई बालिये हजी पन जाडवी राखी छे सवत गुजरात्मा उँ एककच वेक्तिसुन एननो इतियास ए छे के आज ती सवासो वर्ष पेला दोला राम जी पावा वाला जे यह ता आलोगार नी प्रसेज चालू करिया दी एनन पची अपना कीका राम जी करन गश्नव जे यह ता ए लोगों करिया दी एनन पची एनन लोगों उत्तमभाई न मने सिखायू आकाम अगोप चानेक आतनी एककला छे जे पहला आज ती करिबं अंदर वीच वर्ष पहला चालती है जे लोगों पेरवां में काम लेंचे कोई सेट वस्तू जे आर ने अटले सेने अंदर पन काम लागे छे अत्यरा दीर दीर अकला स्थाति गई छे ने प्रोसेज बहु आड़ पंचे आम जुओ तो बहु नॉर्मल से घरनी ग्रेनियों पन करी सके छे ना घरनी अत्यारे पन कई इस्त्रियों ग्रेनियों जे ओंवर करती है यह त्यारे करें अंदर अंदर तार क्या चेना मापने परमाने बदू माप करू पड़े यह पजी आत मना के इने सलाई ले यह जे शूटर बूनता हो एवी रिते इने बूनवानी कला चे यह में लोगों करिये छे एक चन बनाव तो मैक्सिममम अडिती त्रंक लाग जावू लागे छे यह यह दिवस्त में कम से कम त्रंक ती चार बनावी सकू छो आशी मैक्सिममम वरत जावू लागे कोई नगर माईन वधार तेज हो है तो मैक्सिममम तमारे 6-7 मेना में यह सीकी सके चे हाथ बनावटनी हवाथी आचेननी मजबुताई पण वधू होई छे दरेकनी डिजाइन पण वीबा ढाल नई पण पोतानी रिते खास होई छे पण हवे आकला धीरे-धीरे लुप्त धाई रही छे अगर कोई पेरे न जाए तो खेंचो तो लांबी था टूटाउ में वाल लागे बने असे आ पनी वेचवा जिया तो येनों पूरू पूरू अपने बाव मले शे लुक तथती आकारी गरी दिनेश भाई बाली ए साचवी छे अने ते आगलना समयमा पन सचवाई रहे तेवी आशा गुड नियूज गुजरात माटे सूरत थी लोपा दर्बार नो रिपोर्ट मैलेरियाना नाम थी सव कोई परिचित छे आरोग मच्छरना करणवाती थाई छे अने क्यारे-क्यारेक व्यक्तिनो जीवपन जोखममा मुगाई छे समगर देश मा मैलेरियाने नाथमामा गुजरात मौखरी रहे उछे जुनागर जिल्लामा एक एवो गाम छे जे एक छिल्ला किटलाक वर्षोती समपुण रिते मैलेरिया मुक्त बनियू छे तो आओ मुलाकात लईए आ गाम नी उनाडानी धोन धक्ति गर्मी होई शियाडानी ठंडी होई के चोमा सानो वर्षाद आपना भारत मा मच्छार और उपद्राव दरेक सीजन मा जो आमणे छे अने तेमा पन मादा एनोफिलेस मच्छार ना करडवा थी मैलेरिया जेओ रोग पन थाई शके छे अने तेमा जो कालजी लिवाम नो आवे तो ते गंभेर स्वरूप धारण करे छे प्रधान मंत्रीनू स्वपन छे के मैलेरिया आटकाववा और मैलेरिया मुक्त देश बनावा आरोग्य विभाग द्वारा उच्च तम पगला लेवामा आवे और वर्ष 2030 सुधी मा भारत ने मैलेरिया मुक्त बनावामा आवे केंद्र सरकार्ना आ अभ्यान अंतर्गत गुजराते घणू सारू कारे गर्यू छे अने तेमा जुनागड जिल्लानू नानकडू आ वाडा सिमडी गाम छे के जे आरोग्य विभाग अने गामना लोकोनी जागरूती ना कारणे छिल्ला चो वर्ष थी मैलेरिया मुक्त बनियू छे जुनागड जिल्लामा करे घरे पोरा ब्रक्षक गपी माचली ओनो मुक्वा माटे नो दरेक गामो ना अवेडाव मा उचेर करवा मा आवे छे अने हल मा जुनागर जिला मा लगभग साइट टका करता वधरे गामों मा लगभग साइट टका करता वधरे घरो मा माचली मुकव मा आवी छे अने गणा बदा गामों एवा छे का जे मा मेलरीयना उपद्रों मा सारवरो गटारो लावी शक्या छी है आ गामनी स्वचता उडिने आखे वडगे तेवी छे अही मेलरीया आटकावा गपी माचली नो उप्योग थाये छे तथा गामनी चोखाई पर खास ध्यान आपपामा आवे छे देशनु दरीक गाम आप्रकारनी जागरूती केळवे तो चोकस पने आपणो देश 2003 सुधी मा मैलरीया मुक्त बनी शक्षे गामनी अंदर स्वच्षता और आरोग्यानी दरष्टी ये उच्च कामगीरी ने हिसाबे आ गाम मा छेला छो वर्ष्थी मेलरीया नो एकपण केस नोंदैयलो नजी आम गवर्मेंट द्वार आयटले के वड़ा प्रधान स्रीनू सपनू छे के 2030 सुधी मा मेलेया नी नाबुदी थाए आमनो उत्तम नमूनों हाल अतियारे जुनागट जिलानू वाला सिमडी गाम पुरुपाडी रही हुचे कलपेश पंडिया दूर दर्शन समाचार जुनागट तो दर्शक मित्रो आ हतो अमारो कारिक्रम गुद न्यूज गुजरात आप पण आवी गुद न्यूज अन्य आपनो अभिप्राई अमने मोकली शको छो अमारू ईमेल आईडी छे goodnewsgujrat at gmail.com दर्शक मित्रो आप अमारो आपिसोड अमारी यूट्यूब चैनल डीडी न्यूज गुजराती पर पण निहाली शको छो तो अत्यारे अपनी रजा लईए फरी मलीशु आज कारिक्रम मा आवता सब्ताए त्या सुधी नवस्कार नमस्त दर्शक मित्रो सांप्रत गटनाओ पर आधारित कारिक्रम आपना मुद्धा आपणी वात्मा हुँ निशित जोशी आपनू स्वागत करूँजू दर्शक मित्रो समग्र विश्व भारत सही समग्र विश्व ए जलवायू परिवर्तन सामें जजोमी रहुँ छे क्लाइमेट चेंज क्लाइमेट चेंज एक एवी गंभीर समस्तिया चे आउनार वर्षो मा आपणे एना गंभीर परिणामों बोगवा पढशे अत्यार थियनी शरुवाद थही चुकी छे तापमान मा सतत वधारो थही रहुँ छे आपणे देशनी वाद करिए समग्र विश्वनी वाद करिए तापमान सतत वधी रहुँ छे सुर्या नो प्रकोप वदी रहो छे तडको वदी रहो छे गुजरात राज्यनी वात करें तो गुजरात माँ पन हीट वेव नी समस्य उठपन थाई छे अध्यारे एप्रिल मत में विचारी शको छो के एप्रिल अद त्यारे आटलो आकरो छे तो मेमा शू थशे एनी कल्तना आप करी शको छो त्यारे हवावन विभाग द्वारा आउनारा बे दिवस मा पन हीट वेव अमदा वाद मां हीट वेव नी आगाही करवा मावी छे त्यारे आज आपणे हीट वेव अंगे चर्चा करी आउप्रांथ हीट वेव कोईपन वेक्ति एना थी प्रभावित थेव होए तो एने केवा प्रकार ना लक्षण होई चे एनी पन वाद करी शू एना थी बचवा माटे आपणे शू करी शकाए एनी सारवार शू छे अने केवा केवा प्रकार नू आहार आपणे लेवो जो लाक हीट एकशन प्लान तैयार करें तो एप्लान सू छे एक क्येवीरःते कारे करें खे एनी पन आपके भीगते चर्चा करीशुँग आ चर्चा करेंवा मटे आपनी साथे स्टूडियों मा बे मेमान उपस्ति छे गरनों परे चया है दक्ते तेज़ेस आपनों खुब स्वागेचे, मालून के साथ चर्चानी शरुवात आप ठी करेशु जम्में इंट्रोडक्शन में क्लाइमेट चेंज सतत था ही रहुचे नेनकारने तापमान भधी रहुचे पृत्वी पर्णू तो हीटवेव अएक शब्दे चें हीटवेव एथो लू लागी तो हीटवेव एटले शुब लेशुब हीटवेव एटले गर्मी नू मोजू एव अपने गुजराती मेनू ट्रांसलेशन करिये तो बराबर केवाए कि आपने देश काली नू जयानके करेए लगनाने पर्णु दिपार्मेंट हीटव हीट्वेव एव घंडन्य मेटल предлож 1950 Estoy सब्सक्राइब दिवस सुधी पांच डिग्री की वधारे होई अने एक यारे भारत ना सपाट जे विस्तार हो छे जे मांटन अस अथवा उंचाई वाड़ा हवा ना हिल स्टेशन आपड़े कईये छे एमा ओछा टेंपरेचरे पन हीट वेव आवी शके पदाच आपने जान अने बदले माइनस दस पर पहुंची गाई तुब एटलो बदो तफा वत था यह एट वेव ए इंडिया मेटिरालोजी डिपार्टमेंट अथवा वेद शाड़ा खातू अथवा मान खातू एने डेफिनेशन अथवा परिभाशा करे चे अनने ए लोको मापी ने नक्की कर है कि हीट वेव क्या रे कैवार्श रे बदावर खुब विगत आपे महीत आपी जह मावड़न पर शाय बेव एट वेव एन इन परिभाशा करी लक्षन वनी वाद करी तो आँ हीट वेव कोई पर रखती हीट वेव थी प्रभावित थे हुए तो हैना किवा लक्षन होई एन इक डिजीज नी पेटरन छे के हीट स्ट्रोक थाक अब हीट स्ट्रोक छे के एक्स्ट्रीम गर्मीनी तमने असर हो थाए, तो तोध हीत रैशिस थाए, जने साधी पासा मा गुजराती मा गर्मीनी अडाई हो थाए, हीट क्रेंप्स कहिए, के इस नायू मा दुखा हो, जनायू खेंचाई जवा लक्षणों आवे, यहीट सिंग्कोपी कई यह जने कारणे सेंट्रल नर्वस सिस्टम पर असर खवाने कारणे डिजीनेस के यह प्रकारना लक्षणों जोवा मने हीट एक्स्ट्रीम स्टेटीज छे जे कई सब्सक्राइब टाप मने banking नियंतर्न करवानी मेकेनेजम छे ये डिस्टब्त ही जाए जे अने जे सेलुलर लेवल हे जे सरीर ना कोशो नू फंक्शन डिस्टब्त हाए जे अने सेंट्रल नर्वस सिस्टम ने लगता लक्षणो के जे खेंच आवी बेभान थाई जो ड्रॉजीनस प्रकार ना लक्षणो जे ये अनू बहुआ वलागे ज कुछाओं सेist्ट्रीम कंडिशन चे जे ने हीट श्रोक के रवा माः हाँ जे एग्ज्टयक ओ जरने एकज़र्शनल हीट रोग न आनल एकज़र्शनल हीट्स पर यह ही रिख नल, इसक्षनल अगुद्ध विखेवर्शनल हीट्स ट्रोक जयरा है, ज्यारे सटत अपमान वदार्ये वह यह रहे आपमान अथवा गर्मीनी सीजन मां, ज़िक्तियों ज्याय। आपने वधारे पर तू एक्सराइज कही है आपने वदू पर तो श्रम करता हुए ज़ना व्यक्तियों मानता हुए चे के आपने सतत मारा शरीर ने कही ना था है के हूं गमे ते समय मा गमे ते काम करी शकू परन्तू जे सरीर ने थर्मो रेगुलेटरी मेकेनिजम चे यह से साहल हुएं इस कारण बाने ही ईपता हिट स् मुआše पर मेरे अजय के आपने कारण बूद्स्त्म हेट्से खें पर अठ्यजम रराफ्य कारण है तो श्रम कारण मेके नों एक्सरेशनल ही र्जम हेट श्रम पासब्स्तियों सततत घरमी शिवयना वातावरनमान है और दर शक मितरों तेमने हीट्वीर आपने चल्दी हीट लागवा नहीं होगा है। कि अपनाय बदाय कहता हो कि आमक षरमी को यहीं आपनाया धैसार खेतर मंजूरी काम करता होगा है। बराबर छे बन बहु सरस्तफावात आपे समझायो दोक्र तेजेस दर्शक मित्रों तमने हीट वेवने लएने कोईपन प्रकार ना प्रश्ण हो एत्वा समस्या हो एतो आपना टेलेविजन स्क्रीन पर एक नंबर फ्लेश थे रहो चे बेचाशो पंची आशी आड़ातरीस आप कॉल करी नहीं आपने प्रश्ण पुछी शको छो मालों में बीजो जे प्रश्ण दोक्र तेजेसे तो बहु वीगते आखी वाद करी हीट स्ट्रोक वीशे कोई व्यक्तिने हीट वेवने लक्षणों जनाए अथ्वा तो आमों कोखा ते एउँ थाए चे के एने पोता ही थती होए चे पन ख्याल न थी आवतों के आवधू पड़ती चे अने ए तेजस बही जैम कई वेप्रावने बहुज परसे वो आवे थाकी जवाए बेभान थाई जाए एवी शक्यताओ भी थाए चे जारे एहू थाए अने गर्मी बहु होए ती वक्ते सवती पहला है मा बाजू-बाजू बरफ के काई होए तो बरफ पन घसी शकाए अने तरत अम्बूलन्स ने बोलावी ने आरोग्या केंद्राथ वा होस्पिटल मां खसेड़ों जुए ये साथे जो ए बहनमा होए तो आने आपने ठंडू पाणी पिवडावी शक्ये जेते डी हाइडरेशन पाणी ओछू थाई गयो है तो एनो पन पाइदो थाए अने शरीर अंदर थी पन ठंडू थाई शके अने जो बैभान होए तो आने आपने पाणी ना थी पिवडावानू पन अवे एम्बूलन्स मां एलोको आइस पैक्त बरफ ना पैक्स पन राखे छे एना थी पन शरीर अस्पिटल पहुंचे त्यांसो थी ठंडू करवानू छे जे शरीर मां लोई फर्तू होए छे ठंडू थावा माड़े तो मगज पर जे साइबे कयो के चेता तंत्र पर नियूरोलोजिकल जे असरो थाई छे ओछी थाई अने एमा थी आपड़े मानास ने उगारी शकी पहला तो आप कंसेप्ट शू छे अने एमा किवा किवा प्रकार नी बावतों सा मावेशकर मा मावेशकर आप जुओ तो हीट अक्षन प्लान बनावनी शर्वात लगभग ओणी सो अंचानू मा शिकागो मा बहु मोटी हीट वेव आवी अने एमा एक जटवाणिया में मुटा शेहरों मा गर्मी मा पन मृत्यू थाए खुब ठंडी होवा छताए शंड प्रदेश्च छताए एने लिदे लोगो हीट अक्षन प्लान बनावेनी शरू करी ए पची योरोप मा बेजार त्रण मा बोव मोटी हीट वेव आवी फ्रांस मा जर्मनी स्पेन आने पची अमदाबादे पन जोई अने ए जोई ने आ हीट अक्षन प्लान नी शरुवात थाई आपड़े यहां अमदाबाद मुन्सिपल कॉर्पोरेशन ने बहुत सारी पहल करी अने वीजा बधा जे प्लांस चे योरोप ना अमेरिका ना एननो निचोड आपड़े काडी ने आमा प्रेडिक्शन ए पहलो मुद्धो छे इंडिया मेटिरोलोजी डिपार्टमेंट अथवामान खातू आपड़े प्रेडिक्शन पांक दिवस नूँ एडवांस आपे यह साथे आपड़े पाचला रेकॉर्ड पर थी मृत्यू साथे यहनू कोरिलेशन करी ने जोयू के तह 25 दिगरी ऑमदावाद पहंचे छे तो मृत्यू अध्वा मादेच अने 25 दिगरी थी वदहरे टेंप्रेचर थाये तो मृत्यू खूब जडब थी वदेचेğ त她ले 25 दिगरी बहुए जवान होग मेटें आपड़े तो एंडियारेण एलर्ट नाम आपछन अने आपड़े पब्लिक अवेरनेस कोर्पोरेशन जुदादा माध्यमों मीडिया द्वारा आजे वक्ते एलर्ट आपवामा आवे छे डॉक्टर तेजास एना नोडल ओफिसर ते आर्थी बीजार रग्यार थी छे तो एलर्ट आपे छे अने बधा मीडियम द्वारा चापा दू आपड़े हीट रिलेटेड इलनेसे ले लूल आगेला पेशंट नी सारवार माटे तैयार करिये छे अमना अच्छा आपाम वांच्वियो से सिविल हॉस्पिटल ने बीजा हॉस्पिटल नमा वार्ड स्पेशल तैयार करवा माव्या चे एंब्यूलन्स मा में जेम कविए आइस पैक्स आपड़े तैयार राखिये चे बीजा हेल्थ सेंटर मा ओर्स आने तैयारी मुंसिपल कॉर्पोरेशन करे चे ले हेल्थ डिपार्टमेंट नी आपड़े तैयारी करिये चे चोथु जे लांबा टाइम ना के जेथी शेहर ओछु गरम था जे बदारे जाड ल आए चे मानसिवें धोलक्या अम्दावाद्थी एम नी साथे बाद करी हलो अधरी है मानसिवें आपनो प्रश्ण पूछे हां मांसिवें बोलूच्छ आमदावाद्थी मारो हां मारो क्वेस्चन ही छे के ज्यारे अमदावाद मां तेटाली सिद्वीती उपड़े तापम सब्सक्राइब तकलीफ तमने घर मां बेठा बेठा थती होई तो एक उपाय हो छे कि ठंडा पाणी नी डोल मां तमने पग बोडी ने बैसी रो अत्वा नीचे टोवेल ठंडो मुखी ने पग ठंडा करी शकाया और माथा पर ठंडो टोवेल पन मुखी शकाया अने एना थी वधारे तकलीफ एउ लागे आना थी मटे नई तो पची तमारा आरोग्य केंद्रा अत्पा डोक्टर ने बतावू जुए तमारा घर मा पण शू वेवस्था छे पंखो होई तो पंखा नीचे आपडे भीरनू कपडू माथा पर राखी ने बैसी शकाया पंखो जो न तो आपड़े हाथी पंखो नाखवाणी वेवस्था पन थाई शके आने कूलर के उह होई तो कूलर नी सामे पन आपड़े बैसी शकी जी तो आप बनने मेमानों साथे आ चार्चा चालू राक्षो पना तेरे समय विरामनों थाओचे दर्शक मित्रो समय थाओचे विरामन खेलो इंग्रा खेलो आज बेंगे रूँ एलो इंग्रा खेलो इंग्रो इंग्रो आपड़े बैसी बैसी बोल्त नाखवाणी दर्शक दाद राक्षो पन दवारा आप अमारा निश्णा तोने प्रश्ण पुछी शको छो कारीक्रम डॉक्टर स्पीक मां प्रसारण डर सोमवार मंगलवार अने शुक्रवार सांजे छथी साड़ा छोव आगे अने पुना प्रसारण मंगलवार बुधवार शनिवार सवारे नव आगे निहालवानु भुलता नैं कारिक्रम डॉक्टर स्पीक मत कि विरामबाद आपने शुक्राद शेवें अनुसरी ने अत्याया कॉर्पडरेक्षन वारा कीवा प्रकारण कामगीरी करवा? चार मुख्य मुद्धाओ में वह पामगिरी आपने करी आपने चीए पहलो मुद्धाओ में अरली वर्निंग सिस्टम। आपने तरण प्रकार ना अलेट नक्की करेला छे जो तेम्परेचर बिलो 43 रहानु होए तो एने यलो अलेट कही है जिमके आजे मने एक प्रकार नू अलेट अमदावाद हमा निभाग पर अपती मड़ु छे मैं आवनारा पांच लिवसो मांटे औरेंज अलेट छे और हीट काम चे जिए के शेहर ना दरेक नागरी को सुधिया महीती पहुंचे तो सामान्य मानस ने इतली तो खबर अच्छे के जो गर्मी वधारे पढ़वानी हुए तो मारे शू करवानु अवे वहले ती खबर हुए के औरेंज अलेट छे तो जिया घर्मी भार निकल शे तो जि मुटू यही तो ही हीट अक्षान प्लान ना अम्लीकरन नो भाग चे के जगशन अम हाहिती पहुंचाड़ुी यह मारा हिसाब है ज अम्दावाद मिंसिपल कोपरेशन ना हीट अक्षान प्लान जे सौथह एस्या रिजया मां सव प्रधम वकात भेजा तेरमां अम्लीकरन म आजे भारत ना दर एक शहर नी वाद करिये तो दर एक शहर मा आप रकर ना एलट अपना चालू थाई गया जे तो ए व्यवस्था करवा मा आवी जे अने जे आ हीट वेव नी आगा ही अमने मढ़ जे पची इस अबंधित विभाग जे अमदावाद मिन्सिपल कॉर्पोरेश सब्सक्राइब गया जे विभाग नी जुआपदारी नक्की करवा मा हावी जे कैया प्रकर ना एलट मा कहुँ डिपार्टमेंट कई रिधे काम करशे जनके हेल्थ डिपार्टमेंट होय तो हमारा दरहेक अर्बन एल्स सेंटर ओपर ORS कॉरनर्स त्यार करवा मा आवै जे पुर्तु पाणी प्रजाजनों ने मड़ी रहे हैं तोरेंट पावर साथे आमें कम्युनिकेशन मां होई है के जो कोई प्लांड पावर कट होई तो औरेंज अलट की रेड अलट होई तो बपोर्ना समय खास पावर कट ना था बड़ा प्राफिक पोलिस साथे अमदावाद मिनसिपल कॉर्पोरेशन संपर्क मां होई है तो तेमने जवान होजी गर्मी मां बच्चों मां जुभा रहता होजी तो तेमने बढ़ वारिस ना पैकेट्स बुरा बढ़ा मां आवेशे अपने रोकवा मांगिश माप कर श्राइक कॉलर कि शुर भाई चुडास मां अमांगरोड थी जुडा पछी आपने चर्चा चालू राखिए हलो हालो हालो हां कि शुर आपनो प्रश्न पूछो कि शुडास मांगरोड थी जवाब आपी दिदो से आपे परी याद करा हूँ के माथा उपर हेल्मेट अथ्वा टोपी के ठंडो तमें कापड नो टुकडो पन मुखी शको भर बपोर ना काम करता हो ते वक्ते पाणी पीवानू वधारे राखो परसे वो थाई तो शरीर कि शरीर दुखावानी अने माथू दुखवानी अने अगर्मी मां आपे आपे राखो परसे आपे राखो तो आपने वधारे तकलीफ नहीं थाई जग्दिश बहें चे गौंडल थी यमनी सते वाद करी हलो गर्मी नों माथू पकड़ाई जैसे खोट उपर ये उलागे है जी माथू पकड़ाई जैसे खोट गर्मी मां आएक समान्य प्रकार नी बिमारी चे अने एमा जो बहुझ माथू दुखतू होए तो कदाच तावनी माथानी जे गोडी आवे एता में लई शको बाकी ठंडू पाणी आपड़े पीवानू वधारे राखिये एनी साथे चा जो आप अगमा खाली चड़वानू ने लांबो समय चालू रहतू होए तो आपड़े डॉक्टर ने बताव पड़े गर्मी ने लिदे कदा थोड़ो वक्षत रही शके पन ए पची गर्मी ओची थाई जा एकले जो निकड़ी जतू होए तो कहीं चिंता करवाने पारण न जो आपने चर्चानों दोलिया थाऊ होए जो जो अमारा अर्बनेल सेंटरों मा औरस ना पैकेट्स उपलब्दे कराव मा आवे जो वटर सप्लाई डिपार्टमेंट पाणी नो पूरतों सप्लाई एंशॉर करेशे ट्राफिक पुलिस ने औरस पैकेट्स पूरा पाणवा अब अब जाना हो तो जे अलग अलग डिपार्टमेंट पिजना के सफाई कामदारों सफाई कामदारों नो बपोर नो समय तरण वागया सुझी नो होई छे जो औरेंज राट के रेड अलट हो तो हमें अमने अमने समय मा पन फिर फार करिए जे अंस्ट्रक्शन साइट मा करता हो जे अरेंज रेड अलट दर्मियान अमें एक एडवाईजरी जाहिर करिए कि बपोरे बार्थी चारना समय काला दर्मियान कामदारी शक्यों तो बंद राख़ए जो करवी पड़े हम हो है तो अ श्रमिकों माटे पूरता परमान मा औरेंज ने पीवाना पाने में व जामनगर साहिब लगबग फरिती एक ने इकच समस्या चे लोकोंने तो शुटा है परसे वो बहु वड़े चे कानके गर्मी चे तो परसे वो वड़े सारू शरीर ठंडू थाए परसे वो होई ते वक्ते पंखानी चे बैसो तो कदाच शरीर जडब थी ठंडू थाए विजू जा तडिया फाटवानी ने कंप्लेंट अथवाज मुश्केली छे घणान लोक ते वक्ते विटामीन नी गोड़ियो पन जो तमारी उम्मर हो प्रमाणे आने डॉक्टर ना केवा प्रमाणे अपड़े लई तो कदाच आ मुश्केली ओछी थाई शके पन गर्मी माटे तो पाणी चाश लिम्बून शर्बत एव अधारे प्रमाण मा लेऊ बीन जरूरी गर्मी माँ बाहर न जरू एक खास उपाय चाहिए अगत्यानों सवाल चे अमुक लोगों ने बहुँ ओछ गय वक्ते माने याचे एक आओ प्रश्न पूछायो तो एमने खास धान्द राखू के तड़कामा न जरू अने जाव तो साथे ठंडा पाणी ना भीना करेला कप पड़ा लए जवा के जे शरीर पर आखा शरीर पर फेरवी शको अने एना थी तमे शरीर ठंडू करी शको अमुक लोगों ने दवाओ पन आपवामा आवे चे के जहना थी साइड इफेक्ट एवी होय चे के परसे वो ओछ थाई जाय जाय चे ए लोगों आ खास ध्यान बिल्कुल पुष्पावें बना सकांठाशी चे एमनी साथ वाद करी हलो अब बुल आपुष्पावें आपनो प्रश्ण पूछो अरे उचे के नाना बालको आट दरस वरस ना नाना बालको होई अर्शना आने अनने इस्कूल जता वह लू लागती होई अमने नाना बालकोने सद्गर में थाई जाय लू लागे ताव आवतों हो तो हो ते अनने शु तके दारी राकवी नाना बालकोने मुख्य तके दारी आपड़े बात करी के माथू अने शरीर ढांकी ने जाऊ जोई है खुलता कपड़ा पेरवा जोई है सफेद रंग ना जेकला कपड़ा पेरो ए वधारे सारू कानके तड़को आनी उपर थी रिफलेक्ट अथवा परिवर्तन थाय चे अनू अनने गर्म आपड़ी साथे जोड़ाया चे हलो कि अधिपक भई आपनों प्रश्न पूछो कि लाके चे कट थे गवाद करिए के एक व्रुद्धो ए खास के वा प्रकार नी टकेदारी राख वी जोई है आत्यार है जे मापना अगवना कॉलर नो प्रश्न हतो के बैई नाना बाड़क नाना बाड़को माँ अपना शरीर नू थे थर्मो रेगुलेटरी मेकेनिजम छे ए ब्रेन माँ हाइपो थेलेमस माँ हाई जे नाना बाड़को माँ ब्रेन नू डेवलप्मेंट दीमें थातु हो जे त्यारे नू फंक्शनालिटी 100% नती हो जे अनना गुरुद्धो माँ यह वैवस्ता हो हाई चे के आज यह हाइपो थेलेमस चे ए ब्रेन ना ओर्गनों डिटेरुरेशन थातु हो जे इतले जे तेंप्रेचर रेगुलेटरी मेकेनिजम जे ओप्टिमली वर्क करवी जो यह वर्क करती न थी इतले गर्मी नी वधारे आड़ासोरो एमना मा आपने अपने अपना दरेक तबक के आने आ गर्मी सीजन मा खास वृध्यों खास ज्यान राखो जे अ तेरहों तमने एक इंट्रस्टिंग डेटा तमारी जोड़े शेहर करूं के आपना शेहर मा जे दर वर्षे एवरेज मृत्यू थाएचे एमा बेय महीना एवाज है के तरह एमा महत्तंब्रमन मा मृत्यू थाएचे ऐमा आपने अल-ocause death नहीं वात करिया के बद्धाकारों थी स्पेसिफिकली कोई कारण नहीं वात नहीं करता पन ऑल-coase mortality नहीं वात करिया है जे बद्धा कारों भेगा थाए अने शेहर मा डेथ केटला आएचे तो आमधा वा जे थंडी वातावरन में वधारे प्रती थंडी हो चे एने कारने अने महीन आम अब्यस्की गर्मी इतले आजे हमानना में एक्स्ट्रीम चेंजिस चे छे जने बोडी एडप नथी करी शक्ती ये समय मां मृत्यू महत्तम धाय चे ये अबे महीना खरेखर तकेदारी मांटे ख लएले बना सकंठाती चे दीपक भही नुँड के आणुड मारो प्रस्टन ये से साई Singapore जी बॉडब हावी जे आपने में जे ने आई बेंपर जाता होई है आई बर जा रोड वदारे घरम होई जे वदू गर्मी थाति होई जे खादकरीने टोवील लईने जी तो त्यारे गर्मिती बच्वा मां ते कोई उपाई खरा। डॉक्टर तेजर श्यू कैसो जम गर्मिती जे गरम पवन अपड़ा सरी ने अथड़ाई छे। एज वस्तु जे मावलंकार साहब है काओ के जे माथू खुलू नहीं राखू जो ये हड़वा रंगना कपडा पेरवा जो ये हीच ये रिफ्लेक्ट है वाधार जरूरी जे अनने कंटीनियूस जो सवारी करता हूए गणिवारी क में तमने अगाउट लगबग एक मैरेथोन चालती थी अनने अथलेट आट कर लाग सड़ंग दोड़े हो 42 किलोमेटर नी रेस हाती जी सड़ंग दोड़े हो एनने खब सब्सक्राइब कर दोड़े हो एनने खबर नहीं पड़ी के मारे शरी नुद आपमान वधी रहा हूँज है कंटीनियूस हीट थी एक्सपोज था है अने हीट स्ट्बाग ये बचीग पट वस्तु आज था है जारे तम्हें लांभी मुसाफरी करता हो तो समय अंतरे अपने प्रेक लेवो जोगे पहुंचवानी उतावड़ वह बले हीट नु एक्सपोजर थातू है आपने गरम लू आती होई पर अपर पर इसमाय अंतरे ब्रेक लेवो जोगे है फैडा मा जोग जोगे प्रकारे वच्चे वच्चे हाइड्रेट कर वी जोगे बोडी ने तमाम कर जोगे खोराक के वाप्रकार नु लेवो जोगे है घर्मी में आपने सामान्य जोगे खोराक लेता होगे बहुत भारे न खाऊँ जोगे है आयूरुवेद नी द्रष्टी आमु खोराक छे जेम डुंगली छेक आपड़ा ट्रादीशन आने आयूरुवेद मा ठंडी गणे जग्या है लिम्बुनु सर्वत लो चाश लो आपड़ी देशी प्रवाही चे आपड़े वधारे लेवा जुए अंतमा 10 सेकंड पची दोक्टर तीजे आपनो संदेश दूर दर्शन ना माधियम ची दर्शा कोने शुवा आपनो संदेश है चे अमना एप्रिल नो अंत आव अटिबादी गर्मी जे में मा आला करता पन वधारे गर्मी ने आपने तैयारी राकफी पढ़शे अमने लिदे जे हवामान खातु चे एनू प्रेडिक्सण जे आवे चे आने धो आलर्ट इसू थाय चे आपने जनिये समझिये अनि ए प्रमाने अपने गर्मी थी बच्व अपने अपना बाड़ों को ने खास ज्यान राखिए एलर्ट वी से सचेत रहिए अने तेना दी बचों अमाटे जिटला शक्य होए तमाम पगला ली बिलकुल तो आप बनने मेमानों दूरदर्शन ना स्टूडियो माया नाटली रस्प्रत चर्चा करिए विदाला बनने नक तो दर्शक मित्रों आपे जोयू तेमा जे खुबज हीट वेव उपर अलग-अलग पासाओने लेने चर्चा थाई अने जो मूर निश्कर्श आपने दिकाल हो जोए तो सावचेत रहिए अपना व्रुद्धो बाड़को अने आपने जातने पन घर्मी थी बचावी राख करीशू तो अवस्ष्य आपने आ हीट वेव थी बची शकीशू आव विचार साथ अत्यारे बसाटलू जाओता मंगल वारे फरिस्टी एक नवा विश्य साथ एक नवा म्यमान साथ उपसित थेशू त्या सुद्यमने रजाबशो नमस्कार दर्शक मित्रों वत्ती जती गर्मी क्लायमिक चनन पड़कारो आव विश्य साथ आजी आपने आपना मुद्ध आपनी वात मा चल्चानों आरम करीशू हूँए उच्छू नमस्कार दर्शक मित्रों गर्मी नों पारों गर्मी नों प्रकोप सक्तत वधी रही हो छे आपने काने जोई के तीजी जे प्रमाने दिल्ली नी अंदर ओगर्ण 15 लिगरी सेल्चियस जीट्यों तापमान उचु जतू रही हुँ समगला दक्षिया मां हीट वेव सब्तत चाली रही छे दाइकाओ मां जे घटना क्यारेकज बनती है ती एक घटनाओं पुंद्रा वर्ति थवा लागी छे तो शू आपणा शहरों तेनों सामनों करीशक्षे शू भविशे नी वस्ती और आज नी वस्ती पन तेनों सामनों कर आज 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 आफ्ये आज आपने क्लाइट द्रश्टि नों मुल्वनी करिसे साथे अलभन प्लानिंग ना कंशक्षे पन आप रशन शवा नी चलो क्रह無 के जी शर्मा सार आप से मैं पूछना चाहूंगा कि जिस तरह से गर्मी काफी बढ़ रही है तो क्या यह हमारे शहरों के की आयोजन में कुछ खामिया है या मौसम ही ऐसा हो रहा है कि एकनम बदमिजाज हो जा हो जा रहा है हम हम सब पीछे पढ़ रहे हैं क्या कारण है कि हम कि हम लोगों का अगर जो शहरी विकास के आयोजन और शहरी विकास के में जो जो प्रोजेक्स इंफ्रास्ट्रक्टर लेते हैं वो बरसों से हम लोग करीब साथ सतर साल से आयोजित विकास की दृष्टी में हम लोग जा रहे हैं हमारा पहले मुद्दा ये था कि आर्थिक प्रगति शहरों की कैसे हो तो उसके तहत हम लोग सारे शहरों का आयोजन करते थे और साथ हम लोगों ने पहरे पुराने जो डेवलोपेंट प्लांस जो थे हमारे शहरों के उसमें ब्रीन बैल्ट वगेरा की भी व्यावस्ता थी तेकि दीमे दीमे कुछ कारण उसर एकनामिक रिक्वार्मेंट के हिसाब से हम लोगों ने थोड़ा बीच में कुछ ध्यान देना कम किया लेकिन आपने जो बताया है उस तरह से जब शहरों की बस्ती आज हमारी करीब चालिस से पैतालिस प्रतिशत वार्शिक बढ़ती है शहरी बस्ती है वो करीब दूसरे तीस उन्य क्लाइमेट की द्रिश्टी कोन से भी देखें तो यह जो टेंपरेचर जो बढ़ते जा रहे है और क्लाइमेट चेंज का इफेक्ट शहरों पे हो गई और दिस इस गोंग तो बीए मोस्त इंपोर्टेंट सब्जेक्ट इन दी फ्यूचरिस्टिक प्लैन तो हम लोगों को ए कुछ दुरस्त करने के आउशकता भी है अभी मैं आई पी सिंसी का रिपोर्ट एक परड़ा तो उसमें बताया गया कि मुंबई और एंदर बार ही ताइट बन जाएंगे और कल एक नासा का एक सिकले कि में बहुत धूम रही ती उसमें देखा थे इको स्ट्रेस अब रहोत है यह जो शेहरों में या फिर जहां पर अबन इंडस्ट्रिल क्लस्टर होता है वहां पर देखने में आता है याने वह एरिया में ज्यादा तेम्परिचर हाई तेम्परिचर देखने को मिलता है या फिर जब देखने को मिलता है या फिर जब देखने को मिलता है या फिर जब विंड की वेलोसिटी कम होती है तो ज्यादा मैसूस होता है अर ये ही इज गुए फिर फिर होता है ये हाली खरी बीनम्पर दोने मिले और समपी देखने को मिलता है या जब टेमें गण म jeहां बडुपसरी के सादे होता है कार। प्रुट्स प्रुट्ट च最多 करुट सिन्ख ए्प collagen कि ए्योट जसे इंट अच्ट करुट करुट समी Machine इन हमें 1521 अरिंश समी शेराok थाभर दिजिानजिय समीました about developments in the Indo-Pacific region and contemporary global issues of mutual interest. The leaders will review progress of Quad initiatives and working groups, identify new areas of cooperation and provide strategic guidance and vision for future collaborations. On the bilateral meetings that usually take place, the Prime Minister will have a bilateral meeting with His Excellency Mr. Fumio Kishida, Prime Minister of Japan, on 24th of May. The meeting with Prime Minister Kishida will provide an opportunity for the two leaders to carry forward their conversations from the 14th India-Japan and World Summit, which was held in March 2022 in New Delhi. During his visit, Prime Minister will participate in business events with Japanese business leaders. He will also address and interact with the Indian community in Japan. With the U.S., Prime Minister will have a bilateral meeting. with the U.S. President on 24th of May. The meeting will mark a continuation of the regular dialogue, having interacted most recently in virtual mode on 11th of April this year. The two leaders are expected to review the India-U.S. strategic partnership and follow-up on discussions held during Prime Minister's bilateral meeting with President Biden last September. They will also exchange views on regional and global developments of shared interest. The Prime Minister is also likely to have a bilateral meeting with the Prime Minister of Australia. As you know, elections are scheduled to be held in Australia on 21st of May. The two leaders, we would hope, would look at reviewing the India-Australia comprehensive strategic partnership and exchange views on issues of both global and regional developments. The last bilateral meeting between the Prime Minister and Prime Minister of Australia was held. This was a virtual meeting on 21st of March this year, which was followed by the signing of the India-Australia Economic Cooperation and Trade Agreement on 2nd of April. So that's broadly the announcement that I wanted to mention. I'm happy to take more questions on issues that... Oh, I got lots of hands. Okay, let's start. What about the Briggs... This was the only announcement I had at the moment. Okay, let's start with Yeshi there. Let's start with the cross-dance. Hi, this is Yeshi Sehli from the New Indian Express. I'd like to know why has the Indian High Commission in Sri Lanka, asked all the Indians to register online at the High Commission's website. I'd just like to know. And is the Kabul Embassy reopening? One, one? No, one. Let's start with one. There are so many hands. But I even... I'll come to this. Sir, I'm Kavita Joshi, from the Newspaper. Yeshi Sehli, from the UNDP on the Indian Express, what are the response to those national authorities, that's the number of Americans in the UNDP? Okay, that's the question. That is the question of the UNDP? Okay. That's the question of the UNDP? So, would you, if you have a UNDP, if you have a UNDP and UNDP, already have a UNDP? Okay. That's the UNDP on the UNDP? What are the UNDP? Okay. There's a UNDP? Yes, that is the UNDP and UNDP. Yeah, we'll do this to know. इस तरफ एक लेता हूं, I'll come back to you. Yeah, okay, Siddharan तौल, always, no, just, I'll come back to you. I'll come back to you. In Tokyo, the American President will be launching the Economic Initiative, Indo-Pacific Economic Framework. So, what is India's stance? Will India also back this initiative of the U.S. President? Okay. No, he's been raising his hand very strenuously. Please, go ahead. Sir, my name is Sandeep, News 8 in India. My question is, Pengong Sobe, there is another bridge that has been made of China. What do you have more information about this issue? Pengong Sobe, no? Okay. Who else had a hand up? Okay, please. I thought by now all these questions have been asked, so I was just... I'll tell you, don't you know, people, who are the people who are using them. Sare, 6 January को आपने briefing में बताया था है. पर फर्स्ट ब्रीच पैंगॉंग से ओपर चाहिना बना रहा था उसकी तस्वीर सामने आए थी और भारत उसका बिरोध भी जायट किया था बाउजुदिस के दूसरा बरिच अपना रहा है जो कि स्टेटिकली काप इंपॉर्ट बता जा रहा है जो पिक्चर से मुटा रहे किस तरह से इस पर से आपर मॉवमेंट भी आसानी से जो है जो है कर सकता है मॉगलाइज कर सकता आप इसे ना को तो क्या इस बीच बाठी चलती रही और कोई अशर चीन के ऊपर नहीं हुआ कि वो दूसरे बीच कोई बनाने वसा पला है युट लुटा अपया खिस रूंड़ फितन थे खितन इंड बाठी से ल ल फितन आप बनाने प्रज़ रिचित रहा है I would say this is just one of those exercises that happens to be at a time, I suppose there's a lot of attention, so all of you picked it up. I wish all our embassies do this, and I hope the same focus is given by our citizens living abroad, that they register. As you know, in different parts of the world, we have asked our embassies to do that. As of right now, I think that's what I've been told, that this is just a... In fact, I did check with our embassy, High Commission, just before I walked in, and they said, no, this was just a reminder to register from time to time to do that. Afghanistan. Kavita, ji, aapka prashnak Afghanistan pae tha. Dekhiye, Afghanistan ke baare mein, and I'm sure this will come back in English, so. Jaisa ki aap jantay hain, August 2021, pichle saal, mein Kabul ke suraksa stiti ko, ke teze, kharabi ke karan, hamne humare sare bharatiyo based, india based kaatay bharatiyo karmiyok ko Afghanistan se baahan nikalna pada hain. Iske baojud, matlab Afghanistan ke logei ke sath, hamari joh relationship hai, etihasik samband hai, dhekhte hoi, hamne maanviyya saaita, pradhan karna jari rakhai, vishesh rup se gehu bheja hai, gehu ka chal raha bhi bhi, dhuaiya bheji hai, vaccines bhi bheji thi. aur joh apne, ah, apka specific joh sawal tha, ah, uske baare mein, uske sandar mein, mein yeh sarf konga ga ki, merhe paas abhi koji update nahi hai, to ager haemare paas kuch rahi, is baare mein kuch, toh zarur apse, isko saajha karenge. Since this question would be asked in English, let me also try to answer that in English. As you are aware, following the sharp deterioration in security situation in Kabul in August last year, we had to relocate all India-based personnel out of Afghanistan. Given our historical ties with the Afghan people, we have continued to provide humanitarian assistance, particularly supplies of wheat, medicines and vaccines. As regards a specific query about reopening of embassy, if there is any update, we will certainly share it with you. I think, Siddhant, your question was on the, what is called, being called the Indo-Pacific Economic Framework, right? I think that's the terminology being used. I'm actually not sure because this is a very, let me just say that, look, this is an economic plan, I think. It's called the Economic Plan, so IPEF, okay? Okay, or a framework. So, look, this is an initiative of the United States. We have received, you know, details of this, and we are examining it. At this point, that's all I have to say. I would not be in a position to, you know, prejudge what might happen in Tokyo or in future, but as I said, we are looking into the initiative of the proposal. The other two questions were, बताया कि कैसी बात तरह आप हुई और क्या चीज़ों पर क्या मुद्दे हैं और हमारी क्या पेक्षा हैं उसमें और इसको हम इसको आगे बढ़ाते रहेंगे कोशिश यही रहेगी कि हमारी जो जिस तरह से हमने कह रखा है कि यह solution निकालना पड़ेगा आपको बातचीत से औ और जब तक वो solve नहीं हो बागी चीज़ों पर आगे नहीं बढ़ सकते हैं ब्रीज के बारे में रिपोर्ट देखी हैं यह military issue है इसमें मैं कहनी पाऊंगा यह कहां पर exactly है और हमने जैसे कहा है यह पूरा area हम occupied area पर रखा माना है मानते हैं और इसके details और उसके क्या implications है यह I I think I think ministry of defense का ही better बता पाएंगे उसमें पर अगर हमारे पास इसमें और कुछ शेर करने के लिए रहा तो हम बताएंगे अभी हमस को हमने में media reports और other reports देखे हैं okay let me open it for further questions anybody has okay go ahead okay okay before no basically look I think that issues are there is the issues of talks as well as this bridge on the talks part of it I think we have been pretty pretty clear and I think we were saying the same thing repeatedly we have had various rounds of conversations the Chinese side at different levels diplomatic and military side we also as you are aware foreign minister Wang Yi was here in March this year and EM conveyed our expectations to him as EM had said then and I remember him talking to the media subsequently the frictions and tensions that arise from China's deployments since April 2020 cannot be reconciled with a normal relationship between two neighbors so we will continue to remain engaged with the Chinese side both the diplomatic and military levels to ensure that the directions given by the two ministers are implemented fully and of course if there is any further update we will share with you so that's on the talks part of it we have seen media reports and other reports on the so-called bridge or I don't know if it's another somebody said second bridge or if it's a expansion or widening of the current bridge look probably and the area that is referred to is of course we we've always felt this was occupied and we have had our you know for decades and we have of course from a military perspective I would not be in a position to comment that I think ministry of defense or the implications of that but as I said we monitor such developments and if there's any update on this we will share with you okay now Huma please I don't think we have any date for that I'm not certainly not during this visit but if there is we will let you know sorry good so I'm a kid someone from Samsung TV uh Brics foreign ministers meeting is going on yes I don't know whether it is over or it's still going on so can you please tell us some details about what is the agenda and what uh what outcomes okay okay who else had a hand up okay my question is about uh the visit of the U.S. coordinator on uh on uh democracy human rights as well as a special coordinator on Tibet to Delhi um in in two parts one uh Maseya is uh believed to have met with civil society representatives did she raise any human rights concerns in her meetings with foreign secretary Vinay Quatra uh and the second is that China has issued a statement protesting the visit uh and her meeting with the Dalai Lama in Dharamsala uh fairly strongly has China raised this in any bilateral context either in Beijing or in Delhi with the Indian government okay so that I have a question on the quad if there's time at the end okay okay we'll we'll have a look Shudhi sir uh Shudhi Ranjan from Bloomberg associating with uh my colleague uh there who's raised the issue of the BRICS summit and also is there any clarity will the prime minister be no sorry I didn't get you first part uh I mean on the BRICS you also would like to know about the BRICS okay fair enough and also sir do we have any clarity as to when the BRICS summit head of state is will the prime minister go uh on all those things sir you want a short answer okay okay any others okay please take the last one hi hello my name is Takashi Shihara from the association from Japanese newspaper I'd like to ask about the court meeting uh so during the court meeting for India uh how much is the court meeting important and I think the one of the main issues uh will be Ukraine issue and then also the security and the deterrence on China so how will India stress on those issues okay let me take those round of questions and I'll come back uh Huma I just answered your thing immediately uh sorry yeah on two plus two uh Achillesji apparently BRICS foreign minister and Sudhi also wanted the same look this is what I call the live activity um even as we speak the BRICS foreign minister which is a meeting which is happening virtually uh is underway it started a little while ago I think maybe about an hour ago hour and a half ago uh that is currently underway uh let it get over we will certainly share information about what was discussed and what we would like to put out and I assure you there'll be some some information but I think uh while I have some information I think let's wait for the actual conversation to get over before we make comments on that um regarding your query on I think it was on the Azra Zeya visit uh let me let me mention uh from our perspective look U.S. Under Secretary of State Azra Zeya she has multiple roles but she's a U.S. Under Secretary of State is on an official visit to India uh she met senior officials here in GOI including Foreign Secretary and Secretary West in the Ministry of External Affairs she also met the Chief Election Commissioner among others uh discussions focused on global and regional issues of mutual interest we always say that uh both sides also discussed follow up to PM's participation in the Summit for Democracy in December 2021 that was hosted by President Biden um I am not aware of the details of the conversation about whether what specific issues were raised I would not be able to comment on that but as regards other um you know other activities and agenda I would refer you to um you know the U.S. Embassy and they would be in a better position to you know indicate what all she's doing in terms of official meetings this was here with the government this is what it was I am also not aware if if there has been anything said by the Chinese uh China on this to us I'm not aware of it at least but look if it's happened recently in the last few hours I don't know but I'm not aware of it's being taken up um uh should be your question of the bricks I answered in also related to that uh um Stakashi um on your query look obviously we attach a lot of importance to the quad uh this is as I said the fourth interaction third in person we have been keen to you know to showcase what the quad can do together and what it stands for uh you mentioned a couple of issues that you feel might be discussed that's your perspective as I said and I wish you wish I will happily reiterate our perspective on how we see the quad meeting looking at it we will look at areas I think the quad is a lot on a very large agenda um you know and different verticals that it is discussing and I think this is an opportunity to take them forward they will of course discuss I'm sure contemporary issues topics that each any party or any quad member would like to bring and let me not prejudge that once it happens we will be in a better position to share with you what was the discussions and but at them at this point I let me emphasize the importance that we attach to this this visit both on the quad as well as uh bilaterally uh to japan are uh the meetings that we will have with the prime minister will have with his uh counterparts and bilateral okay there are no further questions okay uh thanks very much for uh your presence you had a question sorry I thought no other questions you already asked a question I don't do I look like a guy this is a bad face I need to have more serious face okay go go ahead go ahead then no you haven't asked please no no please you go asked already no then you always get a chance first yeah yeah uh this is operaji chakraborty I'm from China daily yes uh Beijing has already started the process uh to facilitate the return of Indian students to China okay in the backdrop of this decision do you think that is there any possibility that India will review its decision to cancel the police visa of Chinese national or that or the decision will improve bilateral bilateral relations you're asking two very different topics and I'll try to come back to it no okay one second before that anybody who's not asked a question because I'll just ask the last you don't ask the question right actually I forgot I thought you asked right in the beginning go ahead Sridhar sir is there any movement in the breaks because we are having uh within a week two engagements which have very diverse world views one is the breaks and one is the court so I wanted to ask is there any move to emphasize that uh you know countries are that they legitimate security concerns or countries should be respected I mean it is a sort of a very pro-russian kind of position and the kind of position we take that territorial integrity of nations should be respected as per the UN charter so that is seen as a pro-ukraine position so uh I am completely lost that didn't sound like a question my question is at the BRICS summit is there I'm sorry which BRICS summit I am the BRICS foreign minister okay the BRICS foreign minister's meeting is there any move to sort of emphasize that uh the legitimate security concerns of countries should be respected in short or long answer I forgot actually should these question I'll come back to that in a second okay who else had a quick last uh who's have second round of questions you wanted yeah go ahead and you and Swasini okay we'll close with that I just wanted to check if uh the issue of food security will come up when uh Prime Minister Modi meets with Mr. Biden because since yesterday they have been focusing on food uh security you mean in the wheat or something else in wheat okay and Swasini anything you had a query on something else yeah um on on the quad I did want to ask um that recently it has emerged that the quad vaccine initiative has not actually sent any vaccines uh as part of the uh the plan to manufacture Indian made vaccines with US funding Japanese and Australian distribution I'm not talking about the ones that have been made in India donated by India to East Asian countries so that part of the quad vaccine initiative hasn't yet done that I wanted to ask whether the quad summit is going to discuss changing the uh the initiatives goalposts or is there going to be a review of this process especially given the fact that the uh the lab that was identified is no longer producing any Johnson and Johnson vaccines in fact they're only producing formuvax which is a vaccine that hasn't received WHO EUL so cannot really be exported okay fine nothing else thanks okay let me go around um I'm sure the apologies you had asked about BRICS and I'll link that with Sridhar's question also look um as of right now I have no information to share on when the BRICS summit is happening right now we're having the BRICS foreign minister meeting that's in a virtual format so your other related questions of whether the prime minister will go if it's going to be held in a physical format you're presuming are all speculative at this point um again Sridhar I with all respects um I don't know what you still meant uh I don't know who uses the term yes I know legitimate security concerns will it be used uh it is also how do I know what other people would say I I won't even be positioned to tell you what our prime minister or our foreign minister would say in a meeting before that no uh we haven't used that terminology if I know uh if we are related to Ukraine I think we've been talking we have been emphasizing the importance of uh you know territorial integrity and sovereignty and UN charter uh but let's see what what the discussions we will brief you uh I show you on when the meeting gets over um this is regarding um as regards the food security um wheat sort of issue look I think uh instead of me trying to say what the food I mean what would be raised or not is again uh we are uh more in the nature of you know speculating what might come out uh I would I would think let's um yesterday I think uh we have seen of course earlier press releases by various but I think yesterday uh our minister honorable minister uh V Muldigaran was in New York and his statement is I think what I would um I would recommend uh is uh captures what we are trying to say uh best at this at this point let me see if I have that statement here because um we are um I think he he made two three points and let me emphasize that uh I don't know what would be raised but I think uh MOS's statement captures what we are trying to say which is that look there has been an unjustified increase in food prices and uh it's clear that holding and speculation is at work from our perspective and we are committed to ensuring that such adverse impact um on food security is effectively mitigated and the vulnerable are cushioned against sudden such changes so in order to manage our over you know own overall food security and also support the needs of neighboring and other vulnerable developing countries we you know you know we announced some measures regarding wheat exports on 13th of may and subsequent clarifications in that so these measures allow for export it's not that you know I think the terminology was it allows for export on the basis of approvals to those countries who uh needed to meet their food security demands or requirements and it will be based on requests from the concerned governments and this this uh this policy or such a policy will ensure that we truly respond to those who are most in need um I think what MOS said was also very valid when he said that it is necessary for all of us to adequately appreciate the importance of equity affordability and accessibility when it comes to food grains um we have already seen uh to our great cost as a humanity how these principles were effectively disregarded when it came to covet 19 vaccines so open markets must not become an argument to perpetuate inequity inequity and promote some degree of discrimination and india has of course been very supportive and helped his partners in distress even in the middle of kobe 19 and ongoing conflicts so i think our uh these measures on wheat export i think should be seen from that context and i think we will be sharing such a perspective if this is raised um i think there was a query from abarajit abarajit chakramati about uh look i don't know uh you made two assertive statements i don't know whether i i'm fully with you there uh i do know there was some announcement of a modalities of seeing how indian students can come back to go back to china as you know this is a priority for us and we have been saying this from this platform and various other occasions we have been raising it i know that there's some information that has was collected by our embassy i don't have the latest update on what exactly has happened or whether students have started to go i have i have not seen any reports that indicate they're back there yet we would certainly continue to press the chinese side to take measures so that uh student indian students uh whose opportunities they require to go back and you know particularly medical uh are able to go and they do not uh suffer anymore uh because of these restrictions um the other element that you referred to in terms of visas i don't think there was a cancellation and i remember this query came up i think the last time i spoke or before that um we basically said that given the covet situation in china or in certain cities um it wasn't an opportune time to look at resuming uh grant of uh tourist visas because there are certain visas that are continuing i don't think the situation would have changed too much uh this is not a new decision this decision exists in terms of you know uh kobe related restrictions um i don't even would like to speculate whether this would improve relations between the two countries uh so let's see i think i think both sides should understand the plight of students who are stuck and i think let's work towards that and as situation on kobe improves of course we as we have done with other countries uh we'll see what can be done on other kinds of visas uh coming back finally to the query on quad vaccine look again um uh we have sent under the quad umbrella of vaccines as you correctly mentioned i think it was cambodia and thailand which were recently um though you are also correct that this was uh vaccines made in india kovi shield uh i don't know that i disagree with you when you you seem to indicate it detracts from the overall i think this is part of exactly whatever each country can do is doing in terms of uh contributing to that uh yes an original plan was to have a very different modalities but again the what is the final objective is to ensure that vaccines are shared under quad umbrella to those countries that need it uh about the details of what would happen and you know as you said the labs etc yes there have been developments i there are uh groups working groups that under this which would hopefully look at these elements uh i would think this would quad summit would be an opportunity to again look at this but i don't know whether i can make a commitment they'll be reviewed or not i think that would be a bit more uh than i can confirm at this point okay thank you very much for your presence here today good evening and now we are looking at this so we are looking at this uh um जल्दी से हम लोग हमरे शहर हम इतनी आबादी आ गई है हमारे जो चौरी सड़के है यह है चानी चौक का हम जिक्रव पड़ते थे वह बहुत सरे शहरों की बात पड़ते थे वह शहां सोदो सो साल पुरानी ही होगी लेकिन आज उन्हीं को क्या हो गया कि यह हमें छोटे हम लोग करीब 48-45 पे पहुंच गए और बविश्य में ये 60% हो जाएगा तो जो शहर की जो economic contribution GDP का है वो दिन प्रति दिन बढ़ता जा रहा है और उसकी वज़े से क्या है कि जो गाउं से बाकि आजुबाजों से हमारे जो गाउं के एरियास हैं मासे शहर में वस्ती ट्रांसुर होती है और हम लोग पहले आप देखिए कि एमदाबाद में वन एफसाई वास सफिशेंट इनफ आज के दिन में हम पांच एफसाई तक तो पहुंच गए तो देंसिफिकेशन करना पड़ता है तो देंसिफिकेशन की वज़े से क्या होता है कि सडक चाडी करनीप पड़ती है और सडकों पे नंबर ओंव और यह विंध वहिकल बढ़ जाते है तो हमारा एक पर सेप्शन ही कि deserves बढ़ गए छाड़के चोटी हो गई है टेकि damn देंसिफिकेशन जितना होगा तो अपकी सोईल का मॉइस्टर कम होगा तो प्लाइचन पे असर होगा तो एक नेचरल प्रोसेस में प्लाइशन किया फॉरस्ट ग्रोथ जो यह प्लाइशन शहरों में थे वह भी गटते गए हमारी ग्राउंड वाटर के जो था वह भी कम होता गर्णे प्लाइशने कर जाएंगी कर अब जैसे हमारे सब शेरों में रजिलियन्स के बारे में हम लोग जयादा चर्चा करते हैं अगर हम बड़ा भी रहें बस्ती वह तो अडिवारी हैं कि शहर के अंदर ही रोजगारी मिलेगी एकनामिक कांटिबूशन हों गाँगा हमक देखना जरूरी हो जाएगा तो इसलिए यह एक रिक्वाइमेंट भी है और ब्लू ग्रीन इंफ्रास्ट्रक्चर है जैसे ओपन स्पेसेज है आज के दिन में अगर देखें तो हम अगर नॉम्स के इसाब से नाइन स्क्वार मीटर का ग्रीन एरिया होना जी शहर में आज के दिन में अगर अभी में रिपोर्ट पढ़ रहा था है कि काफी शहरों का हमारे एक्सेप्ट हैद्राबाद नाइंटी पर्सेंट आप आवर टाउंस वेर्डी पर्सेंटेज अफ पर इस तिंग अर्बन ओपन स्पेस अंग्रीन अर्यास हैव रिडूस्ट और रिदूस्ट अंकीत पतेल वैदर अनलिस्ट जोड़े गया चांकीत भाई हमेशानी जहें मापनों स्वागत छे आ जी जी अंकीत भाई गड़ा समय थी आप हवामान नूं विच्टेशन करी रहा चो आवक्ते उत शूत हैं के आट लागन गोड़ा वरस्वा लागया छे आवर शेके वे कोई ठंडी हवा कोई ठंडी एक खबर न थी मड़ी शू कारण छे के कुद्रत नाट प्रकॉप जोवा मड़ी रहा है जी उत्सवाई नॉर्मली हेट वेव्ज दारेक सिजन मा आवता हो जान दारेक वर्सों मा आवता हो पहला तो आपने यू अजिम्शन निकाई दी ये क कमप्लिटली रॉंग फरन्तु हीट वेव नी जी सिव्यरिटी ये लाके तिवरत आच है ये वदी छे जह जमके छिल्ला अमदावद नी बात करों तो वीस वरस माज तापमाण नो पारो त्रों बार 15 डिग्री उपर नोधाई लो जाए 2010 दस माँ वेजार शूड माँ औने टेंपरेचार ये लिए अर्था श्रीकली टेंपरेचर नोधायो तो आवक्ते पन क्रिस्ताली सुपर टेंपरेचर अमदावद माँ नोधायल छे तो उस सब्सक्राइब है कि हीट वेवस तो आवताज हो है परन्तु तम एक ग्लोबल वार्मिंग के क्लाइमेट जैंज ने तो इस समग्ग्रव वल्लन एफेक करतु है आपने घणिवाल सामतरत आवेचे के आर्टिक प्रदेशावी धुरुविय प्रदेशों मां बड़ अपनो अगडवू है अवे आर्टिक विस्तार गरम वजारे थातो है उन्यूजूली तो आना कराने यह थाए कि वींड यह था प्रदेशावी अपने आपनाने वजारे विजे का यह था प्रदेशावी तो अपने तो हमने इस तरह से सुना कि ग्लोबल अफेक्टिस बहुत असमें असर कर रहे है लेकिन प्रदीमाजी मैं आप से जानना चाहूंगा क्या कुछ शहर ऐसे भी है जो इसका अच्छी तरह किसे कर रहे है क्या कहीं तो हमें तार्तम्य कहीं पर तालमेल देखने को मिल रहा है कि समस्या भी है समाधान भी है जरूरते पूरी भी हो रही है और आगे भी बढ़ रहा है वो शहर या देश ऐसा कोई उदाहरण हमें बताईए पर तो हमें तो हमें कहें क्या स्फी है उदाहर आप कारण है कि CO2 रख रहा है, into the atmosphere release हो रहा है, because of road surfaces, which are you know black, they can be painted white or some other color, जिस से ओर रहा है, then you can have you know, buildings में roof painting या फिर बिल्दिं का roof material needs to be looked at, to European countries as well as the South Asian countries, वहाँ पे बहुत ट्राइ कर रहा है लोग, more than anybody else, वहाँ पे आपको उधारन मिल रहा है, because Europe has faced heat waves, और usually आपको वहाँ पे पंखे भी नहीं दिखेंगे लोगों के गरों में तो पर कापे बड़ी ही, वहाँ पे आई थी और पर प्रेशान होए रहे लेते, लेकिन यह मैं आप से जाना चाहूं कि यह जो देश है, वहाँ पर कम आबादी है, जो पॉपुलेशन, भारत जैसा ऐसा देश जहां सब्सक्राइब तो आपको क्या लगता है कि क्या अतनी सारी बस्ति के साथ यह जो समाधान या जो रास्ते विश्व के और देश निकाल रहे है किया हमारी यहां पे संभव है या नहीं है टूब कि यहां पने जो बात कि हो बिलकुल उचत है क्योंकि हम हम इक नो कि हम लोग economic plan की जगे हमको कुछ climate actions और resilience plan को अनिवादिय करना पड़े का बनाने के लिए और उसके साथ में जिसे काफी example से जहां पर आप minimum green coverage शहरों में अगर रखें और for example कि आपने अगर सिंगापूर का सुना अगोत इस इस शिटी इन garden अगर objective city in a garden अखते हैं तो आपका द्रिष्टी कोड पूरा बदे जाता है जिसमें vertical gardens आगे green coverage बढ़ेगा तो micro climate low होगा और micro climate में temperatures low होंगे तो आपका evaporation कम होगा आपका evaporation कम होने से vegetation का growth भी होगा तो हमारा द्रिष्टी कोड जो है उसमें थोड़ा चेंज की जब्रत है और कुछ minimum standards की जब्रत है रादे दन कंजम्शन economy we have to focus slightly focus on climate change based economy also क्योंकि climate में अगर हम लोग आज investment करेंगे तो आज से 10-15 साल बाद हमको को उसके results दिखेंगे और वह इतने positive results होंगे के जिसमें हम लोग definitely जितना expenditure आज करेंगे और उससे 10 गुन हमको फायदा मिलेगा और कुछ-कुछ थोड़ी छोटी छोटी बाते में है जिसे building जो building बनाते है built environment के उसको shape, size, locations किस तरह से करना उसको sensitization की ज़र है क्योंकि आज सब लोग, every person in this society works for contributes for the construction and bringing up the built environment So built environment, community, individual, schools, academicians, अगर मोहिम की तरह से mission की तरह से गलेते हैं I am 100% confident that we can make a change बहुत सारे हुदार हम देखते हैं कि इसे buildings बनती है, जिसे बहुत को वर्टिकल करके एकली में है पूरा का पूरा एक तम green building हैं, Singapore की भी बात करें, वहां पर भी बहुत सारे buildings हम देखते हैं और उसके अलावा भी हम लोग, ground coverage कम करके, vertical buildings करें अब यह जमाना नहीं रहा, 15-20 साल पहले के हमार पस technology की कमी थी, तो बड़ी buildings नहीं बना सकते थे या architects, professionals नहीं थे, आज अमदाबाद में, we have buildings, which are in gift city में, 125-meter के टावर बन रहा है, जहां पे only 25% of the ground coverage is there and remaining 60-65% is kept for green, तो दृष्टी कोर्ण थोड़ा बदलेंगे, तो definitely इसके अंदर हम दो कुछ हैचिव कर सकते हैं और अब technology की कमी नहीं है, professionals की कमी नहीं है एक जमाना था, हमार पस technology की भी कमी थी, professionals की भी कमी थी, हम लोग एक रोटी कपड़ा मकान के दौर में से गुजरे हैं, अब हम लोग market, I mean world leaders बनने जा रहे हैं, तो हमारा सारा experience हमारे पास है, और उसकी धूरी जो रहती है, हमारा मॉंसुन रहता है, उसका हमारा ये रहता है, अंकित भाई आपने पूछवा मांगिश के मॉंसुन अंगे चौमासा अंगे जहरात सत्तावार रिते थाई गई छे, तो शू कहें चे वावन विभाग, शू छे वर्साद नी आगाही, चौमासा नी आगाही ने के उचे तमर मॉंसुन, मॉंसुन आपने भारतिया मॉंसुन नी बात करूँ तो गहनों कॉम्लिकेटिर वस्तों चाह, और भारतिया मॉंसुने घणा परिबड़ों पर डिपाइंड करतू है, जहांगे क्लाइमेट ड्राइवर्स चाह, पचे एनु मॉंसून पोर्टानू नीच्टरल व अथा इंट्रसेजनल वेरिबिलिटी होई चाह, तो आवक्ते क्लाइमेट पेरामेटर्स नी बात करूँ तो बद्धू लगवग नॉनमल चाह, जहांगे पची आयोडी पने इफेक्ट करतू होई चाह, तो आवक्ते जह लोंग रेंज पुरकास्ट मॉडल्स चाह, और मॉ पोट्तानी जे में कर्यों प्रमने, इंट्रसेजनल वेरिबिलिबिटी आगना दिवसों माँ कीवी रहे चे, एना पर पन डिपेंड करतू होई चे, अत्यारे चौमासा नी बात करूँ तो, के चौमासु केरण मा पन आवक्ते पांच दिवस अले के सत्यावी सारिक आसपा एनो बात करते हैं, यह अत्यारे शुझानी आपिछानी नी बात करते हैं में यह चौकतास रहे चाओ आडु जाल हाओ, यहां पुछवाओ अंगादी हो गणाल भी समुद्र नी खाड़ी बनने माँ अ प्रा आवर्ट्छे एक्री अचित्छन थे पांचा अीज गावावा साइक्लोन पोश्ट मॉंसून सिजन और प्री मॉंसून सिजन बनने मारच आता हो इचे अब हजू तो अपना एटाइम चेह जू तो चौमासु बैस से पहला भी कदाज चर्कुलेस्न बनी सके चेह साइक्लोन सिजन लगबग मारा क्यालती बदू नॉर्मल चेह अब हाँ अरभ सागर माँ पन हवा साइक्लोन नी फ्रिक्वांसी चेह एक बंगा नी खाडी जेक्लीज थाई गई चेह लें 50-50% साइक्लोन बने चेह पहला ए रिशियो त्रोंड जैम एक न हो तो त्रोंड अरभ सागर माँ पन पन पच्छाष्ट्रका जारे बंगा नी खाडी मां पच्छाष्ट्रका साइक्लोन बनी रहाए चेह बंगाने क्या क्या पच्छी ये वाद करामागी सिजन ग्लोबल वर्मिंग ठाहि रही चेह लिए इस इस रिया बट धरेक इवाइन आपने आपने चेंज अत्वा ग्लोबल वर्मिंग साथे लिंक ना कर सकती है अब जो हम जिस तरह में हम जा रहे है तो पहला कदम क्या होना चेह जिस हम बात करें दर साल की 20 साल की 30 साल की बात करने कि मुझे कल से ही चालो करना है कल से मुझे शणुआट कर दी है तो एक विक्ति के तौर पे क्या होना चाहिए समाज के तौर पे क्या होना चाहिए वो बताईए क्या होना चाहिए वो बहुत एक इंकन्वीनियन टूथ है जैसे अल गॉर ने बोला है we have to reduce consumption याने consumption in the sense first step at least हम कर सकते हैं कि अगर week में 5 trips करनी है from home to somewhere instead of that reduce and you know उसको थोड़ा कम करिये तो automatically अगर fossil fuel based आपका वेहिकल होगा तो उसमें reduction आएगा you know try to share your vehicle with others pooling what you call car pooling या वेहिकल pooling इस तरह से छोटे छोटे हम कदम लेंगे तो उसे या फरक पड़ेगा at least onlookers we have got into a consumption mode and show off type of mode के you know which car and तीन साल बाद चेंज करना है दूसरी गाडी and things like that you know we have got clothes है या that Gandhian philosophy actually is very true like you know there is enough for everybody's need but not greed तो हमको consumption पे पहले तो at least सब कर सकते है they can make some kind of contribution अगर एक extra trip करनी भी है तो it doesn't matter cycle पे जाये या कुछ walking करें I know it is not very conducive हमारे पास cycling infrastructure जैसा होना चाहिए है वैसा है नहीं and but you know यही सब पहले हम इस चीज से शुरू कर सकते हैं शर्मा जी मैं आप से पूछना चाहूंगा अगर मैं को एक प्रोजेक एक अंदाबाद शेहर की मबाद तो अगर आप बताओ कि इस कुछ आपको सुधार करने हैं या कुछ नया करना है कम करना है जारा करना है तो अभी आपके अंदाबाद क्या कर सकता है अभी दाबाद में बहुत कुछ कर सकते हैं इसा नहीं है लेकिन हम हमारा जो है एक व्यक्ति काकि एक stage वह है, दूसरा हम सीधे पहुंशते हैं, हम सरकार के पास, कि सरकार कुछ करें, तो उसके बीच में community होती है, community को कुछ करना ची, क्यों कि हम हमारे घर का consumption कर सकते हैं, उसके बाद में society का है, तो देहिए बीज़न देखें, तो पले आज आज अगर हम देखें, तो सपोस् तो हूँ इस गूइंग टूइल गूट इस नाट वी करना एक सारा एक सिस्टम में इंट्रियूस करना पड़े गा कि एक कबरिटी पार्डिसिपेशन जो बरसों पहले था हम लोग बीच में कुछ भूल गए जब जैसे अर्बनाइजेशन होता है उस तरह से हम लोग भूलते सेकंड इस बीहेवरियल चेंज इस वेरी मच इंपॉर्टन यहेवरियल चेंज के अंदर और थार्ड पॉइंट इस के डिजाइन के लिए हम लोग जो डिजाइन से अगर सफों देखते हैं डिजाइन में विल्डिंग की डिजाइन है बिल्ट स्पेस अल्मोस मेरी समय से कर सब्सक्राइब करते हैं ग्लोबल इफेक्ट को बिल्ट बिल्ट एंवां तो उसको अंगर हम डिजाइन में अगर चेंज करें तो भी फरक पड़ेगा तो भी फरक पड़ेगा तो बिल स्टार्ट फों दी कॉलेजेज इस इंस्टिशनल टीचिंग में भी हम लोग को चेंज सब्सक्राइब करें तो एमदाबाद के रफेरेंस में तो एक दिन का ये मसला नहीं है ज्यू हो तो टारगेट और लॉंटरम अल्मोस 20 25 यह का हम लोग एक प्रोजेक्ट लेके चलें इसका एक सस्टेंड करें और उसका कोई और इसका कोई और सेटप बिलकुल हो कि वो उस सब्सक्राइब करने के बाद में तो उसके आजुबाजू या थोड़े जो दूसरे वाटर बोडीज है उनको चेंज करना है तो ऐसी जो डेट स्पेसिस है कही जगे डेट स्पेसिस विरती है रिवर्फंट डवलेपेंट करने के बाद में भी कुद ब्रिंग इन वाइबर खरीर। Het दो सब्सक्राइब करने वालाएं।bre都 की मदों करने कमें चкиना प् compression करोंभ दों माहनु cranा हम अंधिरी बाद में ने दश्रुडीम के रावच में हम जो सब्सक्राइब करने कदमण या है तो आप दर्शकोने हवामान विशे अपडेट आपता रहो शो हवामान विश्टेशन थी मौसम जगत थी जोड़ता रहो शो यह बदल आपना बड़को खुब आपाल मानोश तर्शक मीत्र हो तो आपना मुद्द आपड़ी वात नोँ खास एपीसोड चर्चा मन्थन आपड़े करिऊ ख्लाइमेट मन्थन नहीं अगर आपड़े करिऊ झेव रितना आपना शहरों भविशे मां किया तैयार्श है के विरतना आपड़ी पेढ़ी तैयार्श है और वात आज ने अपिसोड मा अमें देश भक्त कवी मुकुंद दासने शद्दान जली आपिये छे अधार में 1934 ना रोज तेमनों अउसान थेऊ तेमना लखानों द्वारा दास ए ग्रामीन बंगाड मां स्वदेशी चल्वणना प्रसार मां फालवापियो मुकुंद दासनों जन्मा 22 पेबरुवारी अडारसोनी ट्योटेर ना रोज मुन्शी गंज जिल्ला मां थेऊ तो जे हवे बंगलादेश मां छे जारे तेओ सात वर्षना हता तेरे तेमनों परिवार बरी साल गयो जा तेओ कायमी धोरने स्थाई थे दास तेमना पीता पासे थी वैश्नाव स्तोत्रों सामढ़ीने मोटा थे अने पोते स्तोत्र लखवा अने गावानू शरू करियो बंगाली शिक्षण वीद अने देश भक्त अश्वीनी कुमार दतने कारणे तेओ रास्टवादी चलवड मां जुड़ाया दासे साधु रासनन्द ठाकूर पासे थी वैश्नाव धर्वनी दिक्षाली धियाती अश्वीनी कुमार दासे 1905 मां बंगालना विभाजननों विरोध करवा माटे बरीसल टाउन हौल मां प्रेरक भाषन आपियोतु दत इच्चता हता के नेताओ न संदेशाओ नाठको द्वारा गामडाव मां पहुँचडवा मावे मुकुन दास अश्वीनी कुमार दास ना भाषन थी खुबज प्रभावित थया था तेमने महान देशबक्त नी इच्चा पूरी करवानों इरादो राखियोतो त्रण महिना मा तेमने मात्रु पूजा नाठक नी रचना करी अनाठक नी मुख्य थीम देशबक्ती अने स्वतंद्रता चडवल हती मंगाडना गामडाव मा नाठको मंचाववा माटे दासे स्वदेशी थीएटर ग्रुपनी रचना करी उगणीसोने चोमा मुकुंद दासे बरसाल मा अने पची नावखोली अने त्रिपूरा मा विविद स्थडोए तेमना नाठकोनु मंचान करी तेना बेवर्ष सुधी सफड ओपरेशन दर्म्यान मात्रु पुजाय बंगाडना लोकोना रदैमा देशबक्तिनी भावना जगाडी प्रेसे आनाठकने वधु प्रसिद्यापी बंदे मात्रम, युगांतर, संध्या, नवशक्ति, प्रबासी अने आधुनिक रिविवे नाठकना लोकप्रिय बनाववमा महत्मनी भूमी का भजवेती पुर्व बंगाड अने आसामनी नवी रचायली सरकारे आ नाठक पर हिंसा बढ़काववानों आरोप मुखी ने तेना पर कड़क नियंत्रनों ला दियाता ओगनी सुने आठ मा जयरे दास बागे हाट खाते नाठक मंचाववानों प्रयास करी रहाता त्यारे पुलीस है तेने अटकावे होतो मुकुन्दास नी राजद्रोना आरोप मा धर पकड करवा मा आवी हती औने त्रन वर्ष नी जेल थाई हती मुकुन्दास अहसकार आंदोलन मा जोडाया जारे आंदोलन पाचु खेंचवा मा आवी हती आरे मुकुन्दा दास कोलकत्ता मा स्थाई थाया सरकारे मात्रू सत्ता पर प्रतिबंद मुख्योतो ते थी दासे प्रतिबंद थी बचवा सामाजिक नाठकों लखवानों 1932 सरकारे तेमना तमाम नाटकों पर प्रतिबंद मुख्यों तो, प्रतिबंद पची 10 मत्र गावा पूर्तोज सिमित थी गयो, तेने पोतानी नाटक मंदली साथे मात्र म्यूजिक शो करवानू शरू करियो आज है अपने शहीद गौर्मीन खानने पन याद करी रहा चिये, तेमने 1817 मा भारतना प्रतम स्वतंत्र संग्राम मा भागली दोतो, उमला दर्मियान खानने कंपणी नी सेना द्वारा पकड़ी लेवा मा आवे होतो, खानने 1817 मा आजीवन हकाल पट्टी औने सखत क्यादनी सजाफट करवा मा आवे होती, एपरिलो 1818 मा तेमने बॉंबे थी अंदमान टापू ओपर देश निकाल करवा मा आवे होता, जेल मा थी भागी जवना प्रायासो मा तेमने अंग्रे जोय पकड़ी लिदा आने, अधार में 1818 रोज फांसी आपी होती, शहीद गौर्मीन खा मा आवे होती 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 है तबीबोंने कहीदों माथू ना मारे, दरत साथे सीधो परी चाहीछे मारे, आवो शुन्य पालनपूरी तो कही गया, पड़ जयरे दरत साथे माथू मारवानी वात आवेने, तबीबोंने कोई पहुची ना वड़े, तो आजे आपड़े एक एवा तबीब साथे, एवा सब्सक्राइब करें तो जिनकी काफे सब्सक्राइब हिलारों मां आज आपने मडिशू डॉक्टर एम प्रभाकर ने प्रभाकर साहिब आपने पूछवा मागेश खास करी ने आप पूझ सामानिया बैक्राउन मा थी आओ छो मैसाना ने गाम मा थी आप आओ छो तो के वहतु आपनो बालप्राण अनने तन्याथी माणिने के विर इतना तमने एक डॉक्टर बनवानू एक विचार तमारा मनमा आपने जणा हो कि आमारू जे गाम छे मैसाना जिल्लामा अडियाजार नी वस्तिवाड़ू एकदम नानू गाम अने एमा कोई भी मोटी फेसिलिटी के जिल्ला लेवल के तालू कलेवले होए यह भी कोई जातनी फेसिलिटी नाथी अमे टूटल साथ बाई बेन अरवर एटले अच्छ बाई अने सौथी नानी बेन अने फादर मद एकदम सामान्य जे आपने गाम मा काम करता था एवु जीवन जीवता था एटले एपन एक मुश्केली हाती आर्थिक मुश्केली खुबज कवाए अमार कोई जमीन के यह उपण कोई नातू अन्ने आटला बदाने भणावानू अन्ने इना सेटल करवानू खुबज मुश सात्मा सुधिव मारा गाम मा बणयों अन्ने अमरा फैमिली नो पच्छी यह लोग जारे कमाता था एटले मारा कहीं तक्लिप हो छी पड़ी पच्छी अमरी स्कूलिंग यह मारू के वाई हायर लेवल नू ए मारा बाजुना गाम मा चाली ने त्रण किलोमेटर अमे बणव पाले चाहिए मिली ऑांद हाय तो पहल ही तो पहले थी जे एक डोकटार है अपने डॉक्टर क बंनौ पहले थी सातमा ये पछिए Mmm 레u अपने Science ओलेदृ मुझिए आपने Science कोई स्वाइन्स केसे पछी एड़ी कल एजुक शन्रीचेशन ठत्ध। तो स्कूल कारना कोई तमने प्रसंगों याद होई कि विस्तिति मंझे बीजा बाड़को होई तमें पोताने पर स्थिति पड़ कंपेर करता आशो एनी एनी एक तमने के रहे कि विजा पासे अपनी पासे न थी ओछब करें तमें अनुभवी आम क्यों के गामणा मा तमें जो विजा बदा थोड़ा सुख्यू है आपने साथे स्कूल माजी तो तमने कंपेरिजन करवानू मन थाए कि तमने अभाव माजी वक मारी युडे कपड़ा पने जुआ मडे अपन हुँ बनवा मा उंस्यारतों मारा भईयो पने एरी ते जुआ रहता है लोगों पन सारी पोस्ट उपर पच्छी हता पने बदू आज एजुकेशन ना लिदे आपने यहां पोंच्या ए बदू याद करवानू पच्छी हत्यारे मने यहूद ना थू मेडिकल कॉलेज को भी विद्यारती में साइंस मा भणता हुए मेडिकल कॉलेज आपके कॉलेज मा भणया ने पहलों दिवस अपनों मेडिकल कॉलेज के बहुत हुआ हुआ मारू मेडिकल एजुकेशन आम MBBS ABJ Medical के गुजरात मा ने अखा भारत मां वल्ड बेस्ट मेडिकल कॉलेज के वाए मा थी में MBBS करिऊ और ने 1935 में MBBS मेडिमिशन मा लिदलू ये पछी अमारे अत्यारनी नीट ने वी एग्जाम नती पन जे मेरिट आवे ये उनिवर्सिटे ने प्रमाने आगड़नों अभ्यास करतो तो ये मा मारा मेरिट परमाने मने MBBS नामने MS मा ये पन जुए ली लोकों के विरत एहरान थाई शेना जुआनों के करे लू एक दे अतु के आपने सेवाज कर भी है एटले हूं सरकारी नोकरी मा जुडाये लो सरुवात मा एपी मा हूं जामनागर MP शाह मा जुडाये ना पाचर थी बीजे मेडी कलम हमारी ट्रांसपर थी और आपन पोस्टो थे ली उएक सक्सेस्पूल सुपरिंटे तरीके रिटार्ट थे वे उनू मने गवरव छे कांके उसत्तर वरस के कदा जिन्गी मा अख्या भारत माने वल्ड मा क्या आट्टू मोटू कोई गिनीज रेकोर्ड केवा यहू सत्तर वरस जुदा जुदा पिरिय तो आप जमीन नो फरस चे त्यारे मने हूं मारे पत गवरो लेवा जेई वात छे के जे कॉर्पोरेट लोको दावो करे शे ये बद्दा कॉर्पोरेट ना जे डेवलप्मेंट अने साधनों अमारी जूडे शे मकान थी माड़ी ने एना रोड अने रोड पानी लाइट से ने लगबग आजवाजुना राजयों मा खास करी ने मध्यप्रदेस राष्थान अन अने एच बदा राजयों मा आवड छे आपनी बदी नामना आशे कि तमने जानी नवाई लाग से कि मध्यप्रदेस मा एक मन्सोर नामनू ओ शेर चे अने आ जोड ना दर द्दियों सिविल मा आवाम माटे एक स्पेशल बस आवे दरोद सवरे बस आवे औने बसनु पाटियू डेस्टिनेशन प्रमाणे नी यह माम तो हूजु यह मनसूरतु अमदावद पन आ बसनु पाटिया मा मनसूरतु सिविल अस्पिटल एतल उद लखेडू एटले आपनी एटली ना तो बहुत सरस्त में बात करी हुआ पर तम्हाला कॉलेज कर दी वात कर जे टो विध्यार्थी तरिके वीजिट मेडिकल यात करो तो एक के वादी ऊसा हता आ आप आप तो कि अपने एंच्छिप कर रियो थो नहीं है आगल यह स्गूल माधी मेडिकल मा आवे टप बहु पड़ेने लोको डिपरेस्ट ही जाए कांगा अगा त्यनू भनवानु के वुँछें बदा लोको गुजराती मेडियम मा इंग्लीश मेडियम मा आवे एकतो है अमारू भनवानु जे छे अ सब्दों बद्दा लेटिन सब्दो लोको ने खबर ना पड़े, लेटीन सब्दो ना ख़र पड़े, लोको डिपरेशन मा आवे, गणी बदी वकत वाराम वार ना पास थाए, सुसाइडल टेंडनसी थाए, गणा बदा सुसाइड पन थाया, आपने बदाने खबर चे, आउ मने कोई पन जातनू फिलिंग नतू दुखां का हूं मारी मैनत रेगूलर करता हूं, यह टोपिक पती यह एने रेगूलर वांची है, तो एना कंपे रिजन मा बिजाना कंपे रिजन मा मने कोई भणवा मा तकलिप पड़ती नो थी यहने, उन थ्रू आउट पास थाईगे लो, MIMBBS पन थूआउट पास है लो मारी कार किरदी यह रिते बहुच एजुकेशनल सारी रही हैं. अच्छा, और्थोपेडिक सरजन तमें थाय ना तो आप बाद तो आप ब्रांच तमें पसंद करे ली के ए ब्रांच तमने अकसमाते तमने बड़े ली? मने ए वखत यह हूँ थायू के गायनेक मा करिया है, पच्छी मने और्थोपडिक भी जो आप्शन मलतो तो एटले में और्थोपडिक में सिलेक करियू, एटले बाई सिलेक्शन तो ना क्या वाई पन तमें जो हो के अत्यारे जे सुपर स्पेशालिटी बदी चाहला है, हाट, ट्लास, पास्टो, गेस्ट्रो आप अब यह सुपर स्पेशालिटी एक्विवेलेंट चेने तमें बजार भाव तमें कॉर्पड में जो सो, तो आज सर्जरी नो ओवर्वल बजार भाव भी जाबदा करता घणा उंचो शे, एटले मने खुबज आत्मसंतोस छे के मैं गायनेक ना लिदू, और्थोपडिक मली दू एना लिदे हुँ जे गरीब दर्दियों नी पॉब्लिक नी सेवा सारीरते करी सकते हुआ जी चौकस, तमें जरे पहली बार सर्जरी करी है शेक, सर्जन तरीके, एक डॉक्टर में होई कि सर्जरी होई तेमना हाथ एकनम स्थीर होई, आँखों स्थीर होई, पहली सर्जरी यह सेम बस्तु डिसेक्षन नुज वस्तु छे, पन ए जीवता मानास उपर करवानू ने पहलू डेट बोडी उपर करवानू, एटले जीवता मानास परिथी ए सारो था एनी एक्टिविटी पाची है वे, थेटर माथी पाचो उभो थेने चालतो आवे, औने कोई जातनी एने तकली पतवातो डिसेबिलीटी ना था आवी जातना कामो करवानू और एमारे सरुआत्म तो नाना उपरेशन आपे पन आथमा फ्रेक्चर थेलुए और एने खोली ने प्लेट अथवा तो सडियो नाखी ने जारे करिये और एनु रिजल्ट में जारा आउटकम आवे जारे तमने जे मेंटल प्लेजर मले जे आनन छे तम्हें वर्णा भी ना सको आवी जातनी सर्जरिया में सरुआत्म करे लिए एक सर्जन परसे के भी कुछ अड़ता हुई जी वी कई स्कील छे अथमा एवा किवा गूण छे के सर्जन ने एक सारो सर्जन बनावे सरकार मां आएक फाइद हो शे के एने प्रोपर इंडिकेशन हुए एस सर्जरी थी यहने लाब थसे तो अज एने एलो को आपरेशन करे अने सरकार मां महा आएक्सफ։ट मनए कोई जातनो सर्जरी दर नत लागतो कमहें ते माने हात खुल वानु होए क्रोण रज्जु खोल वा नी हुए अन्ने जे मोटी धमनी केवाई, इन्फिय विना केवाई, एमा सर्जरी करता करता अमरी जे मसीन कोट्रियाड डिसेक्षन करवानी अड़ी गई, तो लगभग चार सेंटेमेटर नू बाकोरू पड़ी गई, और अवे आ जो तमने आवड़तू ना होई रिपेर करता, तो मान आजनी तारीक माँ पन ए ब्यान सरस्रित्य जिवे शे लगभग दसेक परस्ताया अटले, खुब जगत्यानी कड़ा शेके, कॉम्प्लिकेशन तो बदात थी सके, छता पने तमने टेकल करता आवड़ू जुए, रबर्चे, कुईक वार एओ उप्रेश्य थेटेर मान ताम आए केस करता करता तमने ओपरेशन करता करता तमने ओठेए के आवज रस्तों नथी सुचतो, आवज तो बस गया, यह वो किया तमने आवड फिलिंग आई होए? मने मारी लाइफ माओ कोई पन जातनो अनुबाव थयो नथी कॉम्प्लिकेशन तो डगला बन था है, चता पन आमारी दोरीनस में ना कयू, दोरीनस गपलो मानस नो पोतानो यह बुलिज जया बदू, उसान बन, चता अए अमे रेपएर करी सकेला, अने मानस बची सकेलो, यह बिज रीते हाट खोली, अने स्पाइन माँ पाछड जाओ, रवर एक खूब जगत्यानों अने केरफूल सर्जरी बदानी, जे इवन स्पाइन सर्जरों होई, यह पन आवी रीते करी नथ सकता, चता, अमे खूब ज सारी रीते आवा बदा ऑपरेशनों करिये शे, और हमने कोई जातनी मने मारी लाइफ मा मैं आऊ एम के तकलिफ पड़ी हो है, यह उनु भविव नहीं, सर्जरी ना दिव से तो सर्जरी वक्ते तमें कोई विशेश तैयारी करता हो, तो अमारू ध्यान तूटे नहीं, करके अपने पर मानस सी आपने भूख लागती हो, आपन नाखवानी जरू पर से, इंट्रा ओपरेटिव तमें जे सर्जरी करो, यह मा सू सू कॉम्प्लिकेशन थे ही सके, यह पेलेक थी तमें प्रेडिक्शन करो, तो यह मी तमें तैयारी करी सको, एटले मारी लाइफ मा मने आप अब अधित तैयारी हो साथ है, जामें ऑपरेश परेशन बत्य थी छोड़ी दो, अथ्वा तो कोई बिजान बुलावानी जरू पड़ी होई सेनियर सर्जर्न, यह मारी लाइफ मानत बनी, पड़ा मूड तमारों के रोज तो मूड सर्खोना होए, पर समझो के तमारों कोई खराब मूड चे, तमारा मां के अंगत जीवन म सब्सक्राइब के अधियर स्ट्रेस मत ही अपने पसार थी रहाया चे, यह प्रकार नो कोरों ना पछी जे कार चाली रहे हो चे, मिला के तमारा अनुबहु ए दर्सों को नीवरी ने उप्योगी थे शक्षे के अधियर स्ट्रेशन के जावाब आपेलो के वड़ा बदान इमारा माते जारा आउसे ताहरे पेशंट तरीके द्यातासे वड़ा अधियर स्ट्रेट्मेंन नी रहे हो और सामान दरदीन जे ट्रीटमेंट कर शुए यह तैमना आमाते करी तो मने आभी कोई गभर आमन नह तुम्हें मेडिकल सॉपरिण निश्चेंटिनिक टरिकिया लाम्बो समे रहा है है साथे तमें अपड शला होता साथे तमें तमेह तमेह ओठी ओप्रेश्चमी तो मंने नियमीद करता तौ ज़िए और फ्रेम ने अगत्या अकतो दू तॉन मारी लाइफन में टाइम में पत्ते हैं पच्छी जुऊं लगबग बार एक वागया ऑप्रेशन मा थी फिरी था हूं सिलेक्टिव सर्जरी कर दो तो स्पाइन सर्जन तरीक है तो एक बादा आमरा असिस्टन्ट ऑप्रेशन कर रहे है यह था है पच्छी मारू जे मेनेजमेंट नी फाइल हो शे वहीवट नी छे यह बदू लगबग बैक कलाक मा पती जतू तो और यह पच्छी मारी गुजरात सरकार मां छेला तरनेक वर्समा जे मेडिकल एजुकेशन मा जे हाइस पोस्त के वाए एडिसन डायक्टर मेडिकल एजुकेशन के अख्छा गुजरात नू मेडिकल एजुकेशन, नर्सिंग एजुकेशन, फीजियो तरापी एजुकेशन यह बदानू कंट्रोल, हमना पैसा अपा, बदी कॉलेजों चला आवी रिक्रूटमेंड अबदाना करवा एज बधू उमू जोतो तो, चता पन मारे कोईपन जातनी आने सरकार मा तो तमने खबर जे के त्या गांधिनगर कोईपन पोस्त उपर बेस हो, एकले तरत मंत्री बुला हो है के सेकर्टरी बुला हो है के फाइनस वाड़ा बुला आपना पड़ा है एज घरे तमारे इटलोग समया पोड़े अग मारा ये बाड़ों को अतयरत हो में आपन छे एमने भुनावन जवाबदारी मारा वाइप पोते जवाब करता ता है घरे पन आपने कनू बदू जवाबदारी हो है चता आप परफेक्ट टाइम अट्री मोटी 130 फरस्करता पर जूनी एक कॉलेज नास प्रिकेंडेंट तमे हो अखी अस्पिटल तमारी पास है होई दर्दी हो ना प्रस्टों है जे आवे मनला के चे आज समाधनों दुखी मान दुखी विक्तित तमारी पास हाऊ तो होई दिपोता ना दूख विक्त करत अट्री मारी तमें बदाग मने जुए हो असे कहुं के विते मेनेजमेंट करतो तो सवारे अर्ताल पड़ी होई अनने साजे एनू निवोड़ आवे गयो है तो मारे सरकार जोड़े डायलोग करवाना था है कि एमनी जोड़े थी पर्मीशन लेवानी था है तो यहूं रहत अब दा है रहान ना था है एरी तो पोता नू मेनेजमेंट कर ए अननन अर्तालोग सैटल करतो तो गम इभी गंबिर अर्ताल हो जया रहा अमेरिका जोटो तो तैक खास अर्ताल पड़ी पजी वधा लोकोमने याद करेगा अब साहभ क्या रहा हो से कह रहा हो से जवो हूं वड़कोई तो युडर करतीन हरागुट। तो लोकों भीवे, हमारी होभी जवाइन बेशी जा, आप बदू ना धूजे, आपने अपने समझी सक्किये, तो आमा कोई पर जातनी अर्ताल, सेटल करो, आमा तक्लिफ पड़ेन यहू मारू मानूँ हो चुछुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुु ज़्यनामर 30-40 चका, लोकों अखीक, बहुत सुभाडी में यह सुधी आवती होए। तो एवा किसमा घणा बद आक्षे पोपन हमेशा तंत्रों पर लागया करें, वेक्तिगत पन लागये, तंत्रों पर लागये। तो आवा किस्सा मां तमें किवे रितना मैनेज करता पर स्टाफ ने मोटिवेट हो, पर स्टाफ ने मोटिवेटेग राखू के एक वाट बोई थी मांडी ने चेक उपर सीनेय डॉक्टर सुधी ए मोटिवेटेग रहे के ना भी हमारी संस्ता जे अना मैं करीशू, तो आ कि विरी इतना शक्क्य बनागये। पर स्टाफ ने मोटिवेटेग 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 बनागये। स्टाफ ने मोटिवेटेग बनागये। आपकर स्टाफ ने मोटिवेटेग बनागये। पर नो मोटिवेटेग बनागये। अने बदाज दर्दियोंने खुबद सारस्थाई गेला है अमें उम्हाम कच धर्तिकम केला जोएल हुजनी पॉन धर्तिकम बजिए वखत लगबग तेहां गेलो तेहां जुदा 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 कैम करेला पाचरती पन अमारा जे आ बदा बदा पेशंट हो थे हैं अपन जुदा आपन जानी ने नवाई लाग से पन जे चार बेव पिराफलेजी कती ही लोको प्रेग्नन थी और ने आच्या बाड़ा को पैदा करें यह बेवे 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 बाड़ा को पैदा करें एटले अपने एक आत्मसंतोस मड़े है अखा वल्डमा कदाच जे एक जातनी स्कीम छे के आग आ बदाने जे कंपेंसेशन नी स्कीम छे एवी क्या ही न थी पन कच्छमा स्पेश्यल हुए नो मेंबर सेकरेटरी है तो अने हमारा सेकरेटरी ने कंवींज कर आये लो आजी वन जे पेराप्लेजाना दर्दी हो शे पहला एक पेंशन ना लिदे पाचा रियूनियन थे हुए और सारे रिते जे भी सके है तम्हें जे एक अधग प्रकारी सर्जरी ने शरुवाद करी ओर्थोस्पाइन सर्जरी सामने रिते स्पाइन एमा हाडका तो होए बन साथे चिता तंत्रा भागो पन जोड़ा एला होए इल्ले नीरोलोजिस्ट नों पर एक विश्य होए तो तम्हें जे सर्जरी शरु करी जे ओर्थोबाटिक वाड़ा जे हाथ पकना हाडका ने शकता साथे संबंधित होए परतना करोड र स्पाइन एक वाड़ा कोईने तमारा सायब हो पन स्पाइन करता था पन जे हूं अथ्यारे करूश हो हर ना जे रिजल्ट मड़ा शेवा नो ता मरता एले एम थायू के आमा आपने कहीं करूश हो यह ने प्रेंड मा स्विजर लेंड मा पन ट्रेंग लाई आई हो जेर्मनी यह बदी टेक्नोलोजी जोई अने मने हम थायू के आ बदू तो सामान ने ओर्थोपडिक सर्जेन करी सकसे अत्यारे बेहजार थी वधारे गुजरात में ओर्थोपडिक सर्जेन चे अपन स्पाइन सर्जेरों लगबग पचास टकात जेतला अने घणा बदा मारा आतने चे स्पाइन सर्जेरी यह एक तो अन्रेडिट के बल छेके ना रिजल्ट के वा अपसे ओपरेट करया पशी बहुत डिफिकल्ट छे तम्हें पला खुंद वाला बदा दर्दियों जोई आसे तो एने पन सिधा करी अने एडो को सुसाइटियमा सारीत एस्टाबलीश थाई सके घणा बदा मनकानों टेबी शे मनकानों कैंसर थाई आ बदा जे रोगों शे मनकाना एस्पाइन सर्जेरी करवा में एक अने रोवानन दावे अने मैं स्पेशल ट्रेनिंग लेदेली एटले गुजरात मा आपने भारत मा जोई है तो गुजरात भुन बदू एडवांस छे और्थोपडिक मा और स्पाइन मा पन अने ए रिते अमें स्पाइन सर्जेरी करे लिए अने आज नी तारिक मा उंकाऊ तो अत्यारे स्पाइन मा कदाच अमरे सिविल ऑस्पिरल छे ए नम्मर वन आखा देश मा आसे आपने वर्चे लगबग प्रणे कजार जिटला स्पाइ हतो के शु मानस्तनी सहंत करवाने एक शमता ओची थे गए लिए क्या अमा आपने हारी गया क्या पाचा पड़ेया क्या जीत मेड़ी रहा आजे तबार शु आखलांच प्रोटोकॉल सेट करवो लोकों ने अंदर के विते मुकलवा मेन पावर ने अरेंजमेंट जे क्या आपने डिप्लोईमेंट अने अरेंजमेंट के विते करवी सिस्टर हो थी माड़ी ने साप सफाई वाड़ा डेड़ बोल्न डिस्पोजल खूब जमोतो प्रस्ण अतो ए माना सो बद्धानों कोंफिडेंस बदा मनों उड़कता दा के सिविल साहिप सरस्चराव से लमने सरकारे स्पेशल बुलायो लो अने सुपरी ने उपर मुके लो मारे कोईपन जातनी अन्ने आपने खबर छे के एवो खते कीडनी, कैंसर, काडियोलोजी अने बदी जो होस् अने जे एत्यारे अपने एवो खते 4,000 लगबग दर्दियो अजे आधनी तारिक मा जे नवा बिल्लिंगो थाया, किडनी नू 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 बवव थायू, कैंसर नू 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 थायू, ने बार सो बेटनू नू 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 थायू, का जे स्पेशल कोरोना नी महां सौथी मोटा मोटी हाती, एक्षो नू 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 अ घपली अंनू नू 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 यह ताया, नू नू दर्दियो Updh. जतो लंग उपरा जेते कर आपने यह बेठा हो एन खबरना पड़ ओक्सिजन लेवल फटा-फट डाउन था हमाड़े एटले जे बेड अने अक्सिजन लेवल नी जे तकलिफ हो हती आपने होस्पिटल मा मलवानी खुब अज तकलिक आख़ा बारत मा आती छेता पन गुजरा और परवानों शोकतो और फरवानों शोकतो और भी जो एक फिलांत्रोपिक अक्टिविटी तमने का हो के मारा गाम मा एक अन्जियो चलाई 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 जो एक सवार राजकरानमा जमान इच्छा खरी मने आपने ख़बर छे के मने टिकेट नी ओफर 2007 तेशली आज प्रोफेशन चे और तमे जे लोकों ने मदद करो शो एक जुदिज जातनो अने रो आनन चे पिला मा पिला मा भी चक्कस तमे पोस्ट हो आई तो तमे पना आखा गुजरातनू काम करी सको चाता अत्यारे मने फिलिंग थाई शे का त्यारे जे हूं काम करू बराबर कर पर बविश्मा कहीं थासे जोई शुप पर त्या डॉक्टर तरीके हूं अनन ले रहे हुशे चलो सवाल ए पूचिश के घणा बदा युआ डॉक्टरों आपने सामधी रहा है शे घणा बदा युआ नो जे फुतनिकार के दी का तो जहर सेवानाक चेत्रे बनावा मांगत होई एमने आप शुकेशो खासकरी ने जे युआ होँए मेडिकला नी पर सामान ने युआ होँए का भई कोई पर जातनी जे चैलेंजिस लाइफ मा आवे अना बदा लोको गवरे जयता है ना नी चैलेंज आवे अचेता है पन लोको आप गात करी बैसे गाम छोडी बैसे अने भागी जाए पर जे पन चैलेंजिस आवे था में एने बैसी ने अनलिसिस करो ने एने फेस करो तो तो में लाइफ मा आगडवत सो अने गमेतिया तमरो जे टार्गेट से एचिवेंट नो ए तमें तेया चोकस पने पोँची सको जी तो खुबत सुरा संदर संवात थे अपने घणो संदेश मड़े छे जीवन जीवानो जीवन तरफ आगडवदवानो अने एज अपने जिनगी काफे समवाद नो हिल्ला रों मा आज समवाद आपना रदे सुधी पोँचे अपना मन सुधी पोँचे खाड काना पानी सुधी पोँचे एज अभ्यरत न साथे अहीं विर्मोचू फरीर मरिशू आपता सब्ता एक दवा आती थी साथे त्यासे दें रजाप शो आप जो मित्रो नवो दिवस एक श्रीष्ट कार्य करवा श्रीष्ट बनवा अनि श्रीष्ट मेडववानी एक उत्तम तक छे समय वाद अने तक आत्रणे नो योगियो उप्योक करिये तो सफड़ता आपना हात माज छे मित्रो आवाज सफ़ताना शिखरो सरकरनार लोकोनी वातो औने पोज़ेटिव स्टोरी नो खजानो एटले आमारो कारेक्रम गुड न्यूस गुजरात नमस्कार दर्शक मित्रों हुचु हैमान गीनी आने स्वागत छे आपनू आजना आमारा कारेक्रम गुड न्यूस गुजरात मा तो चालो शरू करी आजनो कारेक्रम गुड न्यूस गुजरात गुजरात नी एठ्यासिक राजधानी रही चुकेल नगरी एटले पाटन त्यारे सिद्राज जैसीनी नगरी आजे पोराणिक स्थापत्य बाद पोतानी नवी ओडख उभी करी छे अने ते छे प्रादेशिक विग्णान प्रधोगिक कैंद्र रुप्या 85 करोड थी पड़ वधुना खर्चे गुजरात काउंसिल ओफ साइनस अन्ट टेकनोलोजी गुज कोस्ट विग्णान अने प्रधोगिकी विभाग गुजरात सरकार द्वारा तैयार थायल आव विग्णान केंद्र पाटन ने नवी ओडख बन छे साइनस अन्ट टेकनोलोजी ना जे नाना मोटा कंसेप्ट छे आ रमत गमत तरीके सिखी सके आमां इंट्रेस्ट रहे आने भविस्त मा पन मेक्समम इनोविशन मा गुजरात तरफ थी आने आपरा देश भारत तरफ थी कंटिबुशन थाये वर्ल्ड लेबल उपर आ एवी आपड़ी अपडिक्चा छे आ रिजियोनल साइन्स सेंटर मां पांच गैलरी नोव समाविश करवा माविश छे आ पांच गैलरीयों मां सरपर्थम छे डाइनासोर गैलरी चेमां इंडोर अने आउट्डोर छे यह मां त्रीस जेवा एगजिबीट छे जे मां मैक्सिमाम एगजिबीट एवी छे जे लाइव एनिमेट्रोनिक्स टेकनोलोजी उपर आधारी छे जे डाइनासोर हलन चलन पन करी सके बूम पारी सके यह वां विजिटर्स ना एवी अन्भूती थासे कि यह एक लाइव जुरासिक एज मां प्रिवेस करी गया छे पची हुमन साइन्स अटले मानो विज्ञान गेल दी छे जे मां कोशिका थी बांडी जे भून ना विकास छे एना पची संपून मानो जाती ना पत्ती थी उतक्रांती सुधी मा अने शरीर मा ओता प्रजनन तंत्र छे स्वसन तंत्र छे पाचन तंत्र छे बधा तंत्रों ना सु वेवस्तित इंटरेक्टिव अग्जिबट द्वारा परदर्शन करवा मां आवाँ छे जे स्कूल ना वाल को विजिट कर से एना खास विज्ञान कई रिते समझी से काये प्रयोगा अत्मक धंगती एमा एना फायदों था से त्रीजी गेल्डी छे नोबल प्राइज केमिस्ट्री गेल्डी अर्थात रशाएन सास्त्र मां दुन्या नी सवती मोटी जे प्राइज छे आ नोबल प्राइज छे लगबग अन्दाजित 9 करोर रुप्या जेवी रकम इनाम मां मड़े छे इवी प्राइज छे तो आँ उगनिस्थव एक थी मांडी अत्यार सुधी मां जेटला रसायन्स सास्त्र ना छेत्रमा नुबेल पारितोसिक प्राप्त वैज्यानिको छे एना विशेमा तमाम माहिती स साथे इंट्रेक्टिव एक जिवीट जेना थी आपरा आउत्ती काल ना जे नुबेल प्राइज विन्रो छे एना एक प्रोत्साहन मले आने आ दिशामा संसोधन ना प्रोत्साहन मले ए बाबत माह एक विज्यानी अनोखु नजरानू तरीके छे आपरा नुबेल प्राइज की मिष्टिग ए लिग अज आखे गुजरात नुब एक नानक डुगां साथ बार नुब उतारों मेलव हो होई फूट पोटर पर थी कुरुशी संब्धित सबसीड़ी ले वी हो नोड़ी नूबी नोखरी माटे अर्जी कर वी होई मोबाइल रीचार्च करावु होई इने जन्म मरण नो दाखलो कड़ावु होई अप्रमान पत्र लेवु होई विजडी के गैस नो बिल भर वु होई E-gram केंद्र पर थी E-gram विश्व ग्राम प्रोजेक्ट हेठर एशिया ना सौथी मोटा V-set Network द्वारा 14,000 थी बदू E-gram केंद्रों पर थी आवी अने Government to Citizen अने Business to Consumer इटले के G2C अने B2C सेवाओ चप्टी वगारता ओनलाइन मली जाए छे E-gram नो मेन हेतू गाम लोकों ने तालू का लेवल है के जिल्ला लेवल है यमनो समय अने यमना पैसानों ख़स बच्ची सेकाई ए माटे एनो मेन हेतू के ग्राम बन्चायत मों दरेक वस्ती, दरेक सर्वीशोंनों काम थाई जे गाम ए गाम इग्राम थी थाई राया छे अनेक काम ग्राम इन जीवन मां खुलया छे Digital Yugna IAM नमस्कार दुर्दर्शन समाचार साथे इवनिंग न्यूज मां हुरिया उपाध्याई समाचानी शर्वात करे शुम्ख्य समाचार थी प्रदान मंत्री नरिंद्र मोधिये वरुद्रा स्वामिनाराइन मंदिर ध्वारा आयोजेत युवाश्र विर्मा करियों सम्भोधन युवानोंने उच्छा माँ उच्छा पंचोतेर कल्लाग देश स्वाना कारियों मां पाडवा करियों साथे स्टार्टपना क्षित्र मां जंपलाबा करिया पि प्रधान मंत्रिये वलुद्रा साथे रदैनों संबंध होवानों लेक करता कहिए। अर्वल्ली जिल्लाना विकास कार्योने समेक्षा करवा मुख्यमंत्रिये जिल्ला अधी कार्यों साथे करी बैठख पानि विजडि काईदो व्यवस्तापन्ना प्रश्नोंनों नीडाकरं किन हरपती लववा कर्यों आदेश साथे जन्बागी दारी वधार्वा अफ्रेरक का सिक्षर मंत्री जीतो भाई वागानी नू करायू सन्मान सिक्षर मंत्री ये कहियों नॉन टीजिंग स्टाफ नी भरती अने साथमा पकार पंच न हपतानी चुकाउणी नी कामगीरी बनावाश्य चड़ती राज्जिन अबे लागती वदू सिक्षकोने मर्श्रलाग। 25 मी मेना रोज प्रधान मंत्री मोधी क्वाड शेखर सम्मेलन मा भागले वाजश्य जापान अमेरिकी राज्टुपती जो बाइडन साथे पन कर्षे दरी पक्षिय बैठत विदेश मंत्रा लेए प्रेस कॉन्फिरेंस मा आपी माहिंती कि न्यान व्यापी मस्जिद बाबले सुनावनी आउतिका सुधी रखाई मुलत भी सुप्रेम कोटे हिंदू पक्षकारों नुनिले राख्यो मानिय साथे वारंसे कोट में पन आजे सुनावनी ना प्रिया करी सुचना ग्लोबल मार्केट नी नबडाईना पगले भारतिय शेर बजर मा भारे कडा को आज ये बीए सीनो सैंसेक्स 1460 ना भारे दडाका साथे 52,702 पर थवबन तो निफ्टी 403 संखना कटाडा साथे 15,809 पर थवबन आईटी मैटल फाइनन्स सहेत रियल एस्टिट ना स्टॉक् मानवी ने मानवी ना नजीक लाबबान उदेश्य साथे जुनागर्मा शरू कराय अनोखी यूमन लाइबरेरी गुजराती सवप्रतम लाइबरेरी जहां थशे व्यक्ती नो व्यक्ती साथे ज्नान्म संवाल पोतान सुखदुखनी लागनी एग्वीजा साथे शायर करी यक्ती थाई शक्षे स्पैस्मों मंदेना संयुक्तोब क्रमी सब्त दिना अत्म ग्णान यग्ननों आयुजन करवा माव्योश आ ग्णान यग्नना त्रीजा दिवसे युवाशे बिर योजाई हती जिमा प्रधान मंत्री नरिंद्र मोधी ए वीडियो कॉन्फरेंस द्वारा युवाउने संबोध्या हता आ युवाशे बिर्मा भाजपना प्रधेश रद्यक्ष सियार पाठिल अने गुजरात राजिना श्रहरे विकास मंत्री विनोध भाई मोरडिया तथा वडोध्रन मेयर केरु भाई रोकडिया वगिर महानु भावो उपस्तित रह्या हता मेरे युवाश साथी जबी शिवीर से जाएंगे तो वो अपने भीतर एक नई उर्जा महसूस करेंगे एक नई स्पस्थता और नवचेतना का संचार अनुभाव करेंगे प्रधान मंत्रिये पोताना संबुधन मा कहिऊं आ युवाश शिवीर युवाणूने एक नवी दिश्रा आप्षे कोई पन समाजनु निर्माण समाजनी युवापेडीना चारित्र निर्माण की थाई छे अनि तेना थी समाज विकास पामे छे संस्कृतिनु सर्जन मा आप्रकाना शिविर्थी नव तेज आवेच हमारी संस्कृति का सूजन उसकी अगर कोई पांट्शाला है उसका अगर कोई मूल बीज है तो वो हमारे संस्कार होते हैं और इसलिए ये संस्कार अभ्युदय शिविर हमारे युवाओं के अभ्युदय के प्रयास के साथ हमारे समाज के अभ्युदय का भी एक स्वाभाविक पवित्र अभ्यान है प्रधान मंत्रिये वडुदरा शहनों लेक करता कहिऊं वडुदरा इस संसकारूनी नगरी शे अने यहां संसकारूना उत्सा उठाई शे पावागर अने स्टेच्यो ओफ यूनिटी वडुदराना नवाविस्तार तरीके उबरी रहिया शे वडुदरामा निर्मान पामिल या मेट्रो ट्रेंड ना कोज समग्र देश नी शोभा वधारी रहिया शे पावागर होए कि अमारू स्टेच्यो ओफ यूनिटी होए आप बदीज बाबत हो आप बडुदरानी संसकार नगरी नो एक नभीन विस्तार समझ लो आजे बडुदरानी ख्याती जूओ तुना नी ताका छे आने आप भारत नी ताका छे हाल समग्र देश पंचोतिर मी आज़ादी ना अम्रुद महत समनी उच्रवनी करी रहियू शे त्यारे प्रधान मंत्रिये यूवानोंने ओच्छा मा ओच्छा पंचोतिर कल्ला कूपोशन अभ्यान औने स्वच्छता अउश्रदी कैंद्रो थी दवानी खरीदी करी गरीबोने मदद करवा माटे पन यूवानोंने आक्रह कर्यो हतो पंचोतिर कल्लाक मात्रु भुमिनी सेवा माटे कोई ने कोई काम चाहे स्वच्छतानूं काम लेए चाहे कूपोशन मा थी बालकोंने मुक्त करवानूं काम लेए चाहे प्लास्टिक ना कच्रा थी लोको प्लास्टिक नव आपरे सिंगल लुट प्लास्टिक मादे मुक्ती मेले वे एनू अभियान चलाईए कोई ने कोई यूँ काम आपने करिये अने आ वर्समा पंचोतेर कल्लाक एन आमाटे आपी शेक्ये वधुमा प्रधान मंत्रिये खेती नो उल्ले करता यूँवानूने प्राक्रुतिक खेती अपनावा कही होतो साथेज आजादीना अम्रुत परवनी मेते आगामी एक वर्ष तरम्यान मातरे डिजिटल नाणा किया व्यफार करवानू अनि ओच्छा माँ ओच्छा पंचो तेर कल्ला मातरु भुमीनी सेवा करवानों संकल्प करवाजना व्योहतो कि एक भर्ष आपड़े रोकर थी कोई वहिवारत नहीं करिये खरीगी पर नहीं करिये वेचाण पय नहीं करिये डिजिटल करीशओ प्रदान मंत्रिये भारत ने विश्वनी आश्रागणा विह दीूरो रिपोर्ट दूर्दर्शन समाचार अमदाप। प्रदान मंत्री नरिंद्र मोधी वर्चियोल लाइव उपस्थेत रहिया हता। आगा मी एक वर्च दरम्यान डिजिटल नाना की अव्यभार करवा, ओच्छा मा ओच्छा पंचोतिर कल्लाग मात्रो भूमीनी सेवा करवानों संकल्प करवा जना विवतू। प्रदान मंत्री नरिंद्र मोधी साहबे यवारोन स्विर मा वर्चियोल एमने घनी वदि यवारों साथे वात करी छे, यवारों परसे यह अपक्छा पंचे, बोड़ा साथे यह वर्चो नातो रहो छे, ते समय ना आमने साथे काम करा ओड़ा, अमने एक लोकों ने पने याद करया और युवानों प्राक्रोटिक खेती तरह बोड़ा माटे पड़े मन अंदरोत करयो आजा दीना अमनों प्रतिसाद मर्तो अधो एक वरस्त मा लगभा पंच्योटर कर लाग युवानों कोई ने कोई सचता अभियान जिवा कोई राश्न माटेना कामों हाथ पर ले पर हमने विन्ननती करीचे युवानों जिवारी ते प्रतिसाद मर्तो अधो एनने पर दिचोकर्ष पंड हम कही सका है के खुब सारों प्रतिसाद मर्त से युवानों ये माज जोडा से खुब मोटी संक्यामा भक्तों अने माहनों भावा पन उपस्ति दरिया और आपणा देशना वड़ा परदान मानिये श्री नरिंद्रबाई मोधी जी पन वर्चुल उपस्ति दरिया अने तमाम युवानों ने सारोय वो संदेश आपो राष्टर भक्ती साथे प्रभु भक्ती अने राष्टर भक्ती बनेनों समनवे करेने चालिये तो आपने आ लोकमा खुब सारी रिते सुखी तहिये आने खास करीने तमाम युवानोंने खुब बदी आपड़ा देशने उन्नती माटेनी मार्ग दर्शनों माटेनी टीप्स नरेंद्रबै मोधी आपी राज्जेना सिक्षन मंत्री जीतु वागाणिये सिक्षन संगना होद्दे डारूने संबोधित कर्या हता गुजरात राज्जे सेक्षन एक संकलन समीती ए सिक्षन जगतना आट प्रश्णोंना सुखेत उल्ल लावा बदल सिक्षन मंत्री नुँ संद्मान कर्यों हतु आ प्रसंगे सिक्षन मंत्री जनाव्य हतु कि राज्जेना लाखो सिक्षकोई अमारू परिवार छे तैमना प्रश्णोंनों उख्य के लावो एज अमारा सरकार नी प्रात्मिक्ता चे सिक्षकोंने नियमनुसार मडवा पात्र तमाम लाब आपवा ए अमारी जवाबदारी चे अन्दाजे बैलाक जीतला लोको पर हकाराच्मक असर थेंचे पुपेंदर भायना नेतों तमाँ पूरा केड़ा छे ग्रांटिन एड मा विद्यार्थिवन भणावाई श्यालू नती मना खबर शेने एने तमें प्याल पाड़ीने समाध्नी यहस्तामा मुखोचो इटले विशेश भिनांद ना पूछू ग्रांटिन एड होई सरकारी होई अब दीज तमारू कमिटमेंट यह राज्यना सिक्ष्ण जगर में मना आनंचे के प्राइमरी माध्यमिक उच्चतर माध्यमिक अने प्रोफेसर आ त्रणईना लगभग स्वया स्वटका प्रस्णों यह पूरा क्या नान का का मने के स्वा करोण नोब ज्या अलसे तोनस उन्यार सेड़ी करोण नोब ज्या अध्या हवेरो का इस उ एक नानकडा विराम माटे अरे जागरूती, तुके माजे आतली बदी खुश्त देखाई थे? आजे हूं अधार वर्ष्णी थाई, और अधार वर्ष्णी था थाज मैं मारु ना मद्दार यादीमे नौंधाव्य दितो चा। अवे लोगिने हूँ पर मद्दान करी शकेश। आपने तमारी आच मान्सिक्ताने तों बढ़लवानी छे। मत आपवो, ये आपनों हग अने फरज बनने छे हा मम्मी, जागरुती नी वाद साची छे मारे पन घर नी जवाबदारी साथे भारत देश ना एक जागरुत नागरीक तरेके नी फरज बजाववे छे तो बोल जागरुती, क्या रे जवुचे मत दार यादी मा नाम नउधाववा माटे? मत दार यादी मा नाम नंउधावा माटे तारे जवानी जरूरत नाथी? आप वोटर हेल्प लाइन एब छे आप दोरा तुँ नाम नंधावी शेके छे नाम सुद्रावी शक्ये चे तेमाच अन्य कामों पन करी शक्ये चे हवे हुपन गवरवपूर्णे मतदार बनी भारत देश नी लोक तांत्रिक प्रक्रियान बाद बनेश्ट जयाये तो पोतानू नाम मतदार यादी मां नौंधावे दितू चे हवे तमें पर वोटर हेल्प लाइन डाउनलोड करो अत्वा www.nvsp.in पोर्टल पर तमारा नाम नी नौंधनी करावी विश्वनी सौथी मोटी लोक्षाही ने सूद्रट करवामा सभागी बनिये विरामबाद आपनू स्वागर्ची समाचारमा आगळवदेशों अर्वल्ली जिल्लाना विकास कार्योंनी समिक्षा करवा मुख्यमंत्रिये बायड मां जिल्ला अधिकार्यों साथे बैठक करी हदी विजडी पानी पूर्वठा अने काईदो व्यविस्थापन ना प्रश्णोंनू जडप्ती निराकरनला वा आदेश कर्यो हथो साथे विकास कार्यों मा जनभागी दारी वदे थिवा प्रेरक कार्यों विधारवा अधिकार्योंने सूचन कर्यो हथो उप्रान मुख्यमंत्रिये बायर्स दित जै अम्बे मंद बुद्धी महिला समात सिवा ट्रस्ट नी आजिमुला कातली दी हती जै तेमरे संस्थानी मनुदिव्यांग महिला आओ साथे पित्रू वाचसल्य बाव थी वाच्चित करी हती अने संस्थामा महिलाओने अपाती सुविधाओ अंगी माहिती मेड़ भी हती सुरेंद्र नगर जिल्दाना दांगंद्रा खाते रुप्या 1.20 करोड थी वदूना खडचे नवी PGVCL विभाकिया कचेरीनू लुकारपन करवा माव्यू राज्जना नाणा मंत्री कनू देशलाई तेमस्केंद्रीय राज्जन मंत्री महेंद्र मुष्परानी उपस्तिती माँ आ कारिय क्रम्योज आयो हतू आ प्रसंगी पुर्वा मंत्री आयकी जाडे जाये जनाव्यू हतू के विजडी करंडी व्यवस्थाओना कारणे क्रुष्टी अने वेजक्षेत्रे सोवरास्ट्र वधू संब्रुद्त बन्यू छे आव वधू एक खास महत्वनी वात एशे के दरेक लोकोई पिजडी वी सीयल जे कामकीरी करी शेने बर्दावी यतले खास करीने पिजडी वी सीयल ना अधिकारी वो हने खामदारों ने खास अभिननदन आपूशू अने चोक्कस कात्री आपको चू के अवे पछी पन वीज कमकीरी आविज रह से अने खेडू तो ने जरूरी सिवाव आपवानू चालू राखी सू अने इसेंबर नान सुधी मां बद्धा वीज़ुदान आपवान अमारों लक्सांग से हमां हमें चोकस दिता अगड़ू सूरत नी नवे सिविल हॉस्पिटल ने NABH Accreditation Certificate मढ़ीूछ Кон्स्टिटीट बोर्ड ओफ क्वालिटी कांसल ओफ इंडिया द्वारा हॉस्पिटल नी अंदर अपाती सुवीधाने लईने आ सर्टिफिकेट अपात हुआई छू हॉस्पिटल ना इंचार सुप्रेटेंडन्ट गनेश गुवे करेजना आवियू के आज सर्टिफिकेट मढवाथी हॉस्पिटल ना स्टाफ नो आत्म विश्वास बच्च प्रोपर मैंनेजिमेंट अप्धेशंत है यौझराने इंफेक्षिन कंटोल समीती, बेर भीमेटिकलरेंट वेस्ट मैंनेजमेंट, फार्मेसियाएंजल अत्टेइक्सिक आवर मेडिकल स्टाफ, पेयरमेडिकल स्टाफ पार्मेडिकल स्टाफ। अधिक्रेग्र प्रदान मंत्री नरिंद्र मोधी तारिक 24 मेना रोज जापानना टोक्यों मां क्वाड नेताओनी त्रीजे शिकर्ट सम्मिलन मां भागलेश आ बैठक मां क्वाड नेताओने हिंद प्रशान गटना करं समसमय एक वैश्वेक मुद्दाओ पर विचारूना आधान प्रदाननों अवसर मर्श तेम विदेश मंत्रा लेना प्रवक्ता अरिंदम बाक्ची ये जनावी होतु। जो रेगुलर बात्चीत होती रहती है चाइनीज फॉरेंट मिनिस्टर भी आये थे उनसे ही बात हुई हमारी जो अपेक्षाएं हैं उनके पास रखी गई और आपको याद होगा कि हमारे विदेश मंत्री ने डिरेक्ली भी बताया कि कैसी बात दाब हुई और क्या निकालना पड़ेगा आपको बात्चीत से और जब तक वो स्तॉल नहीं हो बाकी चीज़ों पे आगे नहीं बढ़ सकते। ग्रान वापी मामलामा सुप्रेम कोड मा चाली रहेली सुनाओनीने आउतिकाले बपोरे त्रण वाग्या सुधी मुलत्वी राखवा मा आवीशे। सब्ताना चौथा दिवसे ग्लोबल मार्केट नी नबडाई ना पगने भारतिय श्यार बजार पन रेड जोन मा खुलियो हतो। सवार्थीश कड़ा का साथे खुलेल श्यार बजार दिवसना अंते पन भारे कड़ा का साथे बंद रहे हतो। आजे बीए सीनो सैंसेक्स 1460 अंक सा भारे गटाडा साथे 5702 पर बंद थोयो। तो आने सीनो निफ्टी 403 संकना गटाडा साथे 15809 पर बंद थो। रश्या युक्रेन वान नी स्तिती डॉलर सामे रुप्यों नपडो थावानी स्तिती अने मौंगभारी नी स्तिती ना पगले श्यार बजार पर नकारात्मक असर जोवा मड़ी हती। आईटी मेटल फाइनांस रियल एस्टेट सहितना तमाम स्टॉक्स कगड़या हता। जिमा योजनार किसान मोर्शाना जिल्ला कक्षाना विविद कार्यक्रमों अंगे चर्चा करवा मावी। तो आब बैठक मा जिल्ला किसान मोर्शाना हुद्वेदारों कारुबारी सब्य, जिल्ला किसान मोर्शाना कारुबारी सब्य, आईटी, सोशल मीडियाना कन्वीनर सहितना अग्रणियों उपस्तित रहिया हता। भारती जंता पाटी नो किसान मोर्शो, ये आखा गुजरात ने अंदर कारीक्रमों धकी संगठन धकी लीड लही रियो जित्यारे, जिल्लानी अंदर दरेक कारीक्रमों सारा था, ये माटे नू प्लानिंग अतु, साथे साथे अदेश ना ब्रधान मंत्री नरेंदर भाय मोधी होई, राज्जे ना मुख्य मंत्री पुपेंदर भाय पतेल होई, ये बनने शरकारोह ये, जे खेती लक्षी, खेडूत लक्षे ने, घृमेन लक्षे जे योजनाओ बनावीचे, आ योजनाओ नी वाधisse, ग दिगज नेतावय नरेश पटिल साथे मुलाकात करी हती आंगे कॉंग्रेस प्रमोग जगदेश ठाकोरी मीडिया ने जनावियो कि नरेश पटिल साथे मात्र शुबेच्छा मुलाकात हती नरेश बाई समग्र गुजरात मा अग्रगणिया सामाजी कागेवान छे एक प्रदेश ठीक ज्योगपति पण छे लेश प्रदेश ने विश्वना प्रवाहो नी सांप्रस्थिती थी वाकेव फ्यक्तित्व पण छे सव लोको ज्यारे राजकोट मा प्रदेश कॉंग्रेस संगठन नी समिक्षा बेठ़क छे त्यारे समाजना मोभी ने मलवाये वाता अत्यान ना मॉबाइल यूग मां मानस नो मानस साथे नो संपर्ग तुट्तो जाई शें क्यारे संपर्ग जाणवी राखवा गुजरात मां प्रथम वार जुनागन्नी कलेक्टर ओफिस खाते यूमन लाइब्रेरी शरू करवा मावी शें व्यक्ती स्ट्रेस माथी फ्री थाई अनि एक व्यक्ती विजा व्यक्ती साथे पोथाना सुख दुख शेक करी शके ते माटे आ यूमन लाइब्रेरी शरू करवा मावी शें यूमन लाइब्रेरी पपोरी एक थी त्रणवाग्या सुदे कुली रहशा लाइब्रेरी ना उद्गाटन प्रसंगी जिल्ला कलेक्टर रचीत राजे जनाव व्योहतों क्या कॉंसेप्ट थी लोको नूर्शिवन स्ट्रेस्ट मूग अन्ने लोको एक वीजाने समझता थाई तिना भाग रुपे आ लाइब्रेरी शरू करवा माँ विशर्ण यह बेसिकली एक कंजेप्ट है कंट्री डेनमार्क से लाया गया है यह कंसेप्ट यह है कि आज के दिनों में हम लोग लाइब्रेरी में जाते हैं तो हमें किताबें मिलती हैं पड़ यह खास लाइब्रेरी है यह लाइब्रेरी में हमें इ Afghanistan मिलेंगे और हम यहाँ बैट कर, हम इंसान एक दूसरे से बाते करेंगे, अपने thoughts, अपने stories, अपने narratives शेयर करेंगे, ताकि हम एक दूसरे को time दे सके, और हम एक दूसरे की दुख और सुख दोनों को समझ सके, क्या है कि किताबों में रहने से क्या होता है, किताबे और आज की जो hectic schedule life ह खराब है, उन चीजों को counter करने के लिए ये लाया गया है. मन्जिल से कहे दो, पहुच रहे हैं, थोड़ा सबर कर ले, चल पड़े हैं. नमशकार दर्शको, मैं निशिद जोशी, जिन्दिगी गहफे समवादनों हिलारों कारेक्रम में आपका हर्दिक स्वागत करता हूँ. दर्शको, आज हमारे साथ जो मैमान उपस्तित है, इन्होंने ये पंक्तिया सही अर्थ में चरितार्थ की और आने वाले समय में ये इसको और सार्थक करने जा रही है. दर्शको, ये एक ऐसी ट्राइटलेट है, ट्राइटलेट माने स्विमिंग, रणिंग और साइक्लिंग का कॉम्बिनेशन, ये एक ऐसी कठीन स्पोर्ट है, जिन्ने बहुत तम लोग अपनाते हैं. आज मेरे साथ उपस्सित है साउथ एस्टेशन चेंपियन और नेशनल चेंपियन प्रग्या मोहन. हम उनसे सीधा बात करेंगे, उनसे जानेंगे कि उनकी सफलता है क्या है, उनकी विफलता है क्या है, कौन-कौन से हर्डल्स उनकी लाइफ में आए, उनके पूरे जीवन कि अभी तक का जो उनका सफर रहा है, जीवन का, उसके बार में बात करेंगे, सिर्फ इतना ही नहीं, वो एक चार्टर एकाउंटन्ट है, और उसके अलावा एक बहुत अच्छी मोटिविशनल स्पी करेंगे, तो आए सीधा समवात करते हैं प्रग्या मोहन से, प्रग्या में काफी एक्टिव रही होगी, तभी आप इतने लेवल पर आई है, आपका बच्पन कैसा था? तो बहुत ही एक कॉलनी थी, जिसमें मतलब सब कुछ कर सकते थे, मेरे दोस्त भी वहाँ रहते थे, मैं वही पर स्कूल जाती थी, वहाँ पर स्पोर्टिंग फैसिलिटीज थी, तो मेरा बच्पन मैं कहूंगी कि बहुत ही अच्छा गुजरा है, जिसमें मुझे बहुत सा करने का मौका मिला, और मेरा स्कूल चंदरबाला मोधी अकाडमी था, मेरा पहला स्कूल, वहाँ पर मुझे इतने सारे टीचर्स ने मोटिवेट किया, बहुत सारी अक्टिविटीज होती थी, मैंने सारे स्पोर्ट्स वहाँ पर चालो किया थे, तो ऐसा कह सकते है कि आउथ इस्या चेंपियन हो और नेशनल चेंपियन भी हो, 2019 में, दर्शको मैं एक बात बता हूँगा, आपको जानके भी आनन्द होगा, कि 2019 में जो वल्ड कप हुआ था, ट्राइखलोन वल्ड कप जो स्पेन में हुआ था, उसमें प्रग्णिया जी एक ऐसी ही इंडियन है जिसने भारत देश को रिप्रेजेंट किया था, तो ये हम सब के लिए गर्व की बात है, प्रग्ण जी जैसे कि आपने स्कूलिंग की बात की, एक व्यक्ती आपके जीवन में आए, गितानजली चौधरी, तो वो गितानजली चौधरी जी का रोल क्या था आपके जीवन मे वो बताईए, गितानजली माम मेरे पहले स्विमिंग टीचर थे, जो मेरे स्कूल में, I think 2002 में मेरे उनसे मुलकात हुई और उनने मेरा पहला स्विमिंग लेसन लिया, वो मेरे जिंदगी में बहुती महत्वपून व्यक्ती हैं, क्योंकि उनका एक बहुती अनोखा स्टाइ स्विमिंग पूल में पानी देखके और इतना डेप्थ देखके डरते थे, तो वो हम लोगों को उनके पीट के ऊपर बैठाती थी और पूरा स्विमिंग पूल के चारो तरफ ले जाती थी, जिससे हमारा पानी का डर कम हो जाए, तो वो कहानी मतलब ऐसा लगता था जैसे वो क्रोकटाइल बन जाती थी और हम बंदर थे और उनके पीट में बैठके पूरा स्विमिंग करते थे, तो एक वो बहुत ही अच्छा तरीका था उनका और जैसे वो अप्रोच करती थी कि मतलब बच्चों को पानी से डर ना लगे, बच्चे स्विमिंग से प्यार करने ल और वो मेरी बहुत ही मतलब कि उन्होंने मेरा एक स्विमिंग जर्नी चालू किया है, तो फिर उसके बाद ये जर्नी के बारे में बताईए कि कैसे जर्नी आगे बढ़ी, तो जब मैं अंकलेश्वर में थी तब मैंने स्विमिंग फॉर्मली सीखी 2002 में और उसके बाद जोन स्विमिंग करंची 2002 में स्मूर्माय कॉटिशन कि जर्नी के र Alec Christian अीम्हिड कराने के बताना चाहूंगे कि मैंने पहले अपने स्विमाय करा सफेर्नी अधनी देश्वश्त इंप हो साइब तो गोनमगे देश्वर में संविमिंञ स्षान स्विमापान की में स्विम् topics थी मैं डी मोटिवेट नहीं होई कि मैं हार गई और फिर धीरे धीरे अंकलेश्वर के बाद हम लोग वलसार शिफ्ट होए थे मेरे पापा ने उनका जॉब चेंज किया था तो अतुल लिमिटेट करके कंपनी है और उसकी एक टाउंशिप है तो हम लोग वहां पर रहे रहे थे और वहां पर एक 50 मीटर का ओलंपिक डिस्टिंस पूल था जहां पर मैं ट्रेनिंग कर दे थी तो वहां पर गए तो उसके बाद स्टेट चांपियन्शिप में एक एक करके 2006 में मैं फाइनली स्टेट चांपियन बनी अपने इवेंट में जिसके साथ मैं नाशनल चांपियन्शिप के लिए सिलेक्ट हुई तो ऐसी मेरी जर्नी बहुत ग्राजवल रही है ऐसा नहीं हुआ कि पहले दिन स्विमिंग के और मैं तुरंद जीत गई मैं पहले लास्ट आई फिर थर्ड आई फिर सेकेंड आई फिर जाके फर्स आई जिसके वज़ेसे मैं नाशनल चांपियन्शिप में सेलेक्ट हुई तो ये इस जर्नी बहुत ही ग्राजवल रही और मैं नाशनल स्विमर फिर अपने पूरे हाई स्कूल योज मेरे बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया नैशनल स्विमर तो रही बहुत कम लोगों को पता है कि आप चैस भी बहुत अच्छा खेलना जानती है और अपने भाई से आप प्रिरित हो के अपने चैस खेलना शुरू किया था तो वह घटना बताई तो मेरा भाई बच्पन से ये चैस में बहुत ही जादा इंट्रेस्टेट था तो वह एक नाशनल चैस प्लेयर था और जब वह बहुत ही छोटा था इधिंक 9 या 10 साल का था तब उसने अंडर 17 स्टेट चैंप्टरिंशिप भी जीत ली थी तो जो बहुत ही बड़ी बात थी मुझे चैस में इतनी जादा रूची नहीं थी पर क्योंकि वह खेल रहा था और वह मेरा भाई था तो ऐसा होता है कि जो भाई कर रहा है मैं भी कर सकते हूँ तो उसके वजह से मैंने चैस जो कोचे जाते थे तो तो मैंने भी थोड़ा बाहुत सीखा और धीरे-धीरे क्योंकि वह चैस टूनामेंस में जाता था तो मैं भी उसके साथ जाती थी तो बहुत सारे टोर्नमेंस खेले हैं, in fact मेरा पहला जो मुझे कैश प्राइज मिला है वो स्विमिंग में या ट्रायातलॉन या रानिंग में नहीं मिला है, वो मेरा को चेस में मिला है and मैं स्टेट चैंपिन शिप में भी थर्ड आई हूँ चेस में तो उस तरह से इतनी जादा रूची ना होने के बावजूद क्यूंकि मेरा भाई खेल रहा था उसके वज़े से मैंने चेस खेलना चालू किया और अभी भी मैं कभी कबार खेल तो चेस की ही बात को आगे बढ़ाते है नॉर्मली आप क्या होता है कि बच्चे छोटे होते तो शरारती होते हैं आपने ऐसी कौन सी शरारत की थी बचपन में जो लोगों को आप बताना चाहती है तो अगर चेस की बात करें तो चेस टोनमेंट में क्योंकि मेरा भाई इतना अच्छा खेलता था तो अंकलेश्वर में जहां पर हम लोग रहते थे वहाँ पर काफी ऐसा उसका नाम था कि प्रतीक मोहन है तो वो बहुत अच्छा चेस प्लेयर है तो सपोज मेरा कोई मुलब की ओपनेंट होता था जो उसको जानता था कि प्रतीक मोहन अच्छा चेस प्लेयर है और एक बार ऐसा हुआ था कि टोनमेंट में मैं किसी के सामने खेल रहे थी और वो मुझसे जीत रहा था चेस बोड पे और उसका दोस्त था जो दूसरे के खिलाफ खेल रहा था तो उसने कि उसको बताया कि तुछ रहा था मेरे जो सामने था उसको बताया कि तू जानता हुआ कि किसकी बेहन है तो उसने पूछा की नहीं किसकी तो उस ने बोला कि प्रतीक मोहन की तो वो इतना डर गया बचारा कि उसने मही पर रजाइन कर दिया और फिर एक deti हुआ था, जब मैं बहुत ही छोटी थे, I think 6 या 7 साल की होंगी, तब एक टोनमेंट में, मैंने, चेस में क्या होता है कि हम लोग चेक देते हैं और फिर चेकमेट होता है, तो मैंने चेक दिया अपनी क्वीन के साथ सामने वालों को, और वो मेरा क्वीन काट रहा था, क्योंकि मेरा क्वीन सपोर्टेड नहीं था, तो मैंने उसको बोला कि जब चेक देते हैं, जो चेक दे रहा है पीस उसको नहीं काट सकते, जो एक गलत चीज थी, पर क्योंकि, रूल on the go चेंज कर दिया, मुझे सूट करने के लिए, तो ये सब शरारते तो कीवी है, बच्चे तो श सिखा की रूल्स क्या होते हैं, और फिर आप अपने आप काफी गंभीर हुई अपने स्पोर्स के प्रती, प्रग्नियाप दूसरा जो बात है कि जो ये ट्राइटलोन है, ये काफी यूनिक गेम है, तो उसके बारे में कुछ बदाए, पहले तो आप ये में प्रशन में हमारे दर्शकों के लिए होगा, ये बताइए. तो मैं बजपन से अबाव आवरेज स्टूटन्ट थी, स्टाडीज में, मतलब कभी टॉपर नहीं रही, पर अच्छे मार्क आ जाते थे, तो जब टेंथ के बाद स्ट्रीम्स करने का आया, तो मैंने कहा कि मेरा कोई ऐसा प् है, तो मैंने 11-12 में साइंस किया, जो मतलब ठीक ठाक किया मैंने, और जब 12 खतम होने माला था, तब मेरे पेता जी ने मुझे बताया कि चार्टर्ड अकाउंट एंसी कोर्स होता है, जो काफी, मतलब की काफी कट-इन होता है, बट उसका रिटर्न ओन इंवेस्मेंट काफी हाई है, मतलब की जब तुम पास हो जाओगे, उसके बाद पैसे अच्छे मिलेंगे, तो एक मिडल क्लास फैमिली से आने का, फिर तो वही होता है कि जितना कट-इन कोर्स हो, उतना बेटर है फ्यूचर के लिए, तो फिर मैंने सोचा क्यों नहीं, तो चार्टर्ड अकाउं और उसके साथ साथ ही ट्रायाथलॉन हुआ, मैं दो हजार बारा में अपने स्कूल से ग्राजवेट हुई, उसके बाद, दो हजार बारा में मैंने रानिंग चालू किया था, लॉग डिस्टन्स रानिंग, मतलब मैं हाफ नाराथॉन भागती थी, और जो क्लब मैंने और एक दिन साइक्लिंग करते थे, तो दीरे दीरे मेरा साइक्लिंग भी अच्छा होते गया, और फिर 2013 की बात है, 2013 जानवरी ये तब दोरान था जब जो प्राइम मिनिस्टर मोदी जी तब चीफ मिनिस्टर थे गुजरात के, और वो अपने तो काफी स्पोर्टिंग और क साइक्लिंग था, जुसमें मैंने पाट लिया, पचास किलोमेटर की रेस थी, और मैं उसमें जीत गई, और मुझे एक लाक रुपे मिला, तो वो एक बहुत ही बड़ा मुमेंट था, कि मैंने रेलाइस कि मैं स्विमिंग में हमेशा से अच्छी थी, मैं एक नाशनल स्वेम कर थी, और फिर मैंने रनिंग भी स्कूल में चालू कर दिया था, आठ-दस किलोमेटर की रेस भी में भागती थी आमदबाद में, तो मैं उसमें भी अच्छी थी, अब मुझे पता चला कि मैं साइक्लिंग में भी अच्छी थी, तो मैंने फिर 2013 में सोचा कि क्यों नहीं ट जो मतलब कि मैं सोच के नहीं गई थे कि मिना नशनल चंपिएन बनोंगी, मतलब हम जब जब शवागते थे श्टेच चांपिएन्शिप कर के, तो हम लोग नहीं सोचा था कि हम समझेगी इसा और अपकिशन होता है और नेक्स्ट येर शाय करेंगे, पर मैं नशनल सब्सक्राइब करें दो फिधित पहुतरूरां थे के रेएंसे संवी दोरान थो अब लोगे तो वहाज रोब अपने कोल दो फुरिस्ट sono एक अपना इसा ब्टींट मैं जोनटेंट कर दो हुआा अब सनना आप हुए कोर अब पुल स्च अबस फाइब तो इसके बारे में चाहिए चाहिए चाह तक मैंने देखा कि बहुत जादा लेंदी है उतना डिफिकल्ट नहीं है तो उस को ऐसा है कि आपको अपना टाइम देना पड़ता है वह आप यह नहीं सोच सकते कि एक या दो महिने में पढ़के पास हो जाए आपको वो 6-7 महिने dedicated study देना ही पड़ता है उस course को तो मुझे ऐसा लगा कि chartered accountancy and plus वो articleship जो हम लोग 3-3 साल की करते हैं उसमें इतना practical knowledge हम लोग gain कर लेते हैं जिसके वज़े से जो final examinations होता है उसमें काफी हमें ease होता है क्योंकि हम लोग ने practically वो सब काम किया होता है तो मुझे तो chartered accountancy course करने में बहुत मजाया था मुझे रोज office जाने में, लोगों से interact करने में और समझने में कि कैसे एक company पूरी चलती है उसमें मुझे बहुत ही साथ मजाया एक साल college भी करने कि college life कैसे होती है देखने के लिए मुझे बॉलेबॉड movies में दिखाते हैं कि college में आके सब dance करते हैं मज़े करते हैं तो मतलब वह किया की नहीं किया तो पूरा freshers party हुआ था सब कुछ हुआ था तो एक साल में मतलब HLIC में थी तो मतलब बहुत ही मजा आया और वहां के जो friends बने वह अभी तक मेरे friends हैं तो मतलब बहुत ही अच्छा environment था और क्यूंकि HLIC की थोड़े मतलब की वह स्टार्ट ही हुआ था तब college को तो बहुत ही नया management था वो की सीखने की कोशिश कर रहे थे तो बहुत ही अच्छा time था मेरा college बहुत बढ़िया आप तो पढ़ने में लिखने में भी इतने brilliant हो खेलने कुदने में भी इतने brilliant हो तो यह आप एक बहुत बड़ी inspiration हो आज की generation के लिए thank you so much अच्छा तो प्रग्या दूसरा जो प्रश्न है कि आपने बोला कि ट्राय करके देखते हैं लेकिन एक seriousness भी होता है particular कोई sports के प्रति तो वो गंभीरता कप से बनी आपकी कि मुझे इसमें ही जाना यह मुझे अपना passion बनाना है इसको तो जैसे मैं ने बताया कि 2013 में मैंने सुचा ट्राय करके देखते हैं फिर जब 2014 में मैं नाशनल चैंपियन बनी फिर सावतेशन में में सेकेंड आई थी फिर थोड़ा इंटरनाशनल एक्सपोजर हुआ वापिस नाशनल साय तो उस दोरान वो थोड़ा passion टाइप था मतलब वो था कि अभी देखते हैं क्या होता है फिर जब मैंने चार्टेट अकाउंटेंसी कोर्स 2017 में फिनिश किया तब तक मेरा स्पोर्ट उसके साथ ही चल रहा था उसके बाद जब 2017 में एक decision making आया कि जॉप करना है प्राक्टिस करना है या स्पोर्ट में थोड़ा time invest करना है तब थोड़ा seriousness आया था कि मतलब अब थोड़ा seriously इसको pursue करना है तब मैं international coaches के पास भी पहली बार गई थी Australia गई थी मैं पहली बार तीन महिने के लिए तो तब एक seriousness आया था कि मतलब अब बहार आए हैं अच्छे से train करना है दम-disciplined रहना है और फिर जब 2018 और 2017 में मैंने train किया बाहर और जब ऐसा था कि okay मतलब मैं इसमें world level तक जा सकती हूं और फिर ऐसा हुआ कि world level पर अच्छा क्यों नहीं कर सकती हूं तो तब से I think और seriousness बढ़ गई towards this sport and पूरा pandemic के वक्त मैं Australia में थी और मेरी training although की हम हमारी competitions नहीं हो रहे थे सारे जो competitions थे वो cancel हो गए थे या postponed हो गए थे कि यह मैं डी मोटिवेट ना हूं कि competitions नहीं है और अपने एक line में मतलब कि कभी ना कभी तो वापस आएंगे competitions तो उस motivation के साथ training चालो रखी चलो बच्छा है परिवार का support तो था आपके प्रती पीछे में थोड़ा school में लेके जाता हूं आपको एक ऐसा ऐसी घटना घटी आपको आई-पोड चाहिए था तो वह गटना क्या है फिर आपके parents ने आपको जो सीख दी तो और आपका फिर mind उस तरफ डाइवल्ट हुआ वह गटना क्या थी वह पताई लिए तो मैं 10 standard में थी और मुझे तब मतलब phone इतने common नहीं थे और यह 2009 की बात होगी तो मेरे पूल मेट्स थे मेरे classmates थे उनके पास iPod थे music सुनने के लिए तो मुझे भी हुआ कि सब के पास है तो मेरे पास भी होना चाहिए तो मैंने अपने घर पर आके बोला कि मुझे iPod चाहिए और जैसे ही मैंने बोला वैसे ही मेरे parents ने मुझे बोल दिया कि नहीं मिलेगा तो मै मतलब की वो revolt stage पे आ गई कि ऐसे कैसे मुझे कैसे नहीं मिलेगा और फिर मैं उनको बूलने लगी कि आप लोग बहुत ही कंजूस हो आप लोग मुझे प्यार नहीं करते हो आप मैं कुछ मांग रही हूं तो आप दोगे नहीं पूरा वो मेलोड्रामा सीन हुआ उसके बाद थोड़े बहुत substitute भी देख लिए वो MP3 प्लेयर्स आते थे वो सब जो थोड़े सस्ते थे तो वो सब आके बताया तो मतलब ऐसे 5-10,000 का था तब तो मुझे लगा कि 5-10,000 के लिए इतना क्यों चिक-चिक कर रहे हैं मेरे मापाप और फिर उन लोगों ने कहा कि एक और फिर लोगों ने मुझे का कि एक लिस्ट पनाओ कि तुम्हारे sports में जब मैं swimming कर रही थी तो कितना खर्चा होता है और जो तुम्हारा सबसे richest person होगा जो सारे gadgets होंगे जिसके पास तुम्हारे classmate होगा उसके पास कितने gadgets होंगे उसका एक list पनाओ तो जब वो लिस्ट बनाया तब मुझे समझाया कि मेरे मम्मी पापा जो मेरे उपर spend कर रहे थे मेरे sports में मेरा travel national championship के लिए सब मिला के बहुत ज़ादा था coaches और ये सब compared to अगर में पर सारे gadgets होते उसके comparison में तो तब मुझे समझाया कि sports और मेरे मम्मी पापा कंजूस नहीं है और मुझे बहुत ज़ादा प्यार करते हैं क्योंकि वो लोग मेरे लिए इतना spend कर रहे थे on the thing that I like मतलब मेरे passion के लिए तो I think तब से मेरा dedication towards sports की मतलब मै तब तक sports मतलब ठीके कर रहे हैं उसके साब से कर रही थी पर तब समझ आया कि sports बहुत ज़ादा important है और मेरे parents इतने supportive है जी जी तो बिल्कुल हर एक के parents supportive ही होते हैं और हमारे बले के लिए ही हमारे माबाब सोचते हैं ये जो sports की बात किया अपने प्रग्णिया 2017 में अपने chartered accountancy का course खतम किया और फिर आप full-fledged level पर इस पर आगे क्योंकि आपके मन में जो ध्विदा थी वो ध्विदा दूर हो गए कि अभी तो मुझे इसमें ही जाना है अभी फिर आपने इस passion को कैसे adopt किया वहां से सो 2017 में मैं ऑस्ट्रेलिया गई थी वो जो अनुबूती है पहली बार आउट ओफ इंडिया जाना वो कैसी अनुबूती थी मैं बहुत एक्साइटेट थी कि मतलब मैं पहली बार इतने लंबे समय के लिए बाहर जाओंगी और वो भी अकेले जा रहे थी तो आपके साथ आज सबस्क्राइट थी कि मैं पहले गॉलंबो जा रही थी कोलंबो से सिंगपूर और फिर और ऑस्ट्रेलिया तो काफी कनेक्टिंग फ्लाइट थी तो मैंने हर जगे बहुत मजे किये और फिर जब मैं और पहुची मेल्बन पहुची वहांपर फिर हमारे एक सामली फ्रे तो मेरा मेट्र स्टेशन ऐक किलोमेटर दूर थे हैं तो नहीं करत रहे थे पहुत करके थाolesome को तो मेरे जी टन onu बूस himself incarceration तो एक बंदा वो dustbin निकाल रहा था अंधेरे में तो जैसे horror stories में नहीं हो था कि वो dead body dustbin में डाल के वो ले जाते हैं तो इद्वम ऐसी feeling आई और जो मैं वहां से 1 km जो metro station तक भागी हूँ इतना speed में I think आज तक मैं race में उतना fast नहीं भागी हूँ क्योंकि मैं इतना डर गई थी और मतलब वहां पर वो experience अच्छा भी था और मतलब थोड़ा मतलब की बहुत कुछ सिखाया भी उसने क्योंकि मैं अकेली रही वहां पर almost 2 महीने तो मतलब काफी कुछ सीखने मिला जैसे cooking मुझे नहीं आता था तो cooking का basic सीखा कैसे survive करना एक नए country में जहां पर में जादा लोगों को नहीं जानती थी तो वो सब बहुत कुछ सीखने मिला और apart from that sports के प्रति मतलब की नए एक international coach जिसको इतना experience था उनके साथ coaching किया बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया डूसरी बात यह पूछना चाहता हूं प्रग्निया कि आप यहां पर भी खेलते हो यहां के coaches वगेरा है और international level पर भी आपने खेला तो अगर हम कुछ comparison करे कि वहां के athletes वगेरा में और coaches में और यहां पर यह क्या अंतर आपने पाया तो वहां पर बोल जाये तो मतलब coaches काफी जादा experienced है वहां पर क्यूंकि sport काफी अर्सों से चला आ रहा है तो वहां पर जो लोग है और जितने लोग वहां कर रहे हैं, वो काफी जादा मात्रा में हैं, जैसे इंडिया से compare करें तो, तो उस वज़े से भी क्या होता है कि एक पुरा एको सिस्टम बिल्ड हो जाता है, जिसमें coaches भी है, infrastructure भी है, वहां की government support भी है, तो coaching की पर से बात करें तो, क्योंकि experience जादा है, तो उनको पता है कि अगर ऐसा athlete बोल रहा है, तो फिर क्या कर सकते हैं, जबकि यहां की coaches अभी भी सीख रहे हैं, तो वो difference आ जाता है, और फिर मैं मतलब internationally इसले भी जाती हूँ, क्योंकि जो लोग हैं, जिनके साथ मैं train करूंगी, तो वो भी किस level के हैं, तो जैसे मेरे competitors बेटर होते हैं, तो मैं भी बेटर होती हूँ, वैसे ही अगर मैं जिनके साथ practice कर रहे हूँ, वो अच्छे है, तो मैं उनके जैसे अच्छी बन सकते हूँ, तो वो यहां पर थोड़ा अभी इंडिया में धीरे-धीरे लोग triathlon को अपना रहे हैं, तो उतने जादा लोग नहीं कर रहे हैं, और पर इंफ्रास्ट्रक्टर की बात की जाए, तो जैसे वहां पर roads में cycling lanes होती है अलग से, जिसमें safety होती है कि जहां गाडिया नहीं आती है, तो वो अभी इंडिया में नहीं है, जैसे यहां पर तो हम लोगों को साड़े साथ के बाद ट्राफिक इतना जादा बढ़ जाता है पर temperature rarely जाता है, तो हम लोग दिन में भी training कर सकते हैं, फिर वहां पर velodroms है, जिसमें मतलब की खाली वो cycling का जैसे indoor stadium जैसा है, तो वहां पर cycling हम लोग अभी भी कर सकते हैं, अच्छे speeds पे कर सकते हैं, without traffic है, गाडिया है, वो सब नहीं होती है, और फिर in general tracks और swimming pool की availability जादा ह जैसे मेरे sport में हम लोग, हमारा competition open waters में होता है, मतलब swimming pool में नहीं होता है, lake, river या sea में होता है, तो वहां पर, मतलब जैसे आमदबाद में बोला जाए, तो कोई lake या sea, river नहीं है, जहां पर मैं swimming कर सकती हूँ, क्योंकि वो साफ नहीं है, तो वहां पर वो सब भी मिल जाता ह है, जिसमें हम लोग practice कर सकते हैं, क्योंकि उसका थोड़ा techniques swimming pool से अलग होता है, जी, जी, जाहिर सी बात है, इतने लंबी सफर आपने तेकी है, तो काफी hurdles भी आए, मुश्किलिया भी आई, पांच बर आपका accident भी हुआ, तो उससे अप कैसे बाहर आई, तो accidents मेरे काफी हु हैं, क्योंकि cycling में क्या होता है, कि हमारे speeds बहुत जादा होती है, जब कि brakes उतने effective नहीं होते हैं, उन speeds के लिए, तो मतलब जैसे अमदबाद में भी मेरा accident एक SUV कार के साथ हुआ था, यहां पर 2015 में, और तब तो मेरा memory loss भी हो गया था, मतलब मुझे वो याद नहीं है, कि accident कै कैसे हुआ था, और मेरे माबाप तो बहुत डर गए थे, मतलब कि जो physical injuries जो बाहर दिख रहे थी, वो सब छोड़के, वो लोग में नियूरोलोजिस्ट के पास ले गए, कि मतलब mentally मैं भूल गई थी, कि accident हुआ भी है, और कैसे हुआ है, तो ऐसे सब accidents होते हैं, अभी November, last year, म accident हुआ, जहां पर हम लोग 30 लोग एक साथ cycling कर रहे थे, और 80 km की race थी, और last 500 meter में हमारा accident हो गया, जिसमें से 30 में से almost आधे लोग गिर गए, और जब मैं गिर गई, उसके बाद मेरे उपर से 3-4 cycles गई हैं, तो वैसा सब होता है, तो उन सब चीजों से निकलना मतलब कि काफ काफी बार क्या होता है कि हम लोग, मैं जैसे ये race में जो November में थी, मैं बहुत ही अच्छे form में थी, मैं जीत सकती थी वो race, बट 500 meter पहले हमारा accident हो गया, तो ये काफी demotivating भी होता है काफी बार कि मतलब हम जीते जीते हार गए, और तो मतलब और इसमें क्या होता है, इसके बड़ी चोट लगी थी, तो मैं चल भी नहीं पारी थी, तीर हफते तक तो मैं bedridden थी, तो ऐसे time में I think mentally strong होना और एक self motivation होना बहुत जरूरी है, और एक support group होना मतलब जो मतलब parents, friends, mentors, even sponsors जो तुम्हें support करें उस time पे वो बहुत जरूरी हो जाता है, और मैं बहुत ही ज्या especially ऐसे time पे जब मतलब मैं खुझ से self motivated नहीं रह पाती हूँ, वो लोग मुझे motivate करते हैं और वो लोग बोलते हैं कि कुछ नहीं इससे better ही होगा, बिल्कुल आपके माता पिता ही आपके सबसे बड़े motivator है, आपके पिता जी तो आपको coaching भी देते है, वो मेरे coach है, गुरू ह friend philosopher guide आप बोल सकते हैं उनको, प्रेंगने दूसरी जो बात है कि जैसे कि आपने तो ये एक demotivation होता है, दूसरा society की और से भी demotivation मिलता है, उससे आप कैसे tackle करती हो और उससे कैसे बाहर आती हो? जैसे society की बात की जाए, तो in general society काफी, मतलब की resistive होती है कि कुछ आप नया सोचो या कुछ नया part लोगों ने किया नहीं हो, मतलब वो बोलते हैं ना road less traveled, तो लोग उसमें मतलब की in general इतने जादा cooperative नहीं होते हैं, तो society से मतलब मैंने धीरे-धीरे समझा है, सीखा है कि मतलब society हमारा हमेशा ऐसा नहीं होता कि भला नहीं चाहती, society भले के लिए बोलती है, बट कभी कबार उनको ignore भी करना पड़ता है, ताकि तुम आगे बढ़ सको, और मतलब अब जब लोग fame और success देखते हैं, देखते है कि अच्छा कर रहे हो, तुम तब बहुत लोग supportive भी हो जाते हैं, जैसे मतलब मेरे काफी relatives हैं, जो पहले इतने supportive नहीं थे, या फिर पहले सोचते थे कि लड़की क्या कर रही है, पर अब काफी मतलब उन लोगों को भी proud feeling होती है, कि मतलब जब वो लोग मेरा नाम newspaper या कहीं पर पढ़ते हैं, और देखते हैं कि मतलब मैं अच्छा कर रहे हैं, बिल्कुल बहुत अच्छा, अंत में दो प्रशना, प्रग्निया मोहन का future plan क्या है, क्या dream है प्रग्निया मोहन का कि मुझे ये अच्छियों करना है, तो मुझे Olympic triathlon में, triathlon Olympics में 2000 से है, पर आज तक कोई Indian महां पर qualify करके Olympics में नहीं जा पाया है, तो मुझे पहला भारतिय बना है, जो Olympics गेम में, triathlon में, इंडिया को represent कर सके, और इसके लिए पूरी मैं जीजान महनत कर रहे हूं, ताकि ये 2024 में मैं साकार कर सके. और अंत में दूरदर्शन के माध्यम से, आप हमारे दर्शकों को और आज की जो युवापेडी है, उनको क्या संदेश देना चाहेंगे? मैं ये संदेश देना चाहूंगी, कि आप लोग कुछ ना कुछ जो आपको पसंद है, वो कीजिए, जरूरी नहीं है कि आप उसे करियर बनाए, पर आप खुश रहे हैं, और अगर आप कुछ कर रहे हैं, तो वो लॉन्ग टम के साब से कीजिए, और उसमें बस मज़िक जर्नी बहुत जादा इंपोर्टंट है डेस्टिनेशन तो आप पहुची जाओके. में उनसे वो कैसे उबरी उसके बार में बात की प्रग्णिया के साथ बात करते हुए मुझे एक दो पंक्तिया याद आती है कि अपने संगर्ष को अपना जुनून बना लो जब तक वो तुमारी कहानी ना लिखते शायद प्रग्णिया 2024 में अपनी जगा बना कर अपनी कहान इस संगर्ष से लिखी देंगी और इसी विचार के साथ इस कारेक्रम में इतना ही अगले रविवार को फिर से एक नए अतिति के साथ आपके समक्ष उपस्तित रहेंगे तब तक आप सो बिदा लेते हैं नमस्कार जीवन नी सुगंद एमनी पासेज होई छे जियो खिलवानी औने खरवानी वच्चे महकवानों आनदले छे अने पोताना कारेओ थी जीवनने महकावता लोको नी वातो अमें आपना सुधी लईने आविये छिये दर सप्ता है गुड़नियूस गुजरात ना माध्यम द्वारा नमस्कार हूँचू निकेता शुकला अने आजना एपिसोड मा अपने वात करीशू मंजुबाना रसोडा नी लोको ने हसावती अपनों के लिए नहीं कुछ अंजानों की बज़े से जिन्दा हूँ अपनी रोटी के लिए तो सब कम आते हैं मैं बेगानों की भूख के लिए जिन्दा हूँ आउक्ती ने सार्थक करी बतावी छे अमदावाद ना एक दमपती है के जेओ पोतानी फूड वैन लईने शहर ना जुदा जुदा विस्तारों मा जाये छे अने त्याना लोको ने आमंत्रन पत्री का आपी जमाडे छे मंजुबानू रसोडू आ नाम थी जानी ती बनी छे आ फूड वैन जे जरुरियात मंद लोको ना चहरा पर स्मीत लावानू कार्य करे छे तो चालो मुलाकात लईए आ मंजुबाना रसोडानी सुला दिया माने भूखे बच्चे को ये कहकर परिया आएगी सपनों में रोटिया लेकर किसी की मुस्कुरा हटोते हो निशार किसी का दर्द हो सके तो ले उगार किसी के दिल में हो फिरे लिए प्यार जीना इसी का नाम है भूख्यानी भूखने संतोशे छे अमदावादमा आवेल मंजुबानों रसोडू कोई पन भूख्यू नसुवे ए उद्देश साथे शरू करे मंजुबानों रसोडू दरोज साचसोती हजार व्यक्तियोंनी भूखने संतोशे छे हमारी मदर जो मंजुबा मंजुला बेन कामदार दोजार आट में वो गुजर गए तो उनका जिंद्गी का एक मोर्तो था कि जब भी भी हो तो वो भूखा ना सोय तो हमेशा जब भी बाहर जाते थे तो अपनी गाड़ी में वो पूड पैकेट्स और वो सब स्वीट सब ल अधारा में फिर से चालू किया गाड़ी से लेके ड्राइवर लेके कि हम कर से कुछ बना के कुछ सुखा नास्ता कुछ भी बड़ा पाउं लिया कुछ बिठाई लेली वो सब लोग लेके निकल देते हैं रोज शाम को उनको गाड़ी में चक्कल लगाने का और जैसे गूं मैं कर नहीं पाती हूं, शाम होती है कभी, टाइम हो जाता है तो उनको गोना आ जाता था मंजुबानू रसोडू एक दिवस पहला अमदावाद गांधी नगर नी चालियों माँ चाईने लोकोंने भोजन माटे निमंत्रन पत्री का आपी ने पोताना रसोडे आमंत्रित करे छे। जेना थी एमना मां समानता अने प्रेम निभावना बनी रहे। जब हमने यह कॉंसेप्ट चालू किया तो यह तब को अमने पूरे दीन का काम देके बोला कि आप ऐसे दोपर में वहां पे जाहिए स्लंप में लाओड स्पीकर लेके जाहिए एक इंविटेशन काड बनाया जिसमें हमने लिखा था कि कल हम आपके एरिया में यहां पे तो आप पधा रहे हैं तो आद्मी को जब यह आप इलिविटेशन के रूप में देते हैं तो एक सोशल निगलेक्टेड कम्यूनिटी है जिसको लगता है कि मुझे इन्वाइट किया जया है हम सब जानते हैं जब हम वह भी शादी के फंक्शन में या पार्टी में जाते है तो बुफे में हम लोग भी 100-200 आदमियों के लाइन में खड़े रहते हैं और खाना खाना में अमको कभी भी यह इचके चाट नहीं होती है कि मैं मांग के खारा हूं जब कि यहां पे यह लोग जब आते हैं अमारी पूट ट्रक पे तो यह प्यार से लाइन में खड़े हो क में धापी पेसिस यह काड लेके आते हैं इंविटेशन के मुझे यह आमंत्रण देके बुलाया गया तो मेरे लिए खाना बन रहा है और मुझे खिलाया जा रहा है तो एक अंदर एक संतोष की भावना होती है कि मैंने कुछ अच्छा खाना खाया और मुझे प्यार से खिल आप प्रेम भर्यूस मेत ए भुक ना आनंद नुप्रमान छे जेनी इच्छा आ दरीक नाम मन महाती मंजुबान रसोडू जया आ मासूं बाड़कों ने एमना पसंदनी आइस क्रीम गुलाब जामन जेवी चीज बस्तो परुस्वामा आवे छे जेने जमीने आ बाड़कों में खुशी मां चार जांद लागी जाई छे अच्छा सा मैनू बनाया है आमने 40 अलग अलग कॉंबिनेशन का स्वीट के साथ स्वीट के बगर जिसमें मसाला डोसा आता है पीजा आता है दाल बाटी है तो यह सब चीजे बच्चा खाने की बहुत पिच्छा रखता है बट वो अफ़ोड नहीं कर सकता है अज उनकी जो अमधनी है उसमें से वो अपना घर का महा मैनस से पूरा करता है उस जगह पे जब कोई लगशरी आइटम खानी हो तो उसको तकलिफ पड़ती है तो अमने अमारा मैनू ही ऐसा डिजाइन किया ऐसक्रीम के साथ शिकन के साथ जि किच्डी विच्डी एसा कुछ नहीं जो भूलो खरीद नहीं सकते हैं कि वो भाई नहीं कर सकते हैं कुछ ले नहीं सकते हैं एसा ही कुछ खाना देते हैं तो बहुत अच्छा लगता है बहुत ही अच्छा लगता है कि उतको उनकी खुशी देखके बहुत अच्छा लगता चिनवी ने मेडवेल भोचन थी क्यारे पेट भरात ना थी अने वहेंची ने खावा वाडो क्यारे भूखे मरतो न थी आवी प्रेणा थे एक साथे काम करवा बाड़ी अमदाबाद नी आज जोडी अने तेमनी टीम बीजा लोकों ने प्रेणा अप्पानु काम करी रही छे जापानीस भास्षा में जो बोलते हैं इकी गाई means the purpose of life अरेक आदमी डूंडता है कि मैं पैसा कमाऊं this is part of life but what is the purpose of life तो जब आप ये चीज देखते हैं कि आपने शुरू की हुई activity का impact जब आप देखते हैं तो आपको लगता है कि आपके जीवन की इकीगाई या purpose of life आपने डूंडता है Good News गुजरात माटे लक्षमन राजपूत में साथे सुमन बोरानानू रिपोर्ट जुदी जुदी कॉमेडी करी लोकोन हसावनार कलाकार हम मेशा आपना दिल पर राज करता होई छे चार दोस्तों नी एवी टीम के जेव भणया ओचू छे परन्तु गुजराती भाषामा रमुजी वातो करे छे अने वास्ता विकता पर कटाक्ष करी आपना सावने खड़खडाट हसावी मुख्य छे त्यारे आओ मडिये आच्यार दोस्तों नी एस्पी इंडिया टीम ने केटला आके आवाना चा भाईय लोको अने टीम एकाल इस्पी खड़खड़ा दोस्ता आपर प्रजी जवाब डिया टीम 9 तो करें आपना धना प्रजा आप्र आपना जेवाब्स करें एकले कार्व चल्दा। को आने मान मान ने अंग्रे सब्सक्रेंशत पत्स्तस्त्त्त्त्त्तत। तो चुप में भुर्ण अपना जवावा आपड़े जावाना तू यामाना अविटो कैं गप्राइट नहाँ झात तो रहाँ जात तु याम अुप या जाता रहां जा टुर्ण DR. याम जाए पच्छा लाँ नहीं है तु ना बलवाँ जाए जा चाहत आए जात आए जाता द वाला के तोनी हो तारो सटली दोद में जाला के जाला जाला क्या मेरा चालू छे मतलब आमे न्यूस माई शू मम्मी जो आमे न्यूस माई आजे दूर दर्शानू पर तो मारो नाम चे जिद्धात प्रजापती आने में इंस्टाग्राम पर पेज चलाई जे आने फेस्बुक पर भी जेनो नाम चे एस्पी इंडिया आने मारी टीम चे चार जननी यार भाव गर्मी चे यार सूरत दादा आतली बदी घर्मीयो काम पाड़ा जे तमे बने के जे मने आतली डुक आतली बने के घर्मीन, बने के दीधालाय आतली मरी प्रुद्वी भेणार जे साली कामीयर के जे बने सब्कंते बने कालिए साली रहा जे निखी डोल जे आप दी हालू कोनी बूल चे अपाई तुमा लियानों के शरू अत्तों में बार्मा दुर्ण मा जेऊ वेकेशन जेऊ अतु त्यारे प्यालो वीडियो बना हो तो पची तो कोलेज चालू थे गए अने हुन जती नमें फे फ्रेंड ब्यस्ता दा नक्की करें तो आओ काई का वीडियो बनावा अचे घमे तेम वीडियो बनावा अचे कोमेडी वीडियो तो पची एम नक्की थतु तो पची चालू कर दी दू त्यारे रहाल आपनो बदी जगिया जोई जेको पंजाबी सौं करता जोई एल एमनी लेंग्वेजे लोको एटलीस आगर लाई चुक्या लाई गिया तो अमारो पर्टिकुलर गुज्जादी लेंग्वेजन पकड़ी राखवानों काराण एच जो एलोको करी सकता हुआ बराबर तो क्याम आपनी लेंग्वेज अथा तो आपना मूवी प्रटिकुलर गुज्जादी मेधा खर्टु आज लेंग्वेज में लेंग्वेजन लें स्कुलर भुणी लेंग्वेजन पका लिदर मेंग्वेजश्ब्यूट्य लेंग्वेजन लेंग्वेजस बीड़ारो पूचित दो एक अगरा दूख याननों का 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 कर जे तुट कहीं देड़ वा जैत भूख लागी छे गोट्या बोट्या पड़ावेज नाज जोई वह तो मोटे मियम वान वाले अगरी वह तो जे दआना मोटे मियम षां UH आज बूख यह जोई अनुभव नहीं नहीं यह तार्गेट चिए थन दो बदा네 यार वस्तु तो के यार हकिकत मत आया च्छा बस अमें यह ना जमाटे मुखिए लोको रिलेट करी से के यह कंटेंट अमें बना है यह बना होता ताना बना होता रही सो क्या भ्यकिन जदोना मना अमें घटावेन इन डबाम भ्यकना ताराम नहीं आवती आलका श्वत्ता बें तक घिच्छाम कालीं घर्मा जए इंक कभाट मा भूकिजी दूजा अबाइबाद लाइजाना मने यार अरे वेस्में बेस्माना जए यार रहुका मावगरू लाइज अबने प्राधुर्शन भेलाईजु आश्पी नियानो कंटेंटेंटे रितनो है चेके नातों में ट्रेंड उपर जईया चे हमें अमारी रहते हमारा मन्थियो लागे कहा वस्तु बनावा जेवीचे मतलब का वास्तविकता चे परचिकोई वस्तु चेनों जीवन चे जैसुक शियानी साथे सुमन भूरा नानो रिपोर्ट सामाजिक के मानसीक अक्षमता धरावता दिभ्यांग बाळको भले केटला कार्यो करवामा सक्षम नहोए परंतु तेमनी आंत्रिक शक्तिवने जो खिलवामा आवे तो तेओ बधु कारेक्षम बनी शकेश अन्या वात ने साबित करी आपी एशियन लिटररी सुसाइटी है कि जेओ ये हाल माज एक कार्यक्रम नी उजमनी करी जैमा आ दिभ्यांग बाळको ए मन मुकी ने पोता नी आंत्रिक शक्तियो नो परिचै कराव्यो अहीं स्टेज पर जोड़दार प्राव्यो पर्फोमंस आपी रहेला आप बाळको ने आपे निहाल या तमे जोएव कि तेओ डांस नी एक पण बीट भूलता न थी सुमधूर गीत पण तेओ एर जुकरिया ज्यारे नानी बाळकी ये जे रबबर गलतरीके ओडखाये छे तेणे जटिल योग नो निदर्शन कर्यू जे बाळको ये आप पर्फोमंस से साप्या छे तेओ स्पेशल चाइल्ड एकले के दिभ्यांग बाळको छे कुद्राते तेमनी केटलिक शक्तियोंने लाई लिदी छे परन्तु ए साथे बीजी अढळक शक्तियों पन अरपी छे जेना द्वारा ते पोताना जीवन ने पोड़न बनावी शके छे जरूर छे मात्र आशक्ति ने ओड़की तेने खिलबवानी नौर्मल बोल के हमारे पास कोई टम नहीं हम लोग सब में कुछ नो कुछ प्राब्लम्स ही जैसे मैं ड्राइव ने कर सकती हूँ आप डिसेबल इन ड्राइविंग उचे नहीं होता है मुझसे बैंक के काम नहीं होते है तो नौर्मल बोल के कुछ भी नहीं हमें उस पर जोर देना चाहिए जो हम कर सकते हैं और जो हमारे बच्चे कर सकते हैं सबसे पहले चीज हमारे बच्चों की इज़त करें वो जो अच्छा कर सकते हैं वहाँ पर फोकस करें ना कि वो जो नहीं कर सकते हैं वो सोच करा परिशान हो और सोसाइटी से भी हमारे मेसेज होगे कि हमें दया की जरूरत नहीं है हमें कमपैशन की जरूरत है एक्सेप्ट शक्तियों ने बहार लावी, तेओं ने समाज मा प्रवृत अनि सुईकार्य बनाबा प्रयत नो करी रही छे। साथ इन से रिलेटेट अवेरनेस क्रियेट कर रहे हैं। साथ है आकारेक्रम मा बाळकोना निशनात, फिज्योथेरापिस्ट, पिडियाट्रिक नियॉरोलोजिस्ट, जेवा डॉक्टर होये उपस्तित रही लोकोना प्रश्णोंनू निराकराण कर्यू हतु। आकरू ब्रेन छे एरली एज मा धे हैवें क्येचिट ओप निरोप्लास्ति सिटी। ब्रेम में क्षतिक होंची होए, तो ब्रेम नी एक क्षतिक पामेला जे एरिया छे बराबर एनु काम जे सारा एरिया छे सिखी चके तो जे नियुरोप्लासिसीटी छे वधारे पड़ती एक्टिव होए सरुवादना वर्षोर मां तो आपने चोक्का से विंडो नो उप्योग करो जे लिए, तो आपने ए समय दर्मियान जरहापन भटक होना जो ही आनने पॉंस्टन थेरापी उपर आनने ड्रेजिंग उपर जेम तमने तमने तमारे नीरोफीजेशन स्पार क्राशन आपे जेम ए प्रॉपर तमारे फार्ट सिंड्रोम छे तो बाड़क ने जो इने खबर पड़ी जाए, जे उजर्म जाताच खबर पड़ी जाए, तो त्यारे पेरेंट्स नी कांसिलिंग करवी बहुझ जरूरी थे जाए छे, कि एमनी आमा कोई गल्ती न थी, आ बाड़क थे हो छे, कि एमके सउती पहला पेरेंट पुल बाड़क ने पाचाने लाइफ मां आपने देखा से, बाड़को मां आ प्रकारनी बिमारियोंना लक्षणों जो नानिवय मां उडखाई जाए, अनि ते माटे योग्य थेरापी, अनि मार्क दर्शन, साथे प्रेम, अनि हूफ आप्पा मां आवे, तो खरे-खर आ ब पाड़को पाण समाज मां सामन्ने जीवन वितावी शके छे, अनि घणी सिद्धी ओपन हासिल करी शके छे, गुड्नियोज गुजरात माटे क्रिष्णा शाह साथे निकेता शुक लेनो रिपोर्ट डॉक्टर ने जो भगवान नू रूप गणमामा आवे छे, तो नर्स दर्दियोनी सेवा करी तेमने साजा करवामा महत्वनी भूमी का भजुए छे अने एटलेज तो नर्स नू समाज मा आगूस थान छे, कोरुना होई के अन्य बीमारी, दर्दी होई के तेना परिवार जन, सव ने हिम्मतापती नर्स नू कारिया दाद मांगी ले ते उछे दर्वर्षे बार्मी में आंतराश्रीय नर्स दिवसनी उजमनी पन करवामा आवेश, त्यारे आवो जोईये नर्स ना जिवन मा रहेला पड़कारों, अने तेमनी जीतनी गाथा दोक्टर जेटलू नर्स नू काम होईचे, डोक्टर तो एक कोडर आपीक एक टास्क आपीन जतार है के आँ तमार करवानूचे, पचि बद्धी सेवा अमार पेशंट ना अमार पोत्ते या जापवानी होईचे, इटले पेशंट ना नजीक मा नजीक गणिये तो परिचा आरिकाज रहेती है, तो एक लाती होईचे, अमारों अमारों फैमएली क्ताकशन थी एक पेशंट ना परेशंट परिस्तिति नी अंदर पढ अमारे आई या नौकरी करवानी होईचे, अमारी शिफ्टिंग डूटिब्स जोईशंट, जोईग लिए लिए ओवानी होई, ब बहु आनन्थ ही सेवा करी शक्याँ छिया चिया कोरोना काड बहु खराब हाला था थी ये वक्ति करनके त्यारे पोताना मानसो थी बदा परिवार छुटा पड़ दा था एक वी जाती दूर था था त्यारे अमारे परिवार नी जयाम दरतीन सहाय करवानी रहती थी मेंटली और फिजीकली बदीरी तेलोकों सपोर्ट करवानो रहतो था और मारी नोकरी ओल्वेज में आईसियू करया था करोना काड मा दरेक आईसियू में ड्यूटी करी चे में नौ वकत आईसियू हमबाड़ याचे कोरुना काड मा अनने दरेक वकते क्रिटिकल कंडिशन वाडा पेशंटों जोडे जोडे वर्क करेलों चे इले बहु खराब परिस्तिती थी यह वकते ज्यार रिलेटीव भी जोडे नता रेता आने मेंटाली पेशंटों टुटी जता दा त्यारा अमार सपोट अप्वान रेता ज्यारे अमारे पन पोताना फेमिली थी दूर अमार भी जोओ पड़तु थी बहु खराब परिस्तिती यह वर्णान करवो जगरू छे यह परिस्तिती मामें एमा जीत मे कुग योगदान रहे जो कोरोना काल मा आपड़े जो हुआ कि डॉक्तर हो एक इतली मैनत करी पड़ इतली मैनत तमाम नर्सेज करी जह अना माटे मों दुनिया ने तमाम नर्सेज नो रोण स्वीकार करू चू नहींने दन्यवादा आपू छू मारे एक बेकिस्सा जरूर काजे कहबा चे वह जहरे कैंसर ऑस्पिल मा ट्रेनिंग मा तो त्यारी एक डॉक्तर ऑपरेशन करें तो अने वह बेठाव तो ने एक तम नर्स दोड़ी नाया ने मिने कि दू के पेशेंट नहीं ड्रेनेज बॉटल अखी ब्लड ती भराई गई गई अमे तरद दोड़े दोड़ेया ने तरद जोयू तरद एने ओपरेशन थीएटर मा ली था ने तरद एम ब्लीडिंग बंग करियू अने पेशेंट नो जीव बती बची गई हो मात्र में मात्र नर्स नी चपड़ता ना कारण एवी जरीते एक वार हमें लेपरोटामी करता था था एक बेट खो परिदी जोयलोग परिदी जोवामा एक माप अंदर थी निकड़ियू अने अमें बाहर काड़ियू अने तरद ज नर्स नो आभार मान्यू अने आरीते अमने अमारी होस्पिटल मा अमारा प्रेक्टिस मा नर्स इसम ने फड़्या चे अने आ मात्र तेमनी सत्तरकता तेमनी जैसुक शियाणी साथे सुमन बूरा नानू रिपोर्ट काड जाड गर्मी थी त्रस्त करी देतो उनालो जो कोई सुखद आनंद लहिने आउतु होई तो ते छे कैरी नो आच्वाद कैरी ना रस्याओनी प्रिय कैरी ना उत्पादन पर ग्लोबल वर्मिंग अने राशाणी खातर्ना काराणे माठी असर पड़ी छे त्यारे भावनगर ना एक प्रगती शिल खेडूत के जेओ गाय आधारीत प्राक्रुतिक खेती करी ने मबलक पाकलेई रहाच अने सारी एवी कमाणी पन करी रहाच कैरी थी छलो छल भरेला अने लची पड़ेला आ आमबा जोईने उनालानी गर्मीमा आखोने ठंडक मडी जाए खरूने आ आमबा वाडी छे भावनगर ना तनसा गामना प्रगती शिल खेडूत ब्रिजराच सी गोहिलनी जे चार वर्ष्थी गाई आधारित प्राक्रूतिक खेती करे छे अने रासायनिक खातरने संपूल्ण दिलान जली आपी ओछा खर्चे वधू आवक मेडवी सम्भूत थाया छे अमारी वाडी माँ जे पन उत्पधन चे एई ठेंक्स टू प्राक्रूतिक खेती अमें छेला चार थी पांच वर्ष्थी प्राक्रूतिक खेतीन अभिगम अपनाईवो छे अमें आई गौशाला बनाईवी छे देशी गाई ना चान गौमुत्र माथी अमे जिवामृत बनाविये छे, दसपरणी अर्क बनाविये छे अमे तर चोमा साथी शरूक करी आ जिटला पन जाड छे, एने अमे अमे गाई नी खाटी चास अने जिवामृत नो श्प्रेय करी ये छे जेती जेटलू पन मोर आवे ये बद्दू जवी आने केरी बने देच, त्यारे आवर्षनी सरकामने जो आजए ये तो अमने एके कामबा उपर सवासोथी डट्सो किलो केरी न उत पादे नामने मलशे आवर्षे चार्सो साडी चार्सो आमा माती नाकी देट आमने दस बार लाग रुपियान उत पादन ओच आमोश उमलशे प्राक्रते खेती शरुवात मा थोड़ी धिरज मांगीले छे पण लाम्बे गाले पुषकल नफो करावे छे अने जम्मिननी फल द्रुपता पण बधी जाई छे ब्रिजराज सीए 100 विगा मा विभाग पाडी अलग-अलग फेज मां केसर केरी ना आमबानू वावेतर करियू छे अत्यारे 300 पंचाणू आमबा पर केरी नो मबलक पाक लहराई छे त्यों एक विगा वावेतर डीत एक लाक सुधी नी कमानी करी ले छे आ बधूज छे प्राकृतिक खेती ने आभारी सोशल मीडिया थकी तेमने सारू मार्केट पन उभू करियू छे गाय आधारित खेती करवा ब्रिजराच सीहे गौशाला पन बनावी छे अने गीर तेमच देशी गाय ना संबर्धननू कार्य पण शरू करियू छे गवमुत्र, गोबर, जंगल निवनस्पती नो उप्योग करी प्राकृते खेती नो अभिगम दरेक रिते फलदाई निवडियो छे अन्य खेडूतों ने एक संदेशाफ अमागू छे आपनी जुन्नी पद्धती अती प्राकृतिक खेती प्राकृतिक खेती नो अभिगम अपनाओ एना थी तमारी बे धारी निते तमारा आगने देसिक गाई बांचो तो तमारा फेमिली ने गाईनू चोखू दूद छास मलशे अन्य एक गाईनू गउमूत्र ने छास तमारी खेती मा उप्योग करशो तो तमारे रासाणी निके एगरो नी क्यारी जरूर नी पड़े तमारे एक भीजो खीचा खर्चो बची जासे अन्य तमारी जमीन चे एनी रोग प्रतिकाराख शक्ति वद्छे तमने दिवसे ने दिवसे जे तमारी उतपादन घड़तू ग्यूतू ए उतपादन हवे वद्टू जोओ अमलशे वड़ाप्रदान श्री नरेंद्र मोदी अने गुजरातना राज्यपाल आचार्य देवरत जीना खेडूतों ने प्राकृतिक खेटी माटे ना अहवानने आ प्रगतिशिल खेडूते सुपेरे अनुसरी ने अन्यो माटे प्रेलारूप बन्या छे प्राकृतिक खेटी के जे व्यक्तिना स्वास्त माटे खुबध फाइदा कारक छे जिनने आख खेडूतिय चे बरसतर पर बने रिया छे न आर्थिक समुर पन बने रिया छे केतन दात पूरा दुदसन न्यूज बावनगर तो दर्शकमित्रो आ हतो आजनो अमारो सकारात्मक खबरोनो कार्यक्रम गुद्निउस गुजरात आप आपना अभिप्राय अन्य आविज गुद्निउस अमने मोकली शको छो अमारो इमेल आईडी छे गुद्निउस गुजरात एड़ेट जीमेल डॉट कॉम अपिसोड आप अमारी यूट्यूब चैनल डीडी न्यूस गुजराती पर पण निहारी शको छो तो आ सब्ता है मात्रा आटलूज आवता सब्ता है फरिती मलीशू त्या सुधियम नेरा जाप्षो नमस्कार नमस्कार दर्श्रिक मित्रो मित्रो जीवन अरिसा जेवू छे आपणा अभिगमनूच प्रतिबिम छे तेनी तरफ मलकाईशू तो दे आपणने मोहक लाक्षे अने तेनी तरफ गुस्सो अने तिरसकार करीशू तो तेवोज प्रतिसाद आपणने मलशे अने एटलेज जीवन ने हमेशा मस्ती अने सकारात्मक दाथी जीवू जोईये अने आवेज मस्ती थी जीवता लोको नी बातो अमें दर सप्ताय आपनी समक्ष लईने आविये छे अमारा कारेक्रम गुड न्यूज गुजरात माँ तो चालो शरू करीए आपणों कारेक्रम गुड न्यूज गुजरात मित्रों आपणे पुस्तक लाइबरेरी विश्यतो जानियत छे केटलाक शहरों मा साडीनी लाइबरेरी पन शरू थाई छे पल राजकोट शहर मा पहल करवामा आवी छे एक एवी अनोखी लाइबरेरी नी जिया पुस्तक तों आच्वा मलेत छे पन साथे साथे बालको रस पुर्वक पोतानों समय पसार करी शके तेवू पन आयोजन करवामा आवी उचे आचे रंग बे रंगी रमकडा धरावती रमकडा लाइबरेरी छेने रस प्रत आओ जानिये आ रमकडा लाइबरेरी विशे आ रंग बे रंगी मज्जाना रमकडा ग्नान साथे गंबत बिरस्ता शेक्षनिक साधनों पगे थी धक्को मारी चलावामा आवती आ गाडियों अनि कोई पड़ ग्यक्ती जो ही आवे तो रमती आल बनी जाए तेवी आ जग्या आने सुन्दर मज्जाना रमकडा वच्चे जो बाड़कोने लईयावामा आवे तो तेने तो जाणे पोतानी मनगम्ती दुनियाज मली जाए हा मित्रो एही आवता बाड़को माटे तो आशक्य बन शे कारण के राजकोट शहर मां खास एक थी बार वर्षना बाड़को माटे शरू करवामा आवी छे रमकडा लाइबरेरी आइया बार वरसना सुधी ना बद बाड़को ना माठे रमकडा अवे लेबल छे आइयां आब लाइबरेरी माथी नी शुलक मेढवी आपेला समय सुधी पोताना घरे लई जाये शे। आम नवा औने जुदा जुदा रमकडा मेढवी बाळको पन खुश औने माता पिता पन खुश। तो साथे या जग्याए पुस्तकालाई पन बनावामा अव्यू छे। जिया नाना मोटा सव कोई पुस्तक, मैगेजीन की समाचार पत्रनू वांचन करी शके छे। अने साथे घरे लेई जवाब पुस्तकों तो उपलब्द हो यजी छे। प्राजकोट मां त्राण अमारी सरकारी लाइब्रेरी, बीजी त्राण ग्रांटेड लाइब्रेरी कारे रच्छे। लाइब्रेरी नो खुब बोडो प्रामाण मां उप्योग करवा मां आवे छे। अत्यारे 32,000... अरे जागरूती, तु क्या माजे आटली बदी खुष देखाई छे। आजे हूँ अधार वर्ष्णी थाई। अड़े अधार वर्ष्णी थाताज मैं मारूना मद्दार्यादी मा नौनधावे देतो छे। अवे हूँ पन मद्दान करी छे। जया, हुँ तो तने पन कावचू। तु पन मद्दारयादी मा तारूनाम नौनधावीज दे। नाहो, अत्यारे क्या ही जवानों समय न थी। अरे मासी, आपने तमारी आज मानसिक्ताने तो बदलवानी छे। मत आपवो, या अपनों हग अने फरज बनने छे। हाँ मम्मी, जागरूती नी वाद साची छे। मारे पन घर नी जवाबदारी साथे भारत बेशना एक जागरूत नागरीक तरेकेनी फरज बजाववी छे। तो बोल, जागरूती। क्यारे जहुचे मदारियादी मां नाम नणधावा, माटे। मदार यादी मां नाम नणधावा माटे तारे जवाणी जरूरत ना थी। एक उटर हेल्पलाईन एपछे। आएब दोरा तुन नाम नोंधावी शके छे, नाम सुद्रावी शके छे, तेमाच अन्य कामों पन करी शके छे हवे हुपन गवरवपूर्णे मतदार बनी भारत दीश नी लोक तांत्रिक प्रक्रियान बात बनेश्ट जयाये तो पोतानू नाम मतदार यादी मां नोंधावे दितू छे हवे तमें पर वोटर हेल्प लाइन डाउनलोड करो अथ्वा www.nvsp.in portal पर तमारा नाम नी नोंधिनी करावी विश्वनी सौथी मोटी लोक शाही ने सूद्रट करवा मां सभागी बनेगे नमस्कार दुर्दर्शन समाचार साथे न्यूस फोकस मा हुरिया उपाध्याई समाचाने शर्वात करेशों उंखे समाचार थी प्रदान मंत्री नरिंद्र मोधी ये वरुद्रा स्वामिनाराइन मंदेर्धवारा आयोचित युवा शिविर्मा करियो संबोधन युवानोंने उच्छा माउचा पंचोतिर कल्लाग देश सिवाना कारियों मा फाडवा करियो आखवान साथे स्टार्टपना ख्षेत्रमा जंप लाबा करिया पी प्रदान मंतरी हे वरुद्रा साथे रदैनों संबंध होबानों लेक करता कहिऊं वरुद्रा ने काश्री बंदे मारा माटे महत्पना स्टैच्चो अफ युवानोंने डिजिटल व्यवार वधारवानों आख्रह करता कहिऊं डिजिटल इंडिया लाउश रे नवी क्रांती 24 मी मेना रोज प्रधान मंत्री मोदी फोर्श शेकर सम्मिलन मा भागलिवा जशे जापान अमेरिकी राश्ट्रपती जो बाइडन साथे पन कर्शे दरिपक्षिय बैठक विदेश मंत्रा लए प्रेस कॉन्फरंस मा आपी माहिती 34 वरश पहला पठ्याला मा गुर्णाम सी साथे मारपीट मामले नवजोद से सिद्धू ने एक वरशनी जैनली सजा 2008 मा एक हजार रुपया न दन्नी सजाने सुप्रीम फोटे जैनली सजा मा फिर भी अरवल्दी जिल्ला न विकास कार्यों नी समिक्षा करवा मुख्य मंत्रिय जिल्ला अधिकार्यों साथे करी बैठक पानी विजडी काईदो व्यवस्थापन न प्रशनों न निराकरन जडप्ती लाबवा कर्यों आदेश सिक्षकोना प्रशनों निवारं लाबवा बदल सिक्षन संक्थ्वारा सिक्षन मंत्री जीतु भै बागाणि नू करायों सन्मा सिक्षिर मंत्रिय कहिँ नॉन टीचिंग स्टाफ ने भर्थी औने साथ मा पगार पंच न हफ्तानी शुकवरी नी कामकीरी बनावाशे चड़पी ग्लोबल मार्केटी नबडाई ना पगले भारती और शायर बजार मा भारे कडाको आजे बीएसी सेंसेक्स 1460 ना भारे घटाडा साथे 52,702 पर थोबन तो निक्टी 403 संकना घटाडा साथे 15,809 पर थोबन आईटी मेटल फाइनांस सहेत रियल एस्टेट ना स्टॉक्स कगड़िया अंकलेश मनना खेडूते एककज जाड़ पर लाल अने सफेफ रकाना जांबूनी खेती नो करियो सफ़ड प्रयो स्वादे मीठा आने वीज वगणना जांबूनी मार्केट मावती रही छे माँ हवे जो ये समाचार विगतवार अजे कुंड़ धाम अने कारेली बाग वडोद्राना स्वामी नाराइन मंदिना संयोक्तोब्क्रमे सब्त दिना आत्मक ग्णान यगननों आयोचन करवा माव्यूच अग्णान यगनना त्रीजा दिवसे युवाश्य बिर योजाई हती जे मा प्रदान मंत्री नरेंद्र मोदी ये वीडियो कॉन्फरेंस त्वारा युवाउने सम्बोध्या हता जो ये एक विशेश रहवाल अग्णान यगनना त्रीजा दिवसे युवाश्य बिर योजाई हती जे मा प्रदान मंत्री नरेंद्र मोदी ये वीडियो कॉन्फरेंस त्वारा युवाउने सम्बोध्या हता मेरे युवाश साथी जब इस शिवीर से जाएंगे तो वो अपने भीतर एक नई उर्जा महसूस करेंगे एक नई स्पस्थता और नवचेतना का संचार अनुभाव करेंगे प्रधान मंत्री ये पोतना संबुधन मा कहिऊं आ युवाश बेर युवाणूने एक नवी दिश्रा आप्षे कोई पन समाजनू निर्मान समाजनी युवापेडीना चारित्र निर्मान थी थाई छे अनि तेना थी समाज विकास पामे छे हमारी संस्कृति का सूजन उसकी अगर कोई पाटशाला है उसका अगर कोई मूल बीज है तो वो हमारे संस्कार होते हैं और इसलिए ये संस्कार अभ्युदय शिवीर हमारे युवाओं के अभ्युदय के प्रयास के साथ हमारे समाज के अभ्युदय का भी एक स्वाभाविक पवित्र अभ्यान है प्रधान मंत्रिये वडुदरा शहनों लेक करता कहिऊं वडुदरा इस संस्कारों नी नगरी शे अने या संस्कारों ना उत्स उठाई शे पावागर अने स्टैच्यो अफ यूनिटी वडुदराना नवा विस्तार तरीके उबरी रहिया शे वडुदरामा निर्मान पामिला मेट्रो ट्रेंड ना कोच समग्र देश नी शोभा वधारी रहिया शे आप वडुदरानी संस्कार नगरी नो एक नभीन विस्तार समझ लो आजे वडुदरानी ख्याती जुओ वडुदरामा बननारा मेट्रो ना कोच दुनिया नी अंदर दोडे शे आप वडुदरानी ताका छे औने आप भारत नी ताका छे हाल समग्र देश पंचोतिर मी आज़ादीना अम्रुद महत सम्नी उचनवनी करी रहियो शे त्यारे प्रधान मंत्रिये युवानोंने ओच्छा मा ओच्छा पंचोतिर कल्ला कूपोशन अभ्यान औने स्वच्छत जेवी बाबतों ना काम माटे फाडवानों आपवान करी होतो साथे जन अउश्रदी कैंदरो थी दवानी खरीदी करी गरीबोंने मदद करवा माटे पण युवानोंने आग्रह करी होतो जाय स्वच्छतानु काम लगें जाय कूपोशन माथी बालकोंने मुक्त करवानु काम लगें जाय प्लास्टिक ना कतरा थी लोकोप्लास्टिक नव आपड़े सिंगल यूद्ट प्लास्टिक माथी मुक्ती मिलेवे यहनु अभियान चलाईए कोई न कोई येवू काम आपने करिये अने आ वर्ष मां पंचोतेर कल्लाग एन आमाटे आपी शक्किये साथेज आजादेना अम्रुद परवनी में ते आगामी एक वरष तरम्यान मातरे डिजिटल नाणा किया व्यफार करवानू अने ओच्छामा ओच्छा पंचोतेर कल्लाग मातरू भूमीनी सेवा करवानों संकल्प करवाजना अव्योधू ब्यूरो रिपोर्ट दुर्दर्शन समाचार अम्दावाल वडोद्राना कारेली बाग स्तेत स्वामिनारायन मंदिर खाते सब्त दिनात्पक ग्नान यग्नमा त्रीजा दिवल से प्रदान मंत्री नरेंद्र मोधी वर्चुल लाइव उपस्तित रहिया हता आप्रसंगे बालजबना प्रदेश अध्यक्ष सियार पातियल अने गुजरात राज्जेना शहरे विकास मंत्री विनोध मोरडिया तथा वडोद्राना मेयर के यूर रोकडिया वगेरे महानु भाव उपस्तित रहिया हता आउसरे पिये मोधीय जणाविय हतु कि राश्ट्र माटे पण यूआउने पोतानु योगदाना पुजरूरी शे तैमज प्राक्रोती खेती अपनावा औने आगामी एक वरश तरम्यान डिजिटल नाणा की अव्यहवार करवा अने उच्छा मा उच्छा पंचो तेर कल्लाक मातरू भूमी नी सेबा करवानों संकल्प करवा जणा अव्यहतु एक वरश मा लगभा पंचो तेर कल्लाक इवानों कोई ने कोई सचता अभियान जेवा कोई ने कोई राश्ण माटेना कामों हाथ पढले यह पर हमने विनांति करीचे इवानों जेरी ते प्रतिसाद मरतो होतो तो एने पर दी चोकर्ष पर हम कही सकाए के खुब सारों प्र प्रशांट गतनाक्रम समसामयेक वैश्विक मुद्धा उपर विचारूना आधान प्रदान आफसर मर्श तेमज विदेश मंत्रालाईना प्रवक्ता अरिंदम बाक्ची एजनावी हतु उपरांत आबैठक बाद प्रदान मंत्री मोधी अमेरिकन राश्ट्रपती जो साथे तेमने बाद चेन बॉर्डन नी स्तिती अन अफगानिस्तान ने करवा मा आवी रहल मदद अंगे पन माहीति आपी हती अगस्त दोहजार इस पिछले साल में काबूल के सुरक्सा स्तिती को के खराबी के कारण हमने हमारे सारे भारतियों बेस्ट इंडिया बेस कहते हैं भारतिय कर्मियों को अफगानिस्तान से बहान निकालना पड़ा हमें इसके बावजूद मतलब अफगानिस्तान के लोगे के साथ हमारी जो रिलेशन्शिप है अतिहासिक संबन्ध है देखते हुए हमने मानविय साहता प्रदान करने करना जारी रखा है विशेश रूप से गेहूं भेजा है गेहूं का चल रहा है भी भी दवाईया भेजी है वैक्सीन भी भीजी थी मैं पहले भी कह चुका हूं एलेसी के अबारे में हमारे जो रेगूलर बादचीश हो रही होती रहती है चाइनीज फॉरन मिस्टर भी आये थे उनसे ही बात हुई हमारी जो अपेक्षाएं हैं उनके पास रखी गई और आपको याद होगा कि हमारे विदेश मंतरी ने डिरेक्ली भी बताया कि कैसी वादतावाब हुई और क्या चीजों पे क्या मुद्दे हैं और हमारी क्या पेक्षाएं उसमें और इसको हम आगे बढ़ाते रहेंगे कोशिश यही रहेगी कि हमारी जो जिस तरह से हमने कह रखा है कि यह सलूशन निकालन पड़ेगा आपको बागचीत से और जब तक वो स्टॉल नहीं हूँ बागी चीजों पे आगे नहीं बढ़ सकते हैं पंजाब कॉंग्रिस ना पुर्व अधियक्ष नवजोच सी सिद्धुने आजे मोटों आजको लाग्यों छै सुप्रीम कोटे आजे 24 श्वरश जुना रोड रेज केस मा सुप्रीम कोट भारा एक वरश नी सश्रम कैदनी सजाफटकारी शै आगाओ आ केस मा सुप्रीम कोटे सिद्धुने 1000 रोपया ना दंड फटकारी ने छोड़या हाता सिद्धु ए सुप्रीम कोट मा पोतानी सामेना रोड रेज केस मा डाखल थायेले पुन विचार अरजी ने रद करवा माटेनों अनुरोद करियो हतो सिद्धु ए पुनविचार अरजी अंके जनावी हतो क्या केस चोंतरिस वरष चुनों छे आने आ अरजी विचाननी यह न थी सिद्धु ए चोंतरिस वरष अगाओ पतियालाना मार्ग उपर थायेला विवाद मा गुरुनाम सिहनी साथे मारपीट करी होवानों तेनी उपर आरोप्ट गुरुनाम सिहनों हस्पिटल मां मृत्यू थायो हतो रोड रेजनों आ मामलों वर्ष ओगनी सो अठ्याजी नों छे सब्ताना चौथा दिवसे ग्लोबल मार्केट नी नबडाईना पगले भारतिय शैर बजार पन रेर जोन मां खुली हतो सवार्थीज कड़ा का साथे खुलेल शैर बजार दिवसना आंते पन भारे कड़ा का साथे बंदर यो हतो आजे बीएसी नो सैंसेक्स 1460 अंकना भारे घटारा साथे 5702 पर बंद थायो तो एनसी नो निफ्टी 403 अंकना घटारा साथे 15809 पर बंद थायो रशिया युकरेन वन निस्तिती डॉलर सामे रुपयो नबडो थावा निस्तिती अने मौंगभारी निस्तिती ना पगले शैर बजार पर नकारात्मक असर जोवा मड़ी हती IT, Metal, Finance, Real Estate सहितना तमाम स्टॉक्स कगड़े हता टाटा स्टिल, टेक महिंद्रा, विप्रो, इन्फोसेस, SBI, CLL, टेक, हैडाल को अदानी पोट्स ना स्टॉक्स मा वेचवाली ना पगली वजार नरम रह्यो हतु राजज़न सिक्षण मंत्री जीतु वागाणी ये सिक्षण संगना होद्दे दारूने संबोधित कर्या हता गुजरात राज़य सेक्षण एक संकलन समीती ये सिक्षण जगतना आठ प्रश्णोंना सुकेत उकेल लावा बदल सिक्षण मंत्रीनु सन्मान कर्यो हतु आप रसंगे सिक्षण मंत्री जनावी हतु कि राजज़ना लाखो सिक्षण कोई अमारो परिवार चे तेमना प्रश्णोंनो योग्यों केल्ला वो एज अमारी सरकाननी प्रात्मिक्ता चे सिक्षण कोने नियमनु सार मडवा पात्रत तमाम लावाप्पा ये अमारी जवाबदारी शे जने सरकार निभावी रही शे ताजे तर्माज ओगन चाड़े सज्जार सिक्षण कोना हित्मा लेवायल विविद नीड़े ओ थी अंदाजे बै लाख जितला लोको पर हकारत् सार थैंग्षा प्राइमरी, माजमिक, उच्छत्र माजमिक अप्रोफेसर, आ त्रणे ना लगभग स्वया सोटका प्रस्णों यह पूरा चाहिए, नानका का मने के स्वा करोड नो बोजा आँछे, तौने अट्सेड करोड नो बोजा आँछे अर्वल्ली जिल्ला ना विकास कार्यों नी समेक्षा करवा, मुख्य मंत्रिये बायड मा जिल्ला अधिकार्यों साथे बैठक करिया दी विजडी पाणी पूर्वठा अने काईदो व्यवस्था ना प्रश्णों नो जड़प्ती निराकरान लाववा आदेश करियो हतो साथे विकास कार्यों मा जन भागीदारी वदे तेवा प्रेरक कार्यों वधर्वा अधिकार्यों ने सुचन करियो हतो उप्रान्त मुख्य मंत्रिये बायर स्थेट जय अम्बे मन वुद्धी महिला समाच सिवा ट्रस्नी आजे मुलाकात लीती हती जहां तेमने संस्थानी मनो दिव्यांग महिलाओ साथे पित्रु वात्सली अभाव थी वात्चेत करी हती अने संस्थामा महिलाओने अपाती सुविधाओ अंगे माहिती मेड़ भी हती मन बुद्धी नि आपनी जे महिलाओ से ये अपड़ा ये ट्रस्टना जे आगेवानों से शेवा करिया से ये अमारी वईवटी तंत्र हमारा पदादीकारी अधीकारियों साथे प्रदानमंत्री नरेंद्र मोधी नास किल इंडिया मिश्रन अंतरगत बुद्धवारे अमदावाद वटवाज जी आईडिसी खाते श्रम कौशलिये विकास अने योजगार विबाद द्वारा उद्योग संपर कार्यकर्मनों आयोजन करपमा आव्यू आ कार्यकर्म मा उद्योग जगत साथी जूडायला 300 थी वदू लोकों हाचर रहे हाता जिमाश्रम और रोजगार नियामक ललित नारायन सिंग संधु खास उपस्तित रहे हाता गुजरास डेवलोपमेंट मिशन और नियामक रोजगार ने तालीम द्वारा उद्योगों मा निरंतर बदलाती टेकनोलोजी अने तेने अनुरूप कुषण मानाव बढ़ पुरूपाडवानू कार्य करे छा सब्सक्णा च्यंक श्किल एंडिया अने एना माठे उद्योगों हो सुरत मा पोलीस कमेशनर अजय कुमार तोमर ना अध्यक्ष स्थाने रोड सेफ्टी काउंसल नी बैठ क्यों जाए जिमा जोक मेरी ते वाहन चलावनार वाहन चालो कुना ड्राइविंग लाइसन्स त्रोण महीना माटे सस्पैंड करवानों निर्णे करायो हतो अने सस्पैंडिड लाइसन्स साथे वाहन चलावता वाहन चालो कुनू लाइसन्स ताया में सस्पैंड कराश्रे तेवो निर्णे लेवायो हतो तो पोलिस कमिशनर अकस्त मातनू प्रमाण अने मृत्यो दर्मा घटाडो थाई ते हेतू थी स्ट्रेटरजिक एक्शन प्लान करवा चनावी हतो जे रॉंक साइड मा पोतानो वाहन चलावे छे एवा वाहन चलाको ने काईदेसन्स कारियावाई नी साथे साथे तीमाटे दाहोद दी जाइड़स मेडिकल कॉलेज औन होस्पिटल मा नवा आईसीओ कैर यूनित नू लोकारपन करवा मा आवियो दू आ कैर यूनित ने लाइफ सिविंग आधुनिक साधनों थी जज्ज करवा मा आवियो छ साथ होस्पिटल मा हवे बेड़नी संख्याव 15 थी वधरी ने 24 करवा मा आविछ जरे होस्पिटल तंत्रे लोकों ने अहीं सारवा लिवा अपिल करी हती कि अधिन के नंबर इंटेंसिव ज्यादा होते हैं इसलिए हम लोगोने ज्यादा प्रक्राइट की होगे हैं और यहां पर यह जितने भी एक तीनों आइसीव में इस अभी ऑल्लाइफ से एक्ट्यूप्मेंट से एक्ट्यूब्ड है अधिक लेटर्स है मंती पारा मॉनिटर्स है अधिकूलेटर है उन्फीजर्ट सब्सक्राइब लेडर है और जो बहुत जिस तरह ना इस तरह ना चन्ता ने सब्सक्राइब सब्सक्राइब करता का इक खेड़ूत सामान्य खेती करता का एक अधिक अधिकूलेटर्स है अलग खेती करीने सारी एवी कमानी करी रहिया छै आज या छोड व्रुक्ष्मा परिवर्तित्थता एक जी जाड पर सफेद अने लाल जाम्बूना फर लाग्या शे सफेद जाम्बूमा श्रियाडानी रुतुदरम्यान फुलाबबानू चालू थाई शे अने उनारो चालू थाई त्यारे फर परिपक्पबने शे सफेद जाम्बूनी खासियत ए छे कितेमा ठड़िया होता नथी सफेद जाम्बूनो बाव त्यारे फ़र रुप्य कीलो खे ने लाल जाम्बूनो बाव एक सचालीं रुपय कीलो खे ने इसहोनू अवेटार करवां ट्यार खेरू तोणै गनो फाई दोठ आई छे सफेद अने लाल जाम्बू आरूग्यानी द्रस्टिये पण गुणकारी शे तेने इम्म्यूनिटी बुस्टर तरीके पण लेवामा आवे शे सफेद जाम्बू मा आयन, फॉलिक ऐसे, पोटेश्यम, मैगनेश्यम, फॉस्फरस अने सोडियम जिवा तत्वो रहेला हो वाधी, शक्ति वर्दक तो छेज, साथे सुगर लेवल पर कंट्रोल मा राखे शे बलजार मा हाल, आ सफेद जाम्बू 100 रूपय किलो, अने लाल जाम्बू 140 रूपय किलो ना भावे वेचाई रहिया शे ब्यूरो रिपोर्ट दुर्दर्शन समाचार अम्दावाल आज़ादी का अमरूत मोहत सवंतर गत, आजे आपने भारतना प्रथन स्वतंतरता संगरामना मुख्य नायक नाना साहेद पेश्वा बीजा, रांती कारी पूर्ण तालू कदार, विठल गास वल्लबदास चंदन अने शहिद गुलाब खानना जीवन अने तेमने स्वतंतरतानी नडाईमा आपेला योगदान वेशन्वा एह वाल जोईशु आजने एपिसोड मामें भारतना प्रतम स्वतंतर संगरामना मुख्य नायक नाना साहेद पेश्वा बीजा ने याद करी रहा ची तेमनों जन्म ओगनीस में 1824 ना रोज कानपूर जिल्ला ना बिथूर खाते थे होतो मराठा सामरज्य ना पेश्वा नाना साहेब ये कानपूर मां अंग्रेजोती आजादीनी लड़ायनू नेत्रूत्व करी वोतु तेमने कानपूर खाते ब्रिटिश चोकी नी शरनागती स्विकरवा दबान करी वोतु जन्मसमय नाना साहेब नू नाम नाना गोविंद धोंदु पंत राखवा मां आवियोतु नाना अने तमना भाई ने पेश्वा बाजीराव द्वारा दत्तक लेवा मां आवियाता कारण के तेयो ने कोई संतान नहतु नाना साहेब तात्या तोपे अने जहांसी नी राणी लक्षमी बाई साथे मोटा थेया पेश्वा बाजीराव ना मृत्यु पची अंग्रेजो ए आगामी पेश्वा बनाववाना नाना साहेब ना दावा ने स्विकारवानो इनकार करेए उतु परणतु अध्याँ इन चाहरवै तया पत्याँ समीक इसटालागे says, पड़कार, उचलेभी अंगवुचिस करेल्य, रिर–पर कर watchο नने थो पत्याँ आ झनक्व्याँ, मिव्यन चाहर. अंग्रे जोए नाना साहिब नी सेना ने हरावी ने कानपूर पर फरी थी कब्जो करीली दो, अंग्रे जोए नाना साहिब ने पकडवानों प्रयत्न करयों परण निश्पड गया। अमे क्रांतिकारी स्वातंतर सेना नी पूर्ण तालुकदार ने पन शद्धान जली आरपन करी रहा छी। अमे क्रांतिकारी स्वातंतर सेना ने पन शद्धान जली आपी रहा छी। अमे क्रांतिकारी स्वातंतर सेना ने पन शद्धान जली आपी रहा छी। अमे क्रांतिकारी स्वातंतर सेना ने पन शद्धान जली आपी रहा छी। परंतु ते ट्रेन मां बेहोश थी गया औने चालती ट्रेन मां थी पड़ी गया। अने जाहर सबा मां पहुँचे ते पहला आज तेमनों मौत थे गया। आ महान भारती अने वंदन। अमे आजे शहीद गुलाब खानने पन याद करी रहा छी। तेमने 1857 मां भारतना प्रथम स्वातंतर संग्राब मां भाग ली दोतो। कंपनी ना दड़वे गुलाब खानने पकड़े ली दोतो औने तेना पर ब्रिटिश सामराज्य सामें बड़वों करवानों आरोप मुकियोतो। 1857 मां गुलाब खानने आज इवन कैदने बेडियों मां सखत कैदनी सजा करवा मां आविया थी। शहीद बुलाब खानने शद्धान जली। चोटा उदेपुन्ना कुसुम सागर तड़ाव मां थी। दुर्गंद औने मच्चन उब्रवती त्रस्त नगर जनोनी रजवातने पगले। चोटा उदेपुन्नगरपाली का तंत्र द्वारा कुसुम सागर तड़ावनी सफाईनों नेड़ने लिवायो छे। जे अंतरगत तड़ावनी साफ सफाईनी कामकीरी माटे रुप्या अढ़ार लाख पच्यास जाननी ग्रांट फाड़ावा मां आविछे। पंच महालना गोदरा शहर मां आविला न्यू एरा हाई स्कोलना ग्रांट खाते योग बोर्ड द्वारा निशुलक योग सेबिनों आयोजन करवा मां आविछे। जिमा राज्यन योग बोर्ड ना चैर्मेन योग सेवक शिश्पाल उपस्तित रहिया हता योग्षे बिर्मा मोटी संख्यामा शहरी जन्नों ए भागली दो हतो। आश्रे बिर्मा गोद्रा सहित, जिल्ला ना हालोल, कालोल औने शहरा पंथक ना योग्यो सहित गायतरी परिवार औने ब्रह्मा कुमारी संस्थाना कुमार कुमार्यों ए भागली दो हतो। आश्रे बिर्मा मोटी संस्थाना कुमार्यों ए भागली दो हतो। जब से मा को नानी किया भीजाए कि इतने चिर्चिरे हो गयो बेटा टीवी है उसको तीवी काहलाच तो यहां भी हो सकता है अगर यहां तो लोग कन्नी काट रहोते हम से लोग नहीं मम्मी। अर्जॉन। अर्जॉन। बहुत मिस्स कर रहा था तुमको और मैं भी टीवी रिमोट का सर पर समझने पा रहा था। अपनों का जोड है टीवी का तोड तो फिर भेदभाव क्यों टीवी के इलाज में अपनों का साथ दें। उई देख पवन आ गया। पवन वहां क्यों बेटा है। पता नहीं तुछ उसे टीवी है। लास्ट बेंच का मज़ा अकेले अकेले। पता है ना मुझे टीवी है। चल चल तुझे पता है ना इलाज का असर शुरू होने के बाठ टीवी की इंफेक्शन का डर नहीं रहता। तिफिर में क्या है। तीवी के दवाई के साथ खाना भी अच्छे से लेना है। समझा। अपनों का जोड़ है टीबी का तोड़ तो फिर भेदभाव क्यों जब से मा को नानी किया भीजाए कितने चिर्चिरे हो गयो बेटा टीबी है उसको टीबी का हिलाज तो यहां भी हो सकता है अगर वह यह रहती ना तो लोग कन्नी काट रहे होते हैं हमसे उचे लोग नहीं मम को जिए लोग किया हैं हुआ हैं हुआ हैं में अपड़ घ्र दिए कर दोगिस हैं होगी है हैं जा था ही है हैं।